बारह अगस्त अठारह को मेरे जन्मदिन के ठीक बाद तीसरे दिन, जो मैं दस साल का था और जिसमें मुझे इस तरह के अद्भुत उपहार मिले, सुबह सात बजे कार्ल इवानोविच ने मुझे जगाया। मेरे सिर को एक एक मक्खी पर पर चीनी कागज से पटाखा। उसने इसे इतना शर्मनाक बना दिया कि उसने बिस्तर के पीछे ओक पर लटकी हुई मेरी परी की छवियों को छुआ और यह कि हत्या की गई मक्खी मेरे सिर पर गिर गई। मैंने अपनी नाक को कवर के नीचे से बाहर निकाल दिया, मेरे हाथ से छवि को रोक दिया जो स्विंग करना जारी रखा। हत्या की गई मक्खी को फर्श पर फेंक दिया और हालांकि कार्ल इवानोविच ने अपनी आंखों से अपनी दिल टूट गई। वह एक मोटली कॉटन बागे में एक ही मामले की एक बेल्ट के साथ कमरबंद, एक ब्रश के साथ लाल बुना हुआ यरमुलके में और नरम बकरी के जूते में दीवारों के पास चलना, लक्ष्य लेना और ताली बजाना जारी रखा। चलो इसे डालते हैं, मैंने सोचा। मैं छोटा हूं, लेकिन वह मुझे परेशान क्यों करता है? वह वोलोडिना बिस्तर के पास मक्खियों को क्यों नहीं मारता है? उनमें से कितने हैं? नहीं, वोलोडिया मुझसे बड़ी है और मैं सबसे कम हूं। यही कारण है कि वह मुझे प्रताड़ित करता है। बस मेरे सारे जीवन के बारे में सोचते हुए मैंने फुसफुसाया, मैं कैसे परेशानी पैदा करूंगा? वह बहुत अच्छी तरह से देखता है कि वह जाग गया और मुझे डरा दिया, लेकिन वह दिखाता है जैसे कि वह नोटिस नहीं करता है। एक बुरा व्यक्ति और बागे और टोपी और ब्रश, क्या बुरा। जब मैंने कार्ल इवानोविच पर मानसिक रूप से अपनी झुंझलाहट व्यक्त की तो वह अपने बिस्तर पर चला गया। उस घड़ी को देखा जो एक सिलना मन का जूते में उसके ऊपर लटका हुआ था। एक पटाखे को एक लौंग पर लटका दिया और जैसा कि ध्यान देने योग्य था, सबसे सुखद में हमारे लिए बदल गया मूड। ऑफ किंडर ऑफ सिस्ट जाइट डायमोटरिस्ट शोन इम साल ग्यारह। वह एक अच्छी जर्मन आवाज में चिल्लाया। फिर वह मेरे पास आया, अपने पैरों पर बैठ गया और अपनी जेब से एक स्नफ बॉक्स निकाला। मैंने सोने का नाटक किया। कार्ल इवानोविच ने पहली बार सूंघ लिया, अपनी नाक पोंछ ली, अपनी उंगलियां फोड़ लीं और फिर केवल मेरे बारे में सेट किया। वह हंसते हुए मेरी एड़ी को गुदगुदी करने लगा। नू नन फॉलेंजर, उन्होंने कहा। कोई फर्क नहीं पड़ता कि मैं गुदगुदी से कितना डरता था। मैं बिस्तर से बाहर नहीं कूदता था और उसे जवाब नहीं देता था, लेकिन केवल आंख बंद करके अपने सिर को तकिए के नीचे छिपा दिया। मेरे सभी ने लात मारी और हंसते रहने के लिए सभी प्रयासों का इस्तेमाल किया। वह कितना दयालु है और वह हमसे कैसे प्यार करता है, और मैं उसके बारे में इतना बुरा सोच सकता था। मैं खुद और कार्ल इवानोविच से नाराज था। मैं हंसना चाहता था और रोना चाहता था। मेरी नसें परेशान थीं। आह, लसेंसी थ्री कार्ल इवानोविच, मैं अपनी आंखों में आंसू के साथ चिल्लाया। मेरे सिर को तकिए के नीचे से चिपका दिया। कार्ल इवानोविच आश्चर्यचकित थे। मेरे तलवों को अकेला छोड़ दिया और मुझसे चिंता करने लगे। मैं किस बारे में बात कर रहा हूँ? क्या मैंने सपने में कुछ बुरा देखा है? उनका अच्छा जर्मन चेहरा, जिस भागीदारी के साथ उन्होंने मेरे आंसुओं के कारण का अनुमान लगाने की कोशिश की, उन्हें और भी प्रचुर मात्रा में प्रवाहित किया। मुझे शर्म आ रही थी और मुझे समझ नहीं आया कि एक मिनट पहले मैं कार्ल इवानोविच से प्यार नहीं कर सकता था और अपने बागे को ढूंढ सकता था। टोपी, और ब्रश बुरा। अब इसके विपरीत यह सब मुझे बहुत प्यारा लग रहा था और यहाँ तक कि ब्रश भी उसका एक स्पष्ट प्रमाण लग रहा था। मैंने उसे बताया कि मैं भुगतान कर रहा था क्योंकि मेरा एक बुरा सपना था, जैसे कि मामन की मृत्यु हो गई थी और वे उसे दफनाने के लिए ले जा रहे थे। मैंने यह सब इसलिए आविष्कार किया क्योंकि मुझे यह याद नहीं था कि मैंने उस रात क्या सपना देखा था, लेकिन जब कार्ल इवानोविच मेरी कहानी से छुआ तो मुझे सांत्वना और आश्वस्त करना शुरू कर दिया। यह मुझे लग रहा था कि मैंने निश्चित रूप से इस भयानक सपने को देखा था और एक और कारण के लिए आंसू डाले। जब कार्ल इवानोविच ने मुझे छोड़ दिया और मैं बिस्तर पर उठते हुए अपने छोटे पैरों पर मोजा खींचना शुरू कर दिया, आंसू थोड़े कम हो गए, लेकिन एक काल्पनिक सपने के बारे में उदास विचारों ने मुझे नहीं छोड़ा। चाचा निकोलाई, एक छोटा साफ सुथरा छोटा आदमी, हमेशा गंभीर, साफ सुथरा, सम्मानजनक और महान दोस्त कार्ल इवानोविच, उसने हमारे कपड़े और जूते लिए, पानी के जूते, और मेरे पास अभी भी धनुष के साथ असहनीय जूते हैं। उसके साथ मुझे रोने में शर्म आएगी। इसके अलावा सुबह का सूरज खिड़कियों में आसानी से चमक गया और वोलोडिया, मेरी इवानोवना बहन के शासन की नकल करते हुए इतनी खुशी और ध्वनि से हंसा, वॉश बेसिन के ऊपर खड़ा था कि गंभीर निकोलाई उसके कंधे पर एक तौलिया के साथ, साबुन के साथ एक हाथ में और दूसरे में वॉश बेसिन के साथ मुस्कुराते हुए कहा, क्या आप, व्लादिमीर पेट्रोविच, कृपया अपने आप को धो लें। मैं पूरी तरह से खुश था। सिंसी गंजा फर्टिग चार। कार्ल इवानोविच की शांत आवाज से सुना गया। उनकी आवाज सख्त थी और पहले से ही दया की अभिव्यक्ति नहीं थी जिसने मुझे आंसू बहाए। कक्षा में कार्ल इवानोविच एक पूरी तरह से अलग व्यक्ति था। वह एक संरक्षक था। मैंने विशद कपड़े पहने, धोया और मेरे हाथ में ब्रश के साथ गीले बालों को आमंत्रित करते हुए उनके कॉल पर दिखाई दिया। कार्ल इवानोविच अपनी नाक पर चश्मे और हाथ में एक किताब के साथ दरवाजे और खिड़की के बीच अपने सामान्य स्थान पर बैठे। दरवाजे के बाईं ओर दो अलमारियां थीं, एक हमारा, एक नर्सरी, दूसरा कार्ल इवानोविच खुद। हमारे सभी प्रकार की पुस्तक, शैक्षिक और गैर शैक्षिक, कुछ खड़े थे, अन्य लोग लेट गए। केवल दो बड़े खंड, हिस्टोयर डेस यात्राएं, दो लाल बाइंडिंग में चिन्हों ने दीवार के खिलाफ आराम किया। और फिर चलो, लंबी, मोटी, बड़ी और छोटी किताबें, बिना किताबों और किताबों के क्रस्ट्स। अभी भी ऐसा हुआ। लाइब्रेरी से पहले ऑर्डर करने पर इसे जोर से क्लिक करें और चिपका दें। पुस्तक संग्रह पर खुद कायदी यह हमारे जैसा महान नहीं था तो यह और भी विविध था। मुझे उनमें से तीन याद हैं। गोभी के नीचे बगीचों की मैनिंग पर जर्मन पैम्फलेट, बिना बंधन के, सात साल के युद्ध के इतिहास का एक खंड, चर्मपत्र में एक कोण से झुलसा हुआ, और हाइड्रोस्टैटिक्स का पूरा कोर्स। कार्ल इवानोविच ने अपना अधिकांश समय पढ़ने में बिताया, यहां तक कि अपनी दृष्टि को भी बर्बाद कर दिया। लेकिन इन पुस्तकों और उत्तरी मधुमक्खी के अलावा उन्होंने कुछ भी नहीं पढ़ा। कार्ल इवानोविच के शेल्फ पर पड़ी वस्तुओं में से एक था जो सबसे अधिक उसे मेरे जैसा दिखता है। यह एक कार्डबोर्ड सर्कल है जिसे लकड़ी के पैर में डाला जाता है जिसमें इस सर्कल को जूते के माध्यम से स्थानांतरित किया गया था। मग पर एक तस्वीर चिपकी हुई थी, जो किसी महिला और नाई के कार्टून का प्रतिनिधित्व करती थी। कार्ल इवानोविच बहुत अच्छी तरह से चिपके हुए थे और इस सर्कल ने खुद का आविष्कार किया और अपनी कमजोर आंखों को उज्ज्वल प्रकाश से बचाने के लिए किया। जैसा कि अब मैं अपने सामने एक कपास की बागडोर और लाल टोपी में एक लंबी आकृति देखता हूं, जिसमें से दुर्लभ भूरे बाल दिखाई देते हैं। वह उस मेज के पास बैठता है जिस पर एक हेयर ड्रेसर के साथ एक सर्कल होता है जो उसके चेहरे पर छाया डालता है। एक हाथ में वह एक किताब रखता है, दूसरा कुर्सियों के हैंडल पर टिकी हुई है। उसके बगल में डायल पर एक चित्रित शिकारी के साथ एक घड़ी, एक चेकर्ड दुपट्टा, एक काले गोल सूंघ, चश्मे के लिए एक हरे रंग का मामला एक ट्रे पर चिमटा है। यह सब इतना खौफनाक है, बड़े करीने से अपनी जगह पर पड़ा है कि इस क्रम में हम यह निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि कार्ल इवानोविच के पास एक स्पष्ट विवेक है और आत्मा मर चुकी है। ऐसा हुआ कि आप हॉल के नीचे तक दौड़ते हैं, टिपटो पर आप कक्षा में शीर्ष पर चुपके से जाते हैं, देखते हैं कार्ल इवानोविच अपने आर्म चेयर पर अकेले बैठता है और अपनी कुछ पसंदीदा पुस्तकों को एक शांत और महान अभिव्यक्ति के साथ पढ़ता है। कभी कभी मैंने उसे ऐसे क्षणों में पकड़ा जब उसने पढ़ा नहीं। चश्मा एक बड़ी ईगल नाक पर नीचे चला गया, नीली आधी बंद आंखें कुछ विशेष अभिव्यक्ति के साथ देखी गईं और होंठ उदास रूप से मुस्कुराए। कमरा शांत है, केवल आप उसकी वर्दी सांस और शिकारी के साथ घड़ी की लड़ाई सुन सकते हैं। कभी कभी वह मुझे नोटिस नहीं करता है और मैं दरवाजे पर खड़ा हूं और सोचता हूं, गरीब गरीब बूढ़ा आदमी, हम में से कई हैं, हम खेलते हैं, हम मजे करते हैं और वह अकेला है और कोई भी उसे दुलार नहीं करता है। वह सच कहता है कि वह एक अनाथ है और उसके जीवन की कहानी इतनी भयानक है। मुझे याद है कि उसने उसे निकोलस को कैसे बताया था। यह उसकी स्थिति में होना भयानक है और इसलिए यह अफसोस की बात है कि आप उसके पास आते थे, अपना हाथ लेकर कहते थे, लिबर पांच कार्ल इवानोविच। जब मैंने उससे कहा तो वह प्यार करता था, हमेशा दुलार करता है और यह स्पष्ट है कि वह स्थानांतरित हो गया है। दूसरी दीवार पर भूमि कार्ड लटकाए गए, सभी लगभग फटे हुए थे, लेकिन कुशलता से कार्ल इवानोविच के हाथ से चिपके हुए थे। तीसरी दीवार पर, जिसके बीच में एक दरवाजा नीचे था, एक तरफ दो लाइनें लटकी हुई थीं। एक कट हमारा, दूसरा नया, खुद का अस्त्र की तुलना में प्रोत्साहन के लिए उसके द्वारा अधिक उपयोग किया जाता है। अन्य ब्लैक बोर्ड पर, जिस पर हलकों ने हमारे बड़े कदाचार को चिन्हित किया और को पार किया। बोर्ड के बाईं ओर वह कोण था जिस पर हमें घुटने टेक दिए गए थे। मुझे यह कोने कैसे याद है? मुझे याद है कि ओवन में स्पंज, इस स्पंज में आउटलेट, और जब वह मुड़ गया था तो उसने जो शोर किया था। कभी कभी आप खड़े होते हैं, आप कोने में खड़े होते हैं, इसलिए आपके घुटने और पीठ बीमार हो जाते हैं और आप सोचते हैं, कार्ल इवानोविच मेरे बारे में भूल गए, उन्हें एक नरम कुर्सी पर बैठकर शांत होना चाहिए।
और अपने हाइड्रोस्टेटिक को पढ़ना चाहिए। क्या यह मेरे लिए पसंद है? और खुद को याद दिलाना शुरू करें। धीरे धीरे बात खोलें, अकेले डर किसी भी सजा से भी बदतर है। आप कार्ल इवानोविच को देखेंगे और वह अपने हाथ में एक किताब लेकर खड़ा है और जैसे कि कुछ भी नोटिस करता है। कमरे के बीच में एक टेबल थी जिसमें एक काले रंग की सरिस से जोड़ा हुआ था, जिसके नीचे से कई जगहों पर किनारों को पेन के नीचे से उकेरा गया था। मेज के चारों ओर कई अप्रकाशित थे, लेकिन पंक्तिबद्ध मल के लंबे उपयोग से अंतिम दीवार पर तीन खिड़कियों का कब्जा था। यहाँ उनमें से एक प्रकार था, खिड़कियों के ठीक नीचे सड़क जिस पर हर गड्ढा, हर कंकड़, हर ट्रैक लंबे समय से मुझे और मीलों तक परिचित है। सड़क से परे एक कतरनी होंठ गली, जिसके कारण कुछ स्थानों पर अक्सर एक विकर दिखाई देता है। एक घास का मैदान गली के माध्यम से दिखाई देता है, जिसके एक तरफ गम है और जंगल के सामने जंगल में दूर घड़ी की झोपड़ी दिखाई देती है। खिड़की से दाईं ओर आप छत के हिस्से को देख सकते हैं, जिस पर वे आमतौर पर रात के खाने तक बड़े बैठते थे। कभी कभी जब तक कार्ल इवानोविच श्रुतलेख के साथ शीट को सीधा करते हैं, आप उस दिशा में देखते हैं। आप मां के काले सिर को देखते हैं, किसी की पीठ और अस्पष्ट बात वहां से सुनते हैं और हंसी। यह कष्टप्रद हो जाएगा कि आप वहां नहीं हो सकते हैं और आप सोचते हैं, जब मैं बड़ा हो जाऊंगा तो मैं सीखना बंद कर दूंगा और हमेशा बातचीत के लिए नहीं बल्कि उन लोगों के साथ बैठूंगा जिन्हें मैं प्यार करता हूं। दोसादा दुखी हो जाएगा और भगवान जानता है कि क्यों और क्या आप ऐसा सोचते हैं, ताकि आप यह न सुने कि कार्ल इवानोविच गलत यूं से कैसे नाराज हैं। कार्ल इवानोविच ने अपने बागे को उतार दिया, अपने कंधों पर ऊंचाई और सभाओं के साथ एक नीले टेलकोट पर डाल दिया, दर्पण के सामने अपनी टाई को सीधा किया और हमें मां को नमस्ते कहने के लिए नीचे ले गया। मां लिविंग रूम में बैठी और चाय पिलाई। एक हाथ से उसने चायदानी का आयोजन किया, दूसरा स्मोवर नल, जहां से केतली के ऊपर से होकर ट्रे तक पानी बहता था। लेकिन यद्यपि उसने गौर से देखा, उसने इस पर ध्यान नहीं दिया। यह ध्यान नहीं दिया कि हमने प्रवेश किया। अतीत की बहुत सारी यादें तब पैदा होती हैं जब आप अपनी कल्पना में अपने प्रिय की विशेषताओं को फिर से जीवित करने की कोशिश करते हैं कि इन यादों के माध्यम से, आंसू के माध्यम से आप उन्हें अस्पष्ट रूप से देखते हैं। ये कल्पना के आंसू हैं। जब मैं अपनी माँ को याद करने की कोशिश करता हूँ क्योंकि वह उस समय थी, तो मैं केवल उसकी भूरी आंखों की कल्पना करता हूँ जो हमेशा एक ही दया और प्रेम व्यक्त करती है। उसकी गर्दन पर तिल, उस जगह से थोड़ा कम जहां छोटे बाल कर्ल करते हैं, एक कोमल शुष्क हाथ, ऐसा अक्सर मुझे सहलाया जाता है और जिसे मैंने इतनी बार चूमा, लेकिन सामान्य अभिव्यक्ति मुझसे दूर हो जाती है। सोफे के बाईं ओर एक पुराना अंग्रेजी पियानो खड़ा था। पियानो के सामने मेरी काली बहन लुभोचका और गुलाबी बैठी। बस ध्यान देने योग्य तनाव के साथ ठंडे पानी की उंगलियों से धोया गया। डेमेंटी एट्यूड्स खेला। वह ग्यारह साल की थी। वह एक छोटी कैनवास पोशाक में चली गई, सफ़ेद रंग में, फीता पतलून और सप्तक के साथ पंक्तिबद्ध केवल आरपीजीओ ले सकती थी ग्यारह। इसके पास दूसरी ओर गुलाबी रिबन के साथ एक नीले बॉक्स में और लाल गुस्से वाले चेहरे के साथ मैरी इवानोवना थी, जिसने कार्ल इवानोविच के प्रवेश करते ही और भी कठोर अभिव्यक्ति ले ली। उसने उसे मासिक रूप से देखा और अपने धनुष का जवाब नहीं दिया, जारी रखा, उसके पैर पर मुहर लगाते हुए गिनती करने के लिए उन, दो, त्रोआ, उन, दो, त्रोआ, दो। पहले की तुलना में अधिक ज़ोर से और अधिक आवर्धक। कार्ल इवानोविच इस पर कोई ध्यान नहीं दे रहे थे। हमेशा की तरह एक जर्मन अभिवादन के साथ सीधे मां की कलम में चले गए। वह उसे होश में आया, उसके सिर हिला दिया के रूप में अगर इस आंदोलन के साथ उदास विचारों को दूर ड्राइव करने के लिए चाहते हैं। कार्ल इवानिक को उसके हाथ दिया और एक झुर्रीदार मंदिर पर उसे चूमा, जबकि वह उसके हाथ चूमा। इजडांके लीबर थी कार्ल इवानोविच, और जर्मन बोलना जारी रखते हुए उसने पूछा, क्या बच्चे अच्छी तरह से सोते थे? कार्ल इवानोविच एक कान में बहरे थे और अब उन्होंने पियानो के पीछे के शोर से कुछ भी नहीं सुना। वह सोफे के करीब झुक गया, एक हाथ मेज के खिलाफ झुक गया, एक पैर पर खड़ा था और एक मुस्कुराहट के साथ जो मुझे परिष्कार की ऊंचाई की तरह लग रहा था, उसके सिर पर एक टोपी उठाई और कहा, क्षमा करें नताल्या निकोलेवना। कार्ल इवानोविच ने अपने नंगे सिर को न पकड़ने के लिए कभी भी अपनी लाल टोपी नहीं ली, लेकिन हर बार जब वह लिविंग रूम में प्रवेश करते थे तो उन्होंने अनुमति मांगी। इसे रखो कार्ल इवानोविच, मैं आपसे पूछता हूं कि क्या बच्चे अच्छी तरह से सोए थे? ने कहा कि मामन उसकी ओर बढ़ रहा है और बहुत जोर से, लेकिन उसने फिर से कुछ भी नहीं सुना। अपने गंजे सिर को लाल टोपी से ढक दिया और अच्छे से मुस्कुराया। एक मिनट रुको मिमी, ने कहा कि मैमन मेरी इवानोवना ने मुस्कुराते हुए कहा, कुछ भी नहीं सुना जाता है। जब मां मुस्कुराई तो उसका चेहरा कितना भी अच्छा क्यों ना हो, यह अतुलनीय रूप से बेहतर किया गया था और सब कुछ मजेदार लग रहा था। अगर मेरे जीवन के कठिन क्षणों में मैं इस मुस्कान की एक झलक भी पकड़ सकता था तो मुझे नहीं पता होगा कि दुख क्या है। ये मुझे लगता है कि एक मुस्कुराहट में चेहरे की सुंदरता को कहा जाता है। यदि एक मुस्कान चेहरे पर आकर्षण जोड़ती है तो चेहरा सुंदर है। अगर वह इसे नहीं बदलती है तो यह साधारण है। अगर वह इसे खराब करती है तो यह बुरा है। मुझे नमस्ते कहते हुए मामन ने मेरे सिर को दोनों हाथों से लिया और उसे वापस फेंक दिया। फिर मुझे गौर से देखा और कहा, क्या आप आज रोए? मैंने जवाब नहीं दिया। वह मेरी आंखों चूमा और जर्मन में पूछा, आप किस बारे में रो रहे थे? जब उसने हमसे दोस्ताना तरीके से बात की तो उसने हमेशा यह भाषा बोली जिसे वह पूरी तरह से जानती थी। यह मैं था जो एक सपने में रोया था। मामन, मैंने कहा, सभी विवरणों को एक काल्पनिक सपने के साथ याद करते हुए और इस विचार पर अनैच्छिक रूप से कंपकंपी। कार्ल इवानोविच ने मेरे शब्दों की पुष्टि की, लेकिन सपने के बारे में चुप रहे। मौसम के बारे में बात करने के बाद बातचीत जिसमें मिमी ने भाग लिया, मामन ने कुछ मानद सेवकों के लिए ट्रे पर चीनी के छह टुकड़े डाल दिए, खड़े हो गए और खिड़की से खड़े पकौड़ी तक चले गए। ठीक है, अब पिताजी के पास जाओ बच्चों, उसे मेरे पास आने से पहले कहो कि वह थ्रेसिंग फ्लोर पर जाए। संगीत, गिनती और दुर्जेय विस्मयादिबोधक फिर से शुरू हुआ और हम पिताजी के पास गए। उस कमरे को पास कर दिया जिसने दादाजी के समय से नाम रखा था। वेटर हमने कार्यालय में प्रवेश किया। वह डेस्क के पास खड़ा था और कुछ लिफाफों, कागजों और पैसे के ढेर की ओर इशारा करते हुए उत्तेजित हो गया और गर्मी के साथ क्लर्क याकोव मिखाइलोव को कुछ व्याख्या की, जो दरवाजे और बैरोमीटर के बीच अपने सामान्य स्थान पर खड़ा था, अपने हाथों को बिछा रहा था। उसकी पीठ के पीछे बहुत जल्दी और अलग अलग दिशाओं में उसने अपनी उंगलियां हिला दी। जितना अधिक पिताजी उत्तेजित हो गए, उतनी ही तेजी से उंगलियां चली गईं और इसके विपरीत जब पिताजी चुप हो गए और उनकी उंगलियां बंद हो गईं। लेकिन जब जैकब ने खुद बोलना शुरू किया तो उनकी उंगलियां बहुत चिंता में आ गईं और अलग अलग दिशाओं में कूद गईं। उनके आंदोलनों के अनुसार यह मुझे लगता है कि कोई याकूब के गुप्त विचारों का अनुमान लगा सकता है। उसका चेहरा हमेशा शांत था, ने उसकी गरिमा की चेतना व्यक्त की और उसी समय अधीनता, अर्थात मैं सही हूं, लेकिन हालांकि आपकी इच्छा। हमें देखकर पिताजी ने केवल कहा, रुको अब, और उसने हम में से एक को बंद करने के लिए अपने सिर के साथ दरवाजा दिखाया। आह मेरे दयालु भगवान, आज आपके साथ क्या गलत है जैकब? उन्होंने क्लर्क को जारी रखा, अपने कंधे को घुमाते हुए। उन्हें यह आदत थी। 800 रूबल के निवेश के साथ यह लिफाफा। जैकब ने स्कोर को धक्का दिया, 800 फेंके और अपनी आंखों को अनिश्चित बिंदु पर तय किया। आगे क्या होगा इसकी प्रतीक्षा में, मेरी अनुपस्थिति में बचत की लागत के लिए। क्या आप समझे? मिल के लिए आपको 1000 रूबल लेने होंगे या नहीं? आपको राजकोष से 8000 वापस प्रतिज्ञाएं मिलनी चाहिए। घास के लिए, जो आपकी गणना के अनुसार आप सात हजार पाउंड बेच सकते हैं, मैंने पैंतालीस कोपेक लगाए, आपको तीन हजार मिलेंगे, इसलिए आपके पास सभी पैसे होंगे। बारह हजार या नहीं? यह सही है, याकोव ने कहा, लेकिन अपनी उंगलियों से आंदोलन की गति से मैंने देखा कि वह आपत्ति करना चाहता था। पिताजी ने उसे बाधित किया। ठीक है, इन पैसों में से आप दस हजार को पेट्रोव्स्की काउंसिल को भेजेंगे। अब जो पैसा कार्यालय में है, ने पिताजी को जारी रखा। याकोव ने पिछले बारह हजार को मिलाया और इक्कीस हजार फेंक दिए। आप मुझे लाएंगे और मुझे उपभोग में वर्तमान संख्या दिखाएंगे। याकोव ने स्कोर मिलाया और उन्हें पलट दिया, यह दिखाते हुए यह होना चाहिए कि इक्कीस हजार पैसे उसी तरह गायब हो जाएंगे। आप उसी लिफाफे को मुझसे पते पर पैसे के साथ स्थानांतरित करेंगे। मैं टेबल के करीब खड़ा था और शिलालेख को देखा। यह लिखा था, कार्ल इवानोविच माउर। ध्यान दिया जाना चाहिए कि मैंने वही पढ़ा है जो मुझे जानने की आवश्यकता नहीं है। पिताजी ने मेरे कंधे पर हाथ रखा और एक प्रकाश आंदोलन के साथ तालिका से दूर दिशा दिखाई। मुझे समझ में नहीं आया कि यह स्नेह या टिप्पणी थी। बस मामले में मैं बड़ा मोटा हाथ है कि मेरे कंधे पर पड़ा चूमा। मैं सुन रहा हूं, याकोव ने कहा। और खाबरोवस्क पैसे के बारे में क्या आदेश होगा? हबर का मामन का गांव था। कार्यालय में छोड़ दें और किसी भी तरह से मेरे आदेश के बिना कहीं भी उपयोग न करें। जैकब कुछ सेकंड के लिए चुप था, फिर अचानक उसकी उंगलियां बढ़ी हुई गति के साथ बदल गईं और उसने आज्ञाकारी मूर्खता की अभिव्यक्ति को बदल दिया, जिसके साथ उसने प्रभु के आदेशों को सुना, सड़े हुए पतलेपन की अपनी विशिष्ट अभिव्यक्ति के लिए अपने स्कोर फेंक दिए और कहने लगा, मैं आपको पीटर अलेक्जेंड्रिच को रिपोर्ट करता हूं, जैसा कि आप कृपया, लेकिन आप समय सीमा तक परिषद को भुगतान नहीं कर सकते। आप कहने के लिए इस्तीफा देते हैं। उन्होंने व्यवस्था के साथ जारी रखा कि धन को कोलाटर से, एक मिल से और घास से प्राप्त किया जाना चाहिए। इन लेखों की गणना करते हुए उन्होंने उन्हें हड्डियों पर फेंक दिया। इसलिए मुझे डर है कि हम गणना में गलत नहीं होंगे, उन्होंने कहा, थोड़ा और सोच समझकर पिताजी को देखने के बाद। क्यों? लेकिन कृपया देखें मिलर के बारे में। इसलिए मिलर देरी के लिए पूछने के लिए दो बार मेरे पास आया है और भगवान को डर है कि उसके पास पैसा नहीं है और अब वह यहाँ है। क्या आप बात करना चाहेंगे उसे खुद? वह क्या कह रहा है? ने पिताजी से पूछा। एक प्रमुख संकेत है कि वह मिलर से बात नहीं करना चाहते थे। हाँ, ये झात है कि कहते हैं कि पीस बिल्कुल नहीं था, पैसा क्या था, इसलिए उसने बांध में सब कुछ डाल दिया। ठीक है, अगर हम इसे बंद कर देते हैं कोर्ट, तो फिर क्या हम यहाँ एक गणना पाएंगे? उन्होंने प्रतिज्ञाओं के बारे में बोलने के लिए काम किया, इसलिए मुझे पहले से ही लगता है कि हमारे पैसे वहां बैठे थे और इसे जल्द प्राप्त नहीं करना होगा। मैंने हाल ही में आटा के लिए इवान अफानाशिक शहर भेजा और इस मामले के बारे में एक नोट। वे फिर से जवाब देते हैं कि मुझे पीटर अलेक्जेंड्रिच के लिए प्रयास करने में खुशी होगी, लेकिन यह मेरे हाथों में नहीं है। लेकिन क्या, जैसा कि आप देख सकते हैं, संभावना नहीं है और दो महीने में आपकी रसीद निकल जाएगी। हमने घास के बारे में बोलने के लिए कहा, मान लीजिए कि इसे तीन हजार में बेचा जाएगा। उन्होंने तीन हजार अंकों में फेंक दिया और एक मिनट के लिए चुप रहे, स्कोर को देखते हुए। फिर आंखों में पिताजी, एक ही अभिव्यक्ति के साथ, आप खुद देखते हैं कि यह कितना कम है। हाँ, और फिर से हम घास में मोल भाव करेंगे। यदि आप इसे अभी बेचते हैं तो आप स्वयं जानना चाहेंगे। यह देखा गया कि उसके पास अभी भी तर्कों की एक बड़ी आपूर्ति थी। यही कारण है कि पिताजी ने उसे बाधित किया। मैं अपने आदेशों को नहीं बदलता, उन्होंने कहा, लेकिन अगर वास्तव में इस पैसे को प्राप्त करने में देरी हो रही है तो आपके पास करने के लिए कुछ भी नहीं होगा। खाबरोवस्क से उतना ही लें जितना आपको चाहिए। मैं सुन रहा हूं। याकूब के चेहरे और उंगलियों पर अभिव्यक्ति के अनुसार यह ध्यान देने योग्य था कि अंतिम आदेश ने उसे बहुत खुशी दी। जैकब एक सर्फ, बहुत उत्साही और समर्पित व्यक्ति था। वह सभी अच्छे क्लर्कों की तरह अपने गुरु के लिए बेहद कंजूस था और स्वामी के लाभों के बारे में सबसे अजीब अवधारणा थी। उन्होंने हमेशा मालकिन की संपत्ति के खिलाफ अपने मालिक की संपत्ति में वृद्धि के बारे में परवाह की, यह साबित करने की कोशिश की कि पेट्रोव्स्की, जिस गांव में हम रहते थे, पर उसके संपदा से सभी आय का उपयोग करना आवश्यक है। वर्तमान समय में उन्होंने विजय प्राप्त की, क्योंकि उनके पास इसमें बिल्कुल समय था। नमस्ते कहते हुए पिताजी ने कहा कि वह है हमें बाकलुशी गांव में हरा देगा, कि हम छोटे हो गए थे और यह हमारे लिए गंभीरता से अध्ययन करने का समय था। आप पहले से ही जानते हैं, मुझे लगता है कि मैं इस रात मास्को जा रहा हूं और आपको अपने साथ ले जा रहा हूं। उन्होंने कहा, आप अपनी दादी के साथ रहेंगे और मामन और लड़कियां यहां रहेंगी, और आप जानते हैं कि उसके लिए एक बात आराम से होगी, यह सुनने के लिए कि आप अच्छी तरह से अध्ययन कर रहे हैं और आप संतुष्ट हैं। हालांकि तैयारियों के अनुसार जो कुछ दिनों में ध्यान देने योग्य थे, हमने पहले से ही कुछ असाधारण की उम्मीद की थी, लेकिन इस खबर ने हमें बहुत प्रभावित किया। वलोडिया शर्मा गई और कांपती आवाज में मां के आदेश से अवगत कराया, तो यह वही है जो मेरे सपने ने मुझे पूर्वाभास दिया है। मैंने सोचा, भगवान केवल इतना है कि इससे बदतर कुछ भी नहीं होगा। मुझे वास्तव में अपनी मां के लिए वास्तव में खेद महसूस हुआ और साथ ही यह विचार कि हम निश्चित रूप से बड़े प्रसन्न हो गए हैं। यदि हम अभी जा रहे हैं तो निश्चित रूप से कोई वर्ग नहीं होगा। यह अच्छा है, मैंने सोचा। हालांकि मुझे कार्ल इवानोविच के लिए खेद है। सच है, वे उसे जाने देंगे, क्योंकि अन्यथा वे उसके लिए एक लिफाफा तैयार नहीं करते। यह बेहतर होगा कि सदी सीखने और न छोड़ने के लिए, मां के साथ भाग लेने के लिए नहीं, और गरीब कार्ल इवानोविच को नाराज न करें। वह पहले से ही बहुत दुखी है। विचार मेरे सिर में टिमटिमा गए। मैं अपने जूतों की काली धनुष पर जोर से हिलता और चमकता नहीं था। बैरोमीटर को कम करने और जैकब को कुत्तों को न खिलाने का आदेश देने के बारे में कार्ल इवानोविच के साथ कुछ और शब्द कहने के बाद, ताकि वह रात के खाने के बाद बाहर निकल जाए, युवा हाउंड्स को सुनने के लिए पिताजी, मेरी उम्मीद के खिलाफ हमें अध्ययन करने के लिए भेजा, आराम से, हालांकि शिकार पर लेने के वादे के साथ। शीर्ष पर जाने पर मैं छत में भाग गया। सूरज के दरवाजे पर डूबते हुए अपने पिता के पसंदीदा ग्रेहाउंड कुत्ते मिल्का को बिछाएं। मिलोचका, मैंने कहा, उसे दुलार और चेहरे में उसे चुंबन। हम अब जा रहे हैं, अलविदा, फिर कभी नहीं देखना। मुझे खेद हुआ और रोया। कार्ल इवानोविच बहुत बाहर थे। यह उनकी स्थानांतरित भौहों द्वारा ध्यान देने योग्य था, और कैसे उन्होंने अपने फ्रॉक कोट को दराज के सीने में फेंक दिया और कैसे गुस्से में कमर कस ली, और उन्होंने संवाद की पुस्तक से अपने नाखूनों को कितना आकर्षित किया। इसका मतलब उस जगह से था जहां हमें कठोर होना था। वलोडिया ने शालीनता से अध्ययन किया। मैं इतना परेशान था कि मैं कुछ भी नहीं कर सका। लंबे समय तक मैंने संवादों की पुस्तक में व्यर्थ देखा, लेकिन आने वाले अलगाव के बारे में सोचने पर मेरी आंखों में जो आंसू थे मैं पढ़ नहीं सका। जब उन्हें कार्ल इवानोविच को बताने का समय आया, जिन्होंने मेरी बात सुनी, यह एक बुरा संकेत था। उस जगह पर जहां कोई कहता है वो कॉमेजी उसे ग्यारह और अन्य उत्तर इश्कोमे फॉर्म काफे हाउसे दो। मैं अब आंसू नहीं रख सकता था और एक सोप का उच्चारण नहीं कर सकता था। हैबेंसी डाई जीतुंग निक्ट जेलसेन तीन। जब यह सुलेख की बात आई तो मैंने कागज पर गिरने वाले आंसू से एक धब्बा बनाया, जैसे कि रैपिंग पेपर पर पानी लिखना। कार्ल इवानोविच गुस्से में थे। मुझे अपने घुटनों पर बिठा दिया, जोर देकर कहा कि यह हठ था, एक कठपुतली कॉमेडी, यह उनका पसंदीदा शब्द था। एक शासक के साथ धमकी दी और मांग की कि मैं माफी मांगता हूं, जबकि मैं आंसू से एक शब्द भी नहीं बोल सकता था। अंत में अपने अन्याय को महसूस करते हुए वह निकोलाई के कमरे में गया और दरवाजा थप्पड़ मारा। कक्षा से मैंने अपने चाचा के कमरे में एक बातचीत सुनी। क्या आपने सुना है निकोलाई कि बच्चे मास्को जा रहे हैं? कार्ल इवानोविच ने कमरे में प्रवेश किया। खैर, मैंने सुना। निकोलाई उठना चाहता था क्योंकि कार्ल इवानोविच ने कहा, बैठो निकोलाई, और उसके बाद उसने दरवाजा बंद कर दिया। मैं कोने से बाहर गया और दरवाजे पर छिपकर चला गया। कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप लोगों के लिए कितना अच्छा करते हैं, चाहे कितना भी संलग्न हो। आप देख सकते हैं कि कृतज्ञता की उम्मीद नहीं की जा सकती है। निकोलाई, कार्ल इवानोविच ने भावना के साथ बात की। जूता पॉलिश पर खिड़की पर बैठे निकोलाई ने पुष्टि में अपना सिर हिलाया। मैं बारह साल से इस घर में रह रहा हूं और भगवान, निकोलाई से पहले कह सकता हूं, ने कार्ल इवानोविच को जारी रखा, अपनी आंखों और छत पर एक स्नफ बॉक्स को बढ़ाते हुए, जो मुझे उनसे प्यार था और इससे अधिक किया अगर यह मेरे अपने बच्चे थे। क्या आपको याद है निकोलाई, जब वलोडेनका को बुखार था तो आपको याद है कि मैं अपनी आंखें बंद किए बिना नौ दिनों तक उसके बिस्तर पर कैसे बैठा रहा? हाँ, तब मैं दयालु था, प्रिय कार्ल इवानोविच, तब मुझे जरूरत थी। और अब, उन्होंने जोड़ा, विडंबना मुस्कुराते हुए, अब बच्चे बड़े हो गए हैं, उन्हें गंभीरता से सीखने की जरूरत है। वे यहाँ निकोलाई का अध्ययन नहीं करते हैं और कैसे सीखें, ऐसा लगता है, ने निकोलाई से कहा, अपनी आह डालकर और दोनों हाथों से अपने झगड़े को पकड़े हुए। हाँ, अब मैं अनावश्यक हो गया हूं और मुझे दूर किया जाना चाहिए। वादे कहाँ हैं? आभार कहाँ है? मैं नताल्या निकोलेवना, निकोले का सम्मान और प्यार करता हूं, उन्होंने कहा, अपनी छाती पर हाथ रखते हुए। वह क्या है? इस घर में उसकी इच्छा भी यही है, जबकि उसने अभिव्यंजक इशारे के साथ त्वचा की एक कट फेंक दी। मुझे पता है कि चीजें किसकी हैं और मैं अनावश्यक क्यों हूं। अन्य लोग, मैं हूं, मैं हमेशा सभी के सामने सच बताने के लिए इस्तेमाल किया जाता हूं, उन्होंने गर्व से कहा। भगवान उनके साथ रहें, क्योंकि मैं वहां नहीं जाऊंगा। वे अमीर नहीं होंगे और मैं, दयालु भगवान, अपने लिए रोटी का एक टुकड़ा ढूंढूंगा। ठीक है निकोलाई। निकोलाई ने अपना सिर उठाया और कार्ल इवानोविच को देखा, जैसे कि यह सुनिश्चित करना चाहते हैं कि क्या वह वास्तव में रोटी का एक टुकड़ा पा सकते हैं, लेकिन कुछ भी नहीं कहा। कार्ल इवानोविच ने इस भावना में बहुत लंबा और लंबा समय कहा। उन्होंने इस बारे में बात की कि वे कैसे जानते हैं कि कुछ सामान्य से उनकी योग्यता की सराहना कैसे की जाती है जहां वह पहले रहते थे। यह सुनने के लिए मेरे लिए बहुत दर्दनाक था। सैक्सोनी के बारे में बात की, उनके बारे में माता पिता, अपने दोस्त दर्जी शोनहाइट आदि के बारे में आदि। मुझे उनके दुहक के प्रति सहानुभूति थी और इसने मुझे आहत किया कि मेरे पिता और कार्ल इवानोविच, जिन्हें मैं लगभग समान रूप से प्यार करता था, एक दूसरे को नहीं समझते थे। मैं फिर से कोने में गया, ऊंची एड़ी के जूते पर बैठ गया और उनके बीच समझौते को बहाल करने के बारे में बात की। कक्षा में लौटते हुए कार्ल इवानोविच ने मुझे उठने और श्रुतलेख के लिए लिखने के लिए एक नोटबुक तैयार करने के लिए कहा। जब सब कुछ तैयार हो गया तो वह अपनी कुर्सी और आवाज में डूब गया, जो कुछ गहराई से बाहर आ रहा था। निम्नलिखित को निर्देशित करना शुरू कर दिया। वॉन ऑलेन लेडेन स्चफ टेन डाई ग्रे।
Must ist haben Sie geschrieben? चार। यहाँ वह रुक गया, धीरे धीरे तंबाकू सूंघने लगा और नए जोश के साथ चलता रहा। Die Gressmest ist die Undankbarkeit in सकलयू। पांच। निरंतरता की प्रत्याशा में अंतिम शब्द लिखते हुए मैंने उसे देखा। पंचर छह। उन्होंने बमुश्किल ध्यान देने योग्य मुस्कान के साथ कहा और एक संकेत दिया ताकि हम उन्हें नोटबुक दें। कई बार विभिन्न इरादों के साथ और सबसे बड़ी खुशी की अभिव्यक्ति के साथ उन्होंने यह कहते हुए पढ़ा, अपनी ईमानदारी से विचार व्यक्त करते हुए। फिर उसने हमसे इतिहास से सबक पूछा और खिड़की से बैठ गया। उसका चेहरा उदास नहीं था, पहले की तरह। इसने उस व्यक्ति की संतोष व्यक्त किया जो उस पर अपमानित अपमान का बदला लेने के योग्य था। यह एक घंटे का एक चौथाई था, लेकिन कार्ल इवानोविच ने हमें जाने देने के बारे में नहीं सोचा। वह नए सबक पूछते रहे। बोरियत और भूख समान रूप से बढ़ी। मैंने बहुत अधीरता के साथ सभी संकेतों को देखा जो रात के खाने की निकटता साबित हुए। यहाँ एक आंगन महिला है जिसमें एक वॉशक्लॉथ प्लेटों को धोने के लिए जा रहा है। आप सुन सकते हैं कि वे बुफे में व्यंजनों के साथ शोर कैसे करते हैं, मेज फैलाते हैं और कुर्सियां डालते हैं। यहाँ लुभोचका और कटेंका, काटेनका, टैग वन, मिमी के बारह के साथ मिमी है साल की बेटी, बगीचे से जाती है, लेकिन फोकी नहीं बल्कि हमेशा आती है। फिर केवल किताबें छोड़ना संभव होगा और कार्ल इवानोविच पर ध्यान नहीं देना, नीचे भागना। यहाँ आप सीढ़ियों से कदम सुनते हैं, लेकिन यह नकली नहीं है। मैंने उनके गैट का अध्ययन किया और हमेशा उनके जूतों की लकीर को पहचाना। दरवाजा खोला और उसमें एक आकृति दिखाई दी जो मेरे लिए पूरी तरह से अपरिचित थी। पचास साल के एक व्यक्ति ने कमरे में प्रवेश किया। एक पीला, छोटे सिर वाले चेहरे, लंबे भूरे बाल और एक दुर्लभ लाल दाढ़ी खो दी। वह इतना लंबा था कि दरवाजे से गुजरने के लिए उसे न केवल अपने सिर को मोड़ने की जरूरत थी, बल्कि अपने पूरे शरीर को भी मोड़ना था। उसने कुछ फटा हुआ पहना था, जैसे एक काफ्तान और एक क्लर्क। उसके हाथ में उसने एक बहुत बड़ा स्टाफ रखा। कमरे में प्रवेश करते हुए उसने उन्हें फर्श पर मारने के लिए संघर्ष किया और अपनी भौहों को घुमाते हुए और अपने मुंह को अत्यधिक खोलकर वह सबसे भयानक और अप्राकृतिक तरीके से चाहता था। वह एक आंख में टेढ़ा था और इस आंख के सफेद पुतले ने बिना सोचे समझे छलांग लगा दी और पहले से ही बदसूरत चेहरे को और भी घृणित अभिव्यक्ति दे दी। हाँ, पकड़ा, वह रोया। छोटे चरणों में वोलोड तक दौड़ते हुए उसे सिर से पकड़ लिया और उसके मुकुट की सावधानी पूर्वक जांच करना शुरू कर दिया। फिर एक बहुत गंभीर अभिव्यक्ति उसके साथ चली गई, मेज पर गई और उसे उड़ाना शुरू कर दिया, चिपके हुए और उसे बपतिस्मा दें। ओह, क्षमा करें, ओह, दर्द होता है, दिल उड़ जाएगा। वह फिर आंसू के साथ कांपने वाली आवाज में बोला, वोलोडिया में झांकने की भावना के साथ और अपनी आस्तीन के साथ पहुंचना शुरू कर दिया। उनकी आवाज असभ्य और घरघराहट थी। आंदोलन जल्दबाजी और असमान थे। भाषण अर्थहीन और अपवित्र था। उन्होंने कभी सर्वनाम का इस्तेमाल नहीं किया, लेकिन जोर इतना छू रहा था और पीले बदसूरत चेहरे ने कभी कभी ऐसी स्पष्ट रूप से उदास अभिव्यक्ति को स्वीकार किया जो उसे सुन रहा था। एक अफसोस, भय और उदासी के कुछ मिश्रित अर्थों का विरोध नहीं कर सका। यह एक पवित्र मूर्ख और ग्रिशा का पथिक था। वह कहाँ से था? उसके माता पिता कौन थे? क्या उसे अजीब जीवन का चयन करने के लिए प्रेरित किया? यह कोई नहीं जानता था। मुझे केवल इतना पता है कि पंद्रहवें वर्ष से वह एक पवित्र मूर्ख के रूप में जाना जाता है, जो सर्दियों और गर्मियों में नंगे पांव चलता है, मठों का दौरा करता है, उन लोगों को चित्र देता है जिन्हें वह प्यार करेगा और रहस्यमय शब्द कहता है कि कुछ भविष्यवाणी करने के लिए लेते हैं कि कोई भी कभी नहीं जानता था उसे, दूसरे रूप में कि वह कभी कभी अपनी दादी पर झपटता है और कुछ ने कहा कि वह अमीर माता पिता और एक शुद्ध आत्मा का दुखी बेटा था, जबकि अन्य वह सिर्फ एक आदमी और एक आलसी व्यक्ति है। अंत में लंबे समय से वांछित और समय पर फोका दिखाई दिया और हम नीचे चले गए। ग्रिशा अलग अलग गैर बराबरी बोलना और बोलना जारी रखना हमारा पीछा किया और एक बैसाखी के साथ सीढ़ियों को थपथपाया। पिताजी और मामन ने लिविंग रूम के चारों ओर हाथ से हाथ मिलाया और कुछ के बारे में चुपचाप बात की। मैरी इवानोवना ने कुर्सियों में से एक पर बैठकर सम्मित रूप से सोफे से सटे समक औण पर और एक सख्त लेकिन संयमित आवाज में उसके पास बैठी लड़कियों को निर्देश दिए। जैसे ही कार्ल इवानोविच कमरे में दाखिल हुआ, उसने उसे देखा, तुरंत दूर हो गया और उसके चेहरे ने एक अभिव्यक्ति स्वीकार की जिसे इस तरह से व्यक्त किया जा सकता है, मैं आपको नोटिस नहीं करता, कार्ल इवानोविच। लड़कियों की नज़र में यह ध्यान देने योग्य था कि वे बहुत जल्दी हमें कुछ बहुत महत्वपूर्ण समाचारों से अवगत कराना चाहती थीं, लेकिन अपनी सीटों से कूदना और हमसे संपर्क करना मिमी के नियमों का उल्लंघन होगा। हमें पहले उससे संपर्क करना था, कहते हैं बोनजोर, मिमी, किक, और फिर इसे पहले से ही बातचीत में प्रवेश करने की अनुमति थी। क्या असहनीय व्यक्ति था यह मिमी। उसके साथ यह हुआ, किसी भी चीज के बारे में बात करना असंभव था। उसने सब कुछ अशोभनीय पाया। इसके अलावा उसने लगातार छेड़छाड़ की। परले दोंग फ्रांसे ग्यारह, और यहाँ जैसा कि भाग्य में होगा, मैं रूसी में चैट करना चाहूंगा, या रात के खाने में आप बस किसी तरह के भोजन का स्वाद लेंगे और कोई भी हस्तक्षेप नहीं करना चाहेगा। यह निश्चित रूप से होगा। मंगेज दोंक अवेक du pain या टिप्पणी से के वो तेने वत्र चार दो, और वह हमारी क्या परवाह करती है, इसके बारे में सोचें। उसे उसकी लड़कियों को पढ़ाने दें और हमारे पास इसके लिए कार्ल इवानोविच एंड है। मैंने उनकी नफरत को पूरी तरह से साझा किया अन्य लोगों के लिए। मेरी माँ को शिकार करने के लिए कहें ने कहा कि कात्या ने कानाफूसी में मुझे जैकेट पर रोक दिया जब बड़े लोग भोजन कक्ष में आगे बढ़ गए। ठीक है, चलो कोशिश करते हैं। ग्रिशा ने भोजन कक्ष में भोजन किया, लेकिन एक विशेष मेज पर। उसने अपनी थाली से अपनी आंखें नहीं उठाईं। कभी कभी आहें भरते हुए भयानक ग्रिम बनाए और कहा, जैसे कि खुद के साथ, यह एक दया है। उड़ गया, कबूतर आसमान की तरफ उड़ जाएगा। ओह, कब्र के पत्थर पर आदि। मामन सुबह परेशान थी। ग्रिशा की उपस्थिति शब्दों और कार्यों ने उसके स्थान को स्पष्ट रूप से मजबूत किया। ओ हाँ, मैं आपसे एक बात पूछना भूल गया था, उसने कहा, अपने पिता को सूप का कटोरा दे रही है। क्या? कृपया अपने डरावने कुत्तों को बंद कर दें, अन्यथा जब वे यार्ड से गुजरते हैं तो वे लगभग खराब ग्रिशा होते हैं। वे इस तरह बच्चों पर दौड़ सकते हैं। ये सुनकर कि हम उसके बारे में बात कर रहे थे, ग्रिशा ने मेज की ओर रुख किया, अपने कपड़ों की फटी हुई मंजिलों को दिखाना शुरू किया और चबाते हुए सजा देने के लिए वह काट लिया जाना चाहता था। भगवान की याद नहीं आई। कुत्तों को जहर देने के लिए पाप, महान पाप, मत मारो बड़ा आदमी तीन क्या हरा, भगवान क्षमा करेंगे। दिन ऐसे नहीं है। वह क्या कह रहा है? पिताजी से पूछा, गौर से और सख्ती से इस पर विचार किया। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है और मैं समझता हूं, ने उत्तर दिया मामन। उसने मुझे बताया कि कुछ शिकारी जानबूझकर कुत्तों को उस पर जाने देते हैं, इसलिए वह कहता है वह काट लिया जाना चाहता था, लेकिन भगवान ने नहीं होने दिया और आपको इसके लिए उसे दंडित नहीं करने के लिए कहता है। आह, यह क्या है? पिताजी ने कहा। वह कितना जानता है कि मैं इस शिकारी को दंडित करना चाहता हूँ। तुम्हें पता है, मैं इन सज्जनों तक एक बड़ा शिकारी नहीं हूं। वह फ्रेंच में जारी रहा, लेकिन मुझे विशेष रूप से यह पसंद नहीं है और होना चाहिए। आह, यह मत कहो कि मेरे दोस्त ने अपने मामन को बाधित किया, जैसे कि किसी चीज से डर लगता है। आप कितना जानते हैं, ऐसा लगता है कि मुझे लोगों की इस नस्ल का अध्ययन करने का मौका मिला। वे आपके पास बहुत जाते हैं, यह सब कवर करते हैं, हमेशा के लिए एक ही कहानी। ये स्पष्ट था कि मां की इस विषय पर पूरी तरह से अलग राय थी और वह बहस नहीं करना चाहती थी। कृपया मुझे पाई दें, उसने कहा। क्या आज वे अच्छे हैं? नहीं, मैं गुस्से में हूं। पिताजी ने अपने हाथ में एक पाई लेकर जारी रखा, लेकिन इसे इतनी दूरी पर रखते हुए कि मामन इसे प्राप्त नहीं कर सके। नहीं, मैं गुस्से में हूं जब मैं देखता हूं कि स्मार्ट और शिक्षित लोग धोखा देते हैं। और उसने एक कांटा के साथ मेज पर मारा। मैंने आपको पाई देने के लिए कहा, उसने दोहराया, अपना हाथ पकड़े हुए, और वे बहुत अच्छा करते हैं। पिताजी ने जारी रखा, अपने हाथ को दूर धकेल दिया कि ऐसे लोगों को पुलिस में डाल दिया जाता है। वे केवल यह लाभ लाते हैं कि कुछ व्यक्तियों की पहले से ही कमजोर नसें परेशान हैं। उन्होंने एक मुस्कान के साथ जोड़ा, यह देखते हुए कि यह बातचीत मां द्वारा बहुत पसंद नहीं की गई थी, और उसे एक पाई दी। मैं आपको केवल एक ही बात बताऊंगा। यह विश्वास करना कठिन है कि एक व्यक्ति जो अपने साठ साल की उम्र के बावजूद सर्दियों और गर्मियों में नंगे पैर चलता है और बिना उतार चढ़ाव के दो पाउंड वजन में पोशाक के नीचे वैरिगी पहनता है और जिसने बार बार शांति और सब कुछ तैयार रहने की पेशकश से इनकार कर दिया है, यह विश्वास करना मुश्किल है कि ऐसा व्यक्ति यह सब केवल आलस्य से करता है। भविष्यवाणियों के लिए उसने एक आह के साथ जोड़ा और थोड़ा विराम दिया। जे क्विस पे ये पूरी क्रोआर। चार, मैंने तुमसे कहा था, ऐसा लगता है कि दिन के बाद कीरुषा दिन घंटे प्रति घंटे ने दिवंगत पिता की मृत्यु की भविष्यवाणी की। आह, तुमने मेरा क्या बिगाड़ा है, ने कहा कि पिताजी मुस्कुराते हुए और अपना हाथ उसके मुंह की तरफ रख रहे थे जिसके साथ मिमी बैठी थी। जब उसने ऐसा किया तो मैंने हमेशा गहन ध्यान से सुना, कुछ मजेदार होने की प्रतीक्षा में। आपने मुझे उसके पैरों की याद क्यों दिलाई? मैंने देखा, और अब मैं कुछ नहीं खाऊंगा। दोपहर का भोजन एक करीबी के लिए ड्राइंग था। ल्यूबोचका और कटेंका लगातार हम पर झपकी लेते रहे, उनकी कुर्सियों पर घूमते रहे।
और आमतौर पर बड़ी चिंता व्यक्त की। इस पलक का मतलब था, आप हमें शिकार करने के लिए क्यों नहीं कहते? मैंने अपनी कोहनी से वलोडिया को धक्का दिया, वलोडिया ने मुझे धक्का दिया और अंत में फैसला किया। पहले एक डरपोक आवाज में, फिर काफी दृढ़ता से और जोर से उन्होंने समझाया कि चूंकि हमें अब जाना चाहिए, हम चाहेंगे कि लड़कियां शासक में हमारे साथ शिकार करने जाएं। बड़े मुद्दों के बीच एक छोटी सी बैठक के बाद इस मुद्दे को हमारे पक्ष में हल किया गया था और जो और भी सुखद था, मामन ने कहा कि वह खुद हमारे साथ आएगी। केक के दौरान जैकब को बुलाया गया था और शासक कुत्तों और घुड़सवारी के लिए आदेश दिए गए थे, सबसे बड़े विवरण के साथ हर घोड़े को नाम से पुकारते हुए। वोलोडीना घोड़ा लंगड़ा, पिताजी ने उसके लिए शिकार की सवारी का आदेश दिया। यह शब्द शिकार घोड़ा किसी तरह मामन के कानों में अजीब लग रहा था। यह उसे लग रहा था कि एक शिकार घोड़ा एक पागल जानवर की तरह कुछ होना चाहिए और यह निश्चित रूप से वलोडिया को ले जाएगा और मार देगा। भविष्यवाणियों के बावजूद पिताजी और वोलोडी, जिन्होंने अद्भुत युवाओं के साथ कहा कि यह कुछ भी नहीं था और जब वह घोड़ा ले जा रहा था तो वह बहुत प्यार करता था, गरीब मामन ने जोर देकर कहा कि वह सभी उत्सवों को भुगतेंगे। दोपहर का भोजन खत्म हो गया है। बड़े लोग कॉफी पीने के लिए कार्यालय गए और हम गिरे हुए पीले पत्तों से ढके रास्तों के साथ अपने पैरों को फेरने के लिए बगीचे में भागे और बात की। टॉक शुरू हुआ कि वलोडिया एक शिकार घोड़े की सवारी करेगा। यह कितना शर्मनाक है कि ल्यूबोचका कटेनका की तुलना में शांत चल रहा है, कि ग्रिशा की मान्यताओं आदि को देखना दिलचस्प होगा। वही बात जो हम भाग लेते हैं, एक शब्द नहीं कहा गया था। हमारी बातचीत एक शासक शासक की दस्तक से बाधित हुई थी, जिस पर हर लड़के के पास एक सीट थी। कुत्तों के साथ शिकारी लाइन के पीछे सवार हो गए। शिकारी के पीछे कोचमैन इग्नाट ने वोलोडा द्वारा नियुक्त घोड़े पर और मेरे प्राचीन क्लोपर के बारे में एक घोड़े का नेतृत्व किया। सबसे पहले हम सभी बाड़ पर पहुंचे, जिसमें से ये सभी दिलचस्प चीजें दिखाई दे रही थीं, और फिर एक डरावना और पेट के साथ हम पोशाक के लिए शीर्ष पर भाग गए और पोशाक ताकि हम शिकारी की तरह दिख सकें। इसका एक मुख्य साधन पेंटालोन को जूते में रखना था। देरी के बिना हम इस व्यवसाय के बारे में निर्धारित करते हैं, इसे खत्म करने और पोर्च तक चलाने के लिए कुत्तों घोड़ों के दृश्य का आनंद लेते हैं और शिकारी के साथ बात करते हैं। दिन गर्म था। सुबह बादलों के सफेद विचित्र रूप क्षितिज पर दिखाई दिए। तब उनकी छोटी हवा करीब और करीब चलने लगी, इसलिए कभी-कभी उन्होंने सूरज को बंद कर दिया। कोई फर्क नहीं पड़ता कि बादल कितने गए और स्याही, यह स्पष्ट है कि वे एक आंधी में इकट्ठा होने के लिए किस्मत में नहीं थे और आखिरी बार हमारे आनंद में हस्तक्षेप करते हैं। शाम तक वे फिर से फैलने लगे। कुछ बदल गए, मुड़ गए और क्षितिज में भाग गए। दूसरों उनके सिर के ऊपर एक सफेद पारदर्शी तराजू में बदल गया। पूर्व में केवल एक काला बड़ा बादल रुका। कार्ल इवानोविच हमेशा से जानते थे कि बादल कहाँ जाएगा। उन्होंने घोषणा की कि यह बादल मसलों का जाएगा कि बारिश नहीं होगी और मौसम उत्कृष्ट होगा। फोका अपने उन्नत ग्रीष्मकाल के बावजूद बहुत चतुराई से और जल्द ही सीढ़ियों से भाग गया, चिल्लाया, इसे दे दो, और अपने पैरों को अलग करते हुए प्रवेश द्वार के बीच में मजबूती से खड़ा था, उस जगह के बीच जहां कोचमैन को शासक और दहलीज को रोल करने के लिए माना जाता था, उस व्यक्ति की स्थिति में जिसे याद दिलाने की आवश्यकता नहीं है, उसके कर्तव्यों। मुनाफा कम हुआ और एक छोटी सी बहस के बाद कि किस तरफ बैठना है और किस पर पकड़ है, हालांकि यह मुझे लगता है मुझे बिल्कुल भी पकड़ में आने की जरूरत नहीं थी, बैठ गया, छतरियां खोल दी और चला गया। जब शासक शुरू हुआ तो मैमन ने शिकार घोड़े की ओर इशारा करते हुए कोचमैन से कांपती आवाज में पूछा, क्या यह व्लादिमीर पेट्रोविच के लिए एक घोड़ा है? और जब कोचमैन ने पुष्टि में जवाब दिया तो उसने अपना हाथ लहराया और दूर चली गई। मैं बहुत अधीर था, अपने घोड़े पर चढ़ गया, उसके कानों के बीच देखा और यार्ड में अलग अलग विकास किए। कुत्तों को कुचलने न दें, कुछ शिकारी ने मुझे बताया, विनम्र रहें, यह मेरी पहली बार नहीं है, मैंने गर्व से उत्तर दिया। वलोडिया शिकार घोड़े पर बैठे, अपनी दृढ़ता के बावजूद कुछ कंपकंपी के बिना नहीं, और इसकी घोषणा करते हुए कई बार पूछा, क्या वह शांत है? घोड़े पर वह बहुत अच्छा था, निश्चित रूप से बड़ा था। उनकी लंबी जांघें काठी पर इतनी अच्छी तरह से बिछी हुई थीं कि मैं बहुत खुश था, विशेष रूप से क्योंकि जहां तक मैं छाया से न्याय कर सकता था, मेरे पास इतना सुंदर रूप नहीं था। तो सीढ़ियों पर पिताजी के कदमों को सुना गया। झुलसे ने दफन किए गए घावों को निकाल दिया। ग्रेहाउंड वाले शिकारियों ने खुद को बुलाया और बैठना शुरू कर दिया। गूंगा घोड़े को पोर्च में लाया। आर्च डैड के कुत्ते, जो पहले उसके पास अलग अलग सुरम्य पोज में लेटे थे, उसके पास पहुंचे। उसके बाद एक मनका कॉलर में लोहे के साथ झुंझुना मिल्का ने मजे किए। जब वह बाहर गई तो उसने हमेशा कैनेल कुत्तों का अभिवादन किया। वह कुछ के साथ खेलती थी, दूसरों के साथ गंध और बढ़ती थी और कुछ के लिए वह पिस्सू की तलाश करती थी। पिताजी एक घोड़े पर बैठ गए और हम चले गए। सड़क के किनारे, जिसे तुर्क कहा जाता है, एक नीले रंग के कुबड़ा घोड़े पर, एक प्यारे टोपी में, उसके कंधों के पीछे एक विशाल सींग और उसकी बेल्ट पर एक चाकू, सभी के सामने सवार हुआ। इस व्यक्ति की उदास और क्रूर उपस्थिति से यह सोचना संभव था कि वह शिकार की तुलना में एक नश्वर लड़ाई में जा रहा था। अपने घोड़े के हिंद पैरों के पास एक मोटली उलझन के साथ उसके पैरों के चारों ओर घिसे हुए घाव भाग। यह देखने के लिए अफसोस की बात है कि भाग्य क्या है जो दुर्भाग्यपूर्ण है, जो पीछे रहने की कोशिश कर रहा था। उसे अपने दोस्त को बड़े प्रयासों से घसीटना पड़ा और जब उसने यह हासिल किया तो पीछे से गाड़ी चलाने वाले झुलसाने वालों में से एक ने उसे एक अरापनिक के साथ ताली बजाते हुए कहा, एक ढेर में। गेट छोड़कर पिताजी ने शिकारियों और हमें सड़क पर ड्राइव करने का आदेश दिया और वह एक जंग खाए मैदान में बदल गया। ब्रेड की सफाई पूरे जोरों पर। एक अस्थिर शानदार पीला क्षेत्र केवल एक तरफ एक लंबे नीले जंगल से बंद, जो तब मुझे सबसे दूरस्थ रहस्यमय जगह लगती थी, जिसके बाद प्रकाश समाप्त या निर्जन देश शुरू होते हैं। पूरा क्षेत्र खानों और लोगों से आच्छादित। उच्च मोटी राई में आप एक महिला को देख सकते हैं, जहां निचोड़ पट्टी पर पेट की घुमावदार पीठ, कानों की लहर, जब उसने उन्हें अपनी उंगलियों के बीच स्थानांतरित किया तो छाया में एक महिला पालने पर झुक और बिखरे हुए कॉर्नफ्लावर के साथ बिखरे हुए शीट। दूसरी तरफ कुछ शर्ट में पुरुष गाड़ियों पर खड़े खदाने बिछाते और एक सूखे गर्म मैदान में जल जाते सिर, जूते और एक अर्मेनियाई में उसके हाथ में टैग के साथ दूर से पिताजी को नोटिस करते हुए अपनी छोटी कांच की टोपी उतार दी, एक तौलिया के साथ अपने लाल सिर और दाढ़ी को मिटा दिया और महिलाओं पर चिल्लाया। रेड हेड घोड़ा जिस पर पिताजी सवार थे एक हल्के चंचल तरीके से चला गया। कभी कभी उसके सिर को उसकी छाती तक कम कर देता है, बागडोर निकालता है और सब्जियों की मोटी पूंछ लहराता है और उड़ता है जो उत्सुकता से उस पर गिर गया। दो ग्रेहाउंड कुत्ते धीरे से अपनी पूंछ को एक दरांती से झुकाते हुए और अपने पैरों को ऊंचा उठाते हुए घोड़े के पैरों के पीछे एक उच्च चढ़ी पर कूद। मिल्का सामने भागा और उसके सिर को झुकाते हुए झपकी का इंतजार कर रहा था। लोगों की बात, घोड़ों और गाड़ियों की धूमधाम, बटेरों की हंसमुख सीटी, कीड़ों की गूंज जो हवा में गतिहीन झुंडों में घुसी हुई थी, कीड़ा, पुआल और घोड़े के पसीने की गंध, हजारों अलग अलग रंग और छायाएं जो डाली गईं, हल्के पीले रोस्टिंग के माध्यम से चिलचिलाती धूप, नीले रंग के जंगल और सफेद चेहरे वाले बादल, सफेद कोबवे हवा में लेट गए जिसने उत्सुकता से उसे गढ़ा। दो ग्रेहाउंड कुत्ते धीरे से अपनी पूंछ को एक दरांती से झुकाते हुए और अपने पैरों को ऊंचा उठाते हुए घोड़े के पैरों के पीछे एक उच्च छड़ी पर कूद। मिल्का सामने भागा और उसके सिर को झुकाते हुए झपकी का इंतजार कर रहा। लोगों की बात, घोड़ों और गाड़ियों की धूमधाम, बटेरों की हंसमुख सीटी, कीड़ों की गूंज जो हवा में गतिहीन झुंडों में घुसी हुई, कीड़ा, पुआल और घोड़े के पसीने की गंध, हजारों अलग अलग रंग और छायाएं जो डाली गईं, हल्के पीले रोस्टिंग के माध्यम से चिलचिलाती धूप, नीले रंग के जंगल और सफेद चेहरे वाले बादल, सफेद कोबवे हवा में लेट गए जिसने उत्सुकता से उसे गढ़ा। दो ग्रेहाउंड कुत्ते धीरे से अपनी पूंछ को एक दरांती से झुकाते हुए और अपने पैरों को ऊंचा उठाते हुए घोड़े के पैरों के पीछे एक उच्च छड़ी पर कूद। मिल्का सामने भागा और उसके सिर को झुकाते हुए झपकी का इंतजार कर रहा। लोगों की बात, घोड़ों और गाड़ियों की धूमधाम, बटेरों की हंसमुख सीटी, कीड़ों की गूंज जो हवा में गतिहीन झुंडों में घुसी हुई थी, कीड़ा, पुआल और घोड़े के पसीने की गंध, हजारों अलग अलग रंग और छायाएं जो डाली गईं, हल्के पीले रोस्टिंग के माध्यम से चिलचिलाती धूप, नीले रंग के जंगल और सफेद चेहरे वाले बादल, सफेद कोबवे हवा में लेट गए लोगों की बात, घोड़ों और गाड़ियों की धूमधाम, बटेरों की हंसमुख सीटी, कीड़ों की गूंज जो हवा में गतिहीन झुंडों में घुसी हुई, कीड़ा, पुआल और घोड़े के पसीने की गंध, हजारों अलग अलग रंग और छायाएं जो डाली गईं, हल्के पीले रोस्टिंग के माध्यम से चिलचिलाती धूप, नीले रंग के जंगल और सफेद चेहरे वाले बादल, सफेद कोबवे, हवा में लेट गए लोगों की बात, घोड़ों और गाड़ियों की धूमधाम, बटेरों की हंसमुख सीटी, कीड़ों की गूंज जो हवा में गतिहीन झुंडों में घुसी हुई थी, कीड़ा, पुआल और घोड़े के पसीने की गंध, हजारों अलग अलग रंग और छायाएं जो डाली गईं, हल्के पीले रोस्टिंग के माध्यम से चिलचिलाती धूप, नीले रंग के जंगल और सफेद चेहरे वाले बादल, सफेद कोबवे हवा में लेट गए कलीन फॉरेस्ट के पास जाने के बाद हमें वहां पहले से ही एक शासक मिला और किसी भी उम्मीद से परे एक घोड़े में एक और गाड़ी जिसके बीच में एक बुफे के नीचे से आप देख सकते, एक समोवर, एक आइसक्रीम के आकार के साथ एक फ्रेम और कुछ अधिक आकर्षक नॉड्यूल और बक्स। गलती करना असंभव। यह साफ हवा, आइसक्रीम और फल में चाय। गाड़ी को देखते हुए हमने एक शोर खुशी व्यक्त, क्योंकि घास पर जंगल में चाय पीना और सामान्य तौर पर ऐसी जगह जहां कभी चाय नहीं पी जाती, उसे बहुत खुशी माना जाता। तुर्क ने द्वीप तक पहुंचाया, रोका, ध्यान से पिताजी से विस्तृत निर्देश को सुना, कैसे बराबर और कहां जाना है। हालांकि उन्होंने इस निर्देश को कभी महसूस नहीं किया, लेकिन यह अपने तरीके से किया। कुत्तों को खोला, धीरे धीरे तेज किया धनुष, एक घोड़े पर बैठ गया और सीटी बजाकर युवा बिर्च के पीछे छिप। खुले घावों सबसे पहले पूंछ की लहर के साथ अपनी खुशी व्यक्त, खुद को हिलाया, बरामद किया और फिर एक छोटे लिनेक्स के साथ सूंघने और लहराते हुए पूंछ अलग अलग दिशाओं में चले। क्या आपके पास दुपट्टा है? पिताजी से पूछा। मैंने इसे अपनी जेब से निकाला और उसे दिखाया। ठीक है, इस ग्रे कुत्ते को दुपट्टे पर ले लो, गिराना। मैंने एक पारखी की उपस्थिति के साथ हाँ और सड़क के साथ दौड़े। जब समाशोधन आता है तो रुकें और देखें। मेरे पास एक खरग ओश के बिना मत आना। मैंने गिरण की अपनी प्यारे गर्दन को दुपट्टे से लपेटा और दाने के साथ निर्दिष्ट स्थान पर दौड़ने के लिए दौड़ा। पिताजी हंसे और मेरे बाद चिल्लाया, जल्दी करो अन्यथा आपको देर हो जाएगी। जिरण लगातार रुकता रहा, अपने कान उठाता रहा और शिकारियों की फड़फड़ाहट सुनता रहा। मेरे पास उसे खींचने की ताकत नहीं थी और मैं चिल्लाने लगा, आटू आटू। तब गिरण इतनी मेहनत से उत्सुक था कि मैं उसे जबरदस्ती पकड़ सकता था और एक से अधिक बार गिर गया जब तक कि मैं जगह पर नहीं पहुंच गया। एक छायादार और यहां तक कि उच्च ओक की जड़ में जगह चुनने के बाद मैं घास पर लेट गया, अपने आप को गिरण के पास बैठ गया और उम्मीद करने लगा। मेरी कल्पना, जैसा कि हमेशा ऐसे मामलों में होता है, वास्तविकता से बहुत आगे निकल गई। मैंने कल्पना की थी कि मैं पहले से ही तीसरे हरे को घायल कर रहा, जबकि जंगल में पहला हाउंड निरस्त हो गया। तुर्क की आवाज जोर से और जंगल में अधिक एनिमेटेड। हाउंड स्क्वील्ड और उसकी आवाज को अधिक बार और अधिक बार सुना। वह एक और बासी आवाज फिर तीसरे चौथे से जुड़ा हुआ। ये आवाजें शांत हो, फिर एक दूसरे को बाधित, धीरे धीरे मजबूत और अधिक निरंतर, और अंत में लगता है एक रिंगिंग में विलय फीका। द्वीप नंगे थे और हाउंड पीसा गया। यह सुनकर मैं अपनी जगह पर जम गया। अपनी आंखों पर किनारे पर संचालित होने के बाद मैं व्यर्थ मुस्कुरा, पसीने से तरबतर हो गया और हालांकि उसकी बूंदें मेरी ठुड्डी को नीचे गिरा रही थीं, मुझे गुदगुदी हुई। मैंने उन्हें नहीं पहुंच। मुझे ऐसा लग रहा था कि यह मिनट अधिक निर्णायक नहीं हो सकता। इस तनाव की स्थिति बहुत लंबे समय तक अप्राकृतिक। घाव या तो किनारे के चारों ओर फट गया, फिर धीरे धीरे मुझसे दूर चला। कोई खरगोश नहीं था। मैं चारों ओर देखने लगा। गिरण के साथ भी ऐसा ही। पहले तो वह फाड़ रहा था और पीड़ादायक था, फिर मेरे पास लेट अपना चेहरा मेरी गोद में रख दिया और शांत। ओक की नंगे जड़ों के पास, जिसके नीचे मैं ग्रे सूखी भूमि पर सूखी ओक की पत्तियों, बलूत का फल, सूखे सूखे टहनी, पीले हरे काई और कभी-कभी चींटियों की पतली हरी घास की आंतों के साथ छेद किया जाए। वे एक के बाद एक उन यातनापूर्ण रास्तों पर चले गए जिन्हें उन्होंने तोड़ा, कुछ वजन के साथ, दूसरे एक खाली के। मैंने ब्रशवुड उठाया और इसके साथ सड़क को अवरुद्ध कर दिया। यह देखना आवश्यक था कि कैसे खतरे को तुच्छ समझते हुए इसके नीचे रेंगते हुए अन्य लोग ऊपर चढ़ और कुछ विशेष रूप से वजन वाले पूरी तरह से खो गए और पता नहीं क्या कर बंद कर दिया, एक चक्कर की तलाश की या वापस मुड़ गया या मेरे हाथ में ब्रश चला गया और मेरी जैकेट की आस्तीन के नीचे चढ़ने का इरादा। इन दिलचस्प टिप्पणियों से मुझे पीले पंखों के साथ एक तितली द्वारा विचलित किया गया जो मुझे बेहद लुभावना लगा। जैसे ही मैंने उस पर ध्यान दिया, उसने दो चरणों के लिए मुझसे दूर उड़ान भरी। जंगली तिपतियां घास के लगभग मुरझाए हुए सफेद फूल पर सेट किया और उस पर बैठ। मुझे नहीं पता कि सूरज ने उसे गर्म किया या उसने इस खरपतवार से रस लिया। यह केवल स्पष्ट था कि वह बहुत अच्छी। उसने कभी-कभी अपने पंखों को लहराया और खुद को फूल के खिलाफ दबाया। आखिरकार वह पूरी तरह से जम। मैंने अपना सिर दोनों हाथों पर रखा और खुशी से उसकी तरफ देख। मैंने अपना सिर दोनों हाथों पर रखा और खुशी से उसकी तरफ देख। मैंने अपना सिर दोनों हाथों पर रखा और खुशी से उसकी तरफ। अचानक गिरण इस तरह के बल के साथ भाग गया और भाग गया कि मैं लगभग गिर। मैंने चारों ओर देख, जंगल के किनारे पर एक कान लगाना और दूसरे को उठाना। हरे कूद। खून ने मुझे सिर में मारा और मैं उस पल में सब कुछ भूल गया। एक उन्मत्त आवाज में कुछ चिल्लाया, कुत्ते को जाने दिया और दौड़ने के लिए। लेकिन मेरे पास ऐसा करने का समय नहीं था, जैसा कि मैंने पहले ही पश्चाताप करना शुरू कर दिया। हरे बैठ गए, एक छलांग लगाई और मैंने इसे अब नहीं देखा। लेकिन मेरी शर्म क्या थी जब हाउंड्स के बाद, जिन्हें उनकी आवाज में किनारे पर रखा गया था, तुर्क झाड़ियों के पीछे से दिखाई दिया। उसने मेरी गलती देख, जो कि मैंने नहीं की थी, समझ लिया और मुझ पर अवमानना करते हुए उसने केवल ओह मास्टर, लेकिन आपको यह जानना होगा कि यह कैसे कहा गया था। यह मेरे लिए आसान होगा अगर उसने मुझे काठी में एक हरे की तरह लटका दिया। लंबे समय तक मैं एक ही जगह पर बड़ी निराशा में कुत्ते को फोन नहीं किया और केवल जोर देकर कहा, खुद को जांघों पर मार। मेरे भगवान, मैंने क्या किया? मैंने आगे पीछा करते हुए सुना कि कैसे उन्होंने द्वीप के दूसरी तरफ टप-टप हरे को खदेड़ दिया और कैसे तुर्क ने कुत्तों को अपने विशाल सींग में बुलाया, लेकिन अभी भी नहीं, शिकार खत्म हो। युवा बर्च के पेड़ों की छाया में एक कालीन फैला हुआ और पूरा समाज एक सर्कल में कालीन पर बैठ। गैवरिलो की बरमेड उसके पास हरी रसदार घास ले रही। प्लेटों को मिटा दिया और बॉक्स से पत्तियों में लिपटे बेर और आड़ू को खींच। युवा बर्च की हरी शाखाओं के माध्यम से सूरज चमक और मेरी आंखों पर, मेरे पैरों पर और यहां तक कि गवरिल के गंजे पसीने वाले सिर पर गोल टीकाकरण अंतराल फेंक। एक हल्की हवा पेड़ों के पत्ते के माध्यम से चल रही है, मेरे बालों और पसीने के चेहरे के माध्यम से मुझे बहुत ताजा। जब हम आइसक्रीम और फलों से वंचित थे तो कालीन पर कुछ भी नहीं करना और सूरज की तिरछी चिलचिलाती किरणों के बावजूद हम उठे और खेल। अच्छा, यहाँ क्या है? ने कहा कि ल्यूबोचका सूरज से स्क्विंटिंग और घास के साथ कूद रहा। आइए रॉबिन्सन पर जाएं। नहीं, उबाऊ, वोलोडा ने कहा। आलसी ए उतनी ही निकली जितनी की गुप्त झुंझलाहट से कि हमारे युग में वह या तो प्रभाव या सफलताएं नहीं पा सकता था जो उसके अपने में थे। जीवन में उनके दो मुख्य जुनून कार्ड और महिलाएं थीं। उन्होंने अपने जीवन की निरंतरता में कई मिलियन जीते और सभी संपदा की अनगिनत महिलाओं के साथ संबंध बनाए। बड़ा स्थिर विकास, अजीब छोटे कदम, चाल चिकोटी काटने की आदत, छोटी हमेशा मुस्कुराती आंखें, बड़ी ईगल नाक, अनियमित होंठ जो किसी भी तरह शर्मनाक लेकिन अच्छी तरह से तह, उच्चारण की कमी, फुसफुसाते हुए और गंजेपन से बड़ा सिर। यहां है मेरे पिता की उपस्थिति, क्योंकि मैं उसे याद करता हूं। बोनस भाग्य ग्यारह, लेकिन हर कोई बिना किसी अपवाद के सभी संपदा और स्थितियों के लोगों को पसंद करता है, खासकर उन लोगों को जो पसंद करना चाहते। वह जानता था कि सभी के साथ रिश्ते में बेहतर कैसे हो सकता। कभी आदमी नहीं रहा बहुत बड़ा प्रकाश, वह हमेशा इस सर्कल के लोगों के साथ था और इसलिए कि उसका सम्मान किया गया। वह जानता था कि गर्व और अहंकार का चरम उपाय जो दूसरों का अपमान किए बिना उसे दुनिया की राय में बढ़ा। यह मूल था, लेकिन हमेशा नहीं, लेकिन अन्य मामलों में धर्मनिरपेक्षता या धन की जगह के रूप में मौलिकता का इस्तेमाल किया। दुनिया में कुछ भी उसके लिए आश्चर्य की भावनाओं को उत्तेजित नहीं कर सकता। कोई फर्क नहीं पड़ता कि वह कितना शानदार था, ऐसा लगता था कि वह उसके लिए पैदा हुआ। वह दूसरों से छिपने और खुद से दूर जाने के लिए बहुत अच्छा था, जो हर किसी के लिए जाना जाता। छोटी छोटी झुंझलाहट और झगड़े से भरा हुआ कि उससे ईर्ष्या करना असंभव नहीं था। वह उन सभी चीजों का पारखी था जो सुविधा और आनंद लाते और उन्हें उपयोग करना जान। उनका अंत शानदार संबंध था जो उन्होंने मेरी मां की रिश्तेदारी में भाग लिया था, आंशिक रूप से अपने युवा साथियों में, जिस पर वह अपनी आत्मा के लिए क्रोधित थे। वे रैंकों में बहुत दूर चले और वह हमेशा के लिए एक सेवानिवृत्त गार्ड लेफ्टिनेंट बने। वह सभी पूर्व सैन्य पुरुषों की तरह फैशनेबल कपड़े पहनना नहीं, लेकिन उन्होंने मूल रूप से और इनायत से कपड़े पहने। हमेशा एक बहुत चौड़ी और हल्की पोशाक, सुंदर लिनन, बड़े खुले कफ और कॉलर। हालांकि सब कुछ उसके महान विकास, मजबूत जोड़, गंजा सिर और शांत आत्मविश्वासी आंदोलनों में चला। वह संवेदनशील था और आंसू अक्सर जोर से पड़ते हुए जब वह एक दयनीय स्थान पर पहुंच गया तो उसकी आवाज कांप, आंसू दिखाई और उसने पुस्तक को निराशा के साथ। वह संगीत से प्यार करता था, गाता था, खुद को पियानो के साथ अपने दोस्त एक रोमा जिप्सी गाने और ओपेरा से कुछ रूपांकनों, लेकिन उन्हें वैज्ञानिक संगीत पसंद नहीं था और सामान्य राय पर ध्यान नहीं देते हुए उन्होंने खुले तौर पर कहा, बीथोवेन के सोनटास ने उसे नींद और ऊब बना दी और वह से बेहतर कुछ भी नहीं जानता है। मुझे युवा मत जगाओ युवा, जैसा कि सेमेनोवा ने गाया था, और अकेले नहीं, जिप्सी की तरह टन्यूश गाय। उनका स्वभाव उन लोगों में से एक था जिन्हें जनता को एक अच्छे कारण की आवश्यक, और फिर केवल उन्होंने अच्छा माना जिसे जनता ने अच्छा। क्या ईश्वर जानता है कि क्या उसके पास कोई नैतिक विश्वास था? उनका जीवन सभी प्रकार के शौक से भरा हुआ था कि उनके पास उन्हें खुद के लिए बनाने का समय नहीं था और वह जीवन में इतने खुश थे कि उन्होंने इसकी आवश्यकता नहीं। क्या उसका कोई नैतिक विश्वास था? उनका जीवन सभी प्रकार के शौक से भरा हुआ था, उनके पास उन्हें खुद के लिए बनाने का समय नहीं था और वह जीवन में इतने खुश थे कि उन्होंने इसकी आवश्यकता नहीं दी। क्या उसका कोई नैतिक विश्वास था? उनका जीवन सभी प्रकार के शौक से भरा हुआ था, उनके पास उन्हें खुद के लिए बनाने का समय नहीं था और वह जीवन में इतने खुश थे कि उन्होंने इसकी आवश्यकता नहीं। बुढ़ापे में उन्होंने चीजों और अपरिवर्तनीय नियमों पर एक निरंतर नजर बनाई, लेकिन पूरी तरह से व्यावहारिक के आधार पर उन कार्यों और जीवन शैली ने उन्हें खुशी या खुशी दी। उन्होंने अच्छा माना और पाया कि यह हमेशा सभी के लिए किया जाए। उन्होंने बहुत ही आकर्षक ढंग से बात, और यह क्षमता, यह मुझे लगता है, उनके नियमों के लचीलेपन को मजबूत। वह सबसे प्यारे शरारत और कम मत के रूप में एक ही बात बताने में सक्षम। घर पहुंचने पर पहले से ही अंधेरा हो रहा। मामन पियानो पर बैठ गए और हम बच्चे कागज, पेंसिल, पेंट लाए और गोल मेज के पास खींचने की व्यवस्था की। मेरे पास केवल नीला पेंट था, लेकिन इसके बावजूद मैंने शिकार करना शुरू कर दिया। नीले घोड़े और नीले कुत्तों की सवारी करने वाले एक नीले लड़के का बहुत ही स्पष्ट रूप से चित्रण करते हुए मुझे शायद यह नहीं पता था कि क्या नीले हरे रंग को खींचना संभव और इसके बारे में परामर्श करने के लिए कार्यालय में पिताजी के पास भाग। पिताजी ने मेरे प्रश्न के बारे में कुछ पढ़ा। क्या नीले रंग के हार्स हैं? अपना सिर उठाए बिना उत्तर दिया। वे हैं मेरे दोस्त, वे हैं। गोल मेज पर लौटते हुए मैंने एक नीले हरे रंग का चित्रण किया। फिर मैंने झाड़ी को नीले हरे रंग से रीमेक करना आवश्यक पाया। मुझे झाड़ी पसंद नहीं थी। मैंने पेड़ से एक पेड़ बनाया, स्किड छूट से बादल और अंत में नीले रंग के साथ सभी कागज को दाग दिया कि मैंने इसे झुंझलाहट से निकाल दिया और वोल्टेरियन कुर्सी पर चले। मामन ने अपने शिक्षक की फिल्म का दूसरा संगीत कार्यक्रम खेला। मैंने दर्जन भर और मेरी कल्पना में कुछ हल्की, उज्जवल और पारदर्शी यादें। उसने बीथोवेन की दयनीय सोनाटा का किरदार निभाया और मुझे कुछ दुखद, भारी और उदास याद। मामन अक्सर इन दो नाटकों को बजाते थे, इसलिए मुझे यह महसूस अच्छी तरह याद है कि वे मुझ में उत्साहित हैं। यह महसूस करना एक स्मृति की तरह था, लेकिन क्या की स्मृति? ऐसा लग रहा था कि आपको कुछ याद है जो कभी नहीं हुआ। मेरे खिलाफ कार्यालय का एक दरवाजा था और मैंने जैकब और कुछ अन्य लोगों को वहां प्रवेश करते हुए देखा। दरवाजा तुरंत उनके पीछे बंद हो गया। खैर, कक्षाएं शुरू हो गई हैं, मैंने सोचा। यह मुझे लग रहा था कि उन चीजों की तुलना में अधिक महत्वपूर्ण है जो कार्यालय में किए गए थे। दुनिया में कुछ भी नहीं हो सकता है। इस विचार में इसने मुझे यह भी पुष्टि की कि हर कोई कैबिनेट के दरवाजे से संपर्क करता है, आमतौर पर फुसफुसाते हुए और टिपटोप। वहां से पिताजी की तेज आवाज और एक सिगार की गंध सुनी गई, जो हमेशा, मुझे नहीं पता कि क्यों, मुझे बहुत आकर्षित किया। मेरे मद्देनजर वेटर में जूतों की एक बहुत परिचित क्रेक ने अचानक मुझे मारा। कार्ल इवानोविच टिपटो पर, लेकिन एक उदास और निर्णायक चेहरे के साथ, अपने हाथ में कुछ नोटों के साथ दरवाजे पर गए और थोड़ा टैप किया। उसे अंदर जाने दिया गया और दरवाजा फिर से बंद हो गया। कोई फर्क नहीं पड़ता कि कितना दुर्भाग्य होता है फ्रो, मैंने सोचा। कार्ल इवानिक नाराज, वह किसी भी चीज के लिए तैयार। मैं फिर से दर्जन, हालांकि कोई दुर्भाग्य नहीं हुआ। एक घंटे बाद जूते के एक ही वायलिन ने मुझे जगाया। कार्ल इवानोविच आंसू के एक दुपट्टे के साथ पोंछते हुए, जो मैंने उसके गालों पर देखा, दरवाजा छोड़ दिया और उसकी नाक के नीचे कुछ गुनगुनाते हुए शीर्ष पर चला गया। उसके बाद पिताजी बाहर गए और लिविंग रूम में प्रवेश। क्या आप जानते हैं कि मैंने अब क्या फैसला किया है? उन्होंने मजाकिया अंदाज में कहा, मामन के कंधे पर हाथ रख। क्या मेरे दोस्त, मैं कार्ल इवानोविच को बच्चों के साथ ले जाता हूँ। शेविंग में एक जगह है, वे इसके लिए उपयोग किए जाते हैं और वह निश्चित रूप से उनसे बंधा हुआ लगता, और वे किसी भी खाते को एक वर्ष में सात सौ रूबल नहीं बनाते। एट प्यूस और फोन्ड एसिस्ट ऑन ट्रेस बोन डाइबल ग्यारह। मैं समझ नहीं पाया कि पिताजी ने कार्ल इवानोविच को क्यों डांट। मुझे बहुत खुशी है, पुलिस ने कहा, बच्चों के लिए, उसके लिए। वह एक शानदार बूढ़ा आदमी है। यदि आपने देखा कि वह कैसे स्थानांतरित किया गया था जब मैंने उसे उपहार के रूप में इन पांच सौ रूबल को छोड़ने के लिए कहा था, लेकिन क्या मजेदार है, वह खाता है जो वह मेरे पास लाए। यह देखने लायक है, उसने मुस्कुराते हुए जोड़ा, उसे कार्ल इवानोविच के हाथ से लिखा गया एक नोट दिया। आकर्षण। इस नोट की सामग्री यहाँ दी गई। जोखिम के लिए दो मछली पकड़ने की छड़ें, सत्तर को पैसे, एक बॉक्स के लिए रंगीन कागज, गोल्डन किटी, नमनीय और उल्लू उपहारों में छह पचपन पुस्तक और प्याज, आठ पी को उपहार, सोलह पेंटालोन निकोलस, चार रूबल। अठारह में मास्को से पीटर अलेक्जेंड्रोविच द्वारा वादा किया गया एक सौ चालीस रूबल की एक सोने की घड़ी कार्ल माउर द्वारा कुल प्राप्त किया जाना चाहिए, वेतन को छोड़कर एक सौ उनसठ रूबल उन्यासी कोपेक। इस नोट को पढ़ने के बाद जिसमें कार्ल इवानोविच मांग करते हैं कि उन्हें उपहारों के लिए दिए गए सभी पैसे का भुगतान किया जाए और यहां तक कि वादा किए गए उपहार के लिए भुगतान किया जाए, हर कोई यह सोचेगा कि कार्ल इवानोविच एक असंवेदनशील और स्वयंसेवी प्रेमी से ज्यादा कुछ नहीं और सभी से गलती होगी। अपने हाथ में नोट्स के साथ कार्यालय में प्रवेश करना और अपने सिर में एक तैयार भाषण के साथ वह स्पष्ट रूप से पिताजी के सामने मौजूद सभी अन्याय को प्रस्तुत करने का इरादा रखता था जो उसने हमारे घर में झेले। लेकिन जब वह एक ही मार्मिक आवाज में बोलना शुरू किया और उसी संवेदनशील स्वर के साथ जिसके साथ वह आमतौर पर हमारे लिए तय करता था, तो उसकी वाक्पटुता ने खुद पर सबसे दृढ़ता से काम। इसीलिए उस स्थान पर पहुंचना जिसमें कोई फर्क नहीं पड़ता कि बच्चों के साथ भाग लेना मेरे लिए कितना दुखद होगा, वह पूरी तरह से अपनी आवाज कांप और उसे अपनी जेब से एक छेकर दुपट्टा प्राप्त करने के लिए मजबूर किया। हाँ, पीटर अलेक्जेंडर, उन्होंने आंसू के माध्यम से कहा, यह जगह एक तैयार भाषण में बिल्कुल भी नहीं। मैं बच्चों के लिए इतना अभ्यस्त हूं कि मुझे नहीं पता कि मैं उनके बिना क्या करूं। मैं आपको वेतन के बिना बेहतर सेवा देता, उन्होंने कहा, एक हाथ से आंसू पोंछना और दूसरे के साथ बिल दे। उस समय कार्ल इवानोविच ने ईमानदारी से, मैं सकारात्मक रूप से यह कह सकता हूं क्योंकि मैं उनके अच्छे दिल को जानता हूं, लेकिन स्कोर उनके शब्दों के अनुरूप कैसे था यह मेरे लिए एक रहस्य बना हुआ। यदि आप दुखी हैं तो मेरे लिए आपके साथ भाग लेना और भी दुखद हो। ने कहा कि पिताजी, उसे कंधे पर टपटपाते हुए, मैंने अब इस पर विचार। रात के खाने से कुछ समय पहले ग्रिशा कमरे में प्रवेश। जिस समय से वह हमारे घर में दाखिल हुआ उसने आहें भरना और रोना बंद नहीं, जो कि उन लोगों के अनुसार जो भविष्यवाणी करने की अपनी क्षमता में विश्वास करते थे, हमारे घर के लिए कुछ दुर्भाग्य का पूर्वाभास कर। वह अलविदा कहने लगा और उसने कहा कि वह कल सुबह आगे। मैं वोलोड पर झपट्टा और दरवाजे से बाहर। क्या यदि आप वेरिगी के ग्रिशिन को देखना चाहते हैं तो आइए अब पुरुष शीर्ष पर। ग्रिशा दूसरे कमरे में सोती है, आप कोठरी में पूरी तरह से बैठ सकते और हम सब कुछ देख। महान, यहाँ रुको, मैं लड़कियों को बुलाऊंगा। लड़कियां बाहर भाग गईं और हम शीर्ष पर चले। विवाद के बिना यह तय करना कि अंधेरे कोठरी में प्रवेश करने वाला पहला व्यक्ति कौन था, हम बैठ गए और इंतजार। हम सभी अंधेरे में खौफनाक। हमने एक दूसरे को डंक मारा और कुछ नहीं। लगभग हमारे बाद ग्रिशा शांत कदमों के साथ रे दादा उसे अपनी दादी की महिला सेवकों में से के शीर्ष पर ले गए। नौकरानी नताशा स्वभाव और उत्साह की एक नम्रता द्वारा इस स्थिति में प्रतिष्ठित। जब मां का जन्म हुआ और एक नानी की जरूरत थी तो यह जिम्मेदारी सौंपी गई नताशा, और इस नए क्षेत्र में उसने युवा महिला के लिए अपने काम, निष्ठा और स्नेह के लिए प्रशंसा और पुरस्कार अर्जित किए। लेकिन युवा तेज तर्रार वेटर फोकी के बकल के साथ पाउडर वाले सिर और स्टॉकिंग्स, जिनके नतालिया के साथ लगातार संबंध थे, ने उनके असभ्य लेकिन प्यार भरे दिल को मोहित कर दिया। यहां तक कि उसने फॉक से शादी करने की अनुमति मांगने के लिए दादा के पास जाने का फैसला किया। दादाजी ने अकर्मण्यता की अपनी इच्छा को स्वीकार किया, गुस्से में थे और गरीब नताल्या को स्टेपी गांव में आंगन में सजा के लिए निर्वासित कर दिया। छह महीने बाद, हालांकि चूंकि कोई भी नताल्या की जगह नहीं ले सकता था, इसलिए उसे आंगन और उसकी पूर्व स्थिति में लौटा दिया गया। निर्वासन से एक रोड़ा में लौटते हुए वह अपने दादा को दिखाई दी, अपने पैरों में गिर गई और उसे दया, स्नेह वापस करने के लिए कहा और उस बकवास को भूल गई जो उसने उस पर पाया था और जो उसने कसम खाई थी अब वापस नहीं आएगा। और वास्तव में उसने अपनी बात रखी। तब से नताशा नताल्या सविष्णा बन गई और एक टोपी पर रख दी। उसने प्यार की पूरी आपूर्ति को स्थानांतरित कर दिया जो उसमें उसकी युवा महिला को संग्रहित किया गया था। जब शासन ने उसके शासन को पक्ष में बदल दिया तो उसे पेंट्री की चाबी मिली और उसके अंडरवियर और सभी प्रावधान उसके हाथों सौंप दिए गए। उसने उसी उत्साह और प्रेम के साथ इन नए कर्तव्यों का पालन किया। वह सभी बार में रहती थी। हर चीज में उसने बर्बादी, लूट, चोरी देखी और हर तरह से मुकाबला करने की कोशिश की। जब मामन ने शादी कर ली तो नताल्या सविशना को उसके 20 साल के काम और स्नेह के लिए धन्यवाद देना चाहती थी। उसने उसे अपने पास बुलाया और सबसे चापलूसी भरे शब्दों में उसके प्रति आभार और प्यार व्यक्त करते हुए उसे मुहर लगी कागज की एक शीट सौंपी जिस पर लिखा था, मुफ्त नताल्या सविशना, और कहा कि वह हमारे घर में सेवा करना जारी रखेगी या नहीं, उसे हमेशा तीन सौ रूबल की वार्षिक पेंशन मिलेगी। नताल्या सविशना ने चुपचाप यह सब सुना, फिर अपने हाथों में दस्तावेज लेते हुए उस पर शातिर नजर डाली, उसके दांतों के माध्यम से कुछ गुनगुनाया और दरवाजे को पटकते हुए कमरे से बाहर भाग गई। इस तरह के एक अजीब कृत्य के कारणों को नहीं समझते हुए मामन ने थोड़ी देर बाद नताल्या सविशना के कमरे में प्रवेश किया। वह छाती पर आंसू भरी आंखों से बैठी, अपनी नाक का दुपट्टा अपनी उंगलियों से छांटती हुई और उसके सामने फर्श पर पड़ी फटी फ्री स्टाइल की कतरनों पर गौर से देखा। नताल्या सविशना को प्रिय, आपके साथ क्या गलत है? ने मामन से पूछा। उसका हाथ ले रहा है। कुछ भी नहीं माँ, उसने जवाब दिया। यह आपके लिए घृणित होना चाहिए कि आप मुझे यार्ड से चला रहे हैं। खैर, मैं जाऊंगा। उसने अपना हाथ बाहर निकाला और मुश्किल से आंसू से वापस पकड़े हुए कमरे से बाहर जाना चाहती थी। मामन ने उसे पकड़ लिया, उसे गले लगाया और वे दोनों फूट फूट कर रोने लगे। जब से मैं खुद को याद करता हूं, मुझे नताल्या सविश्ना, उसका प्यार और स्नेह याद है, लेकिन अब मैं केवल उनकी सराहना करना जानता हूं। तो यह मेरे लिए कभी नहीं हुआ कि यह बूढ़ी औरत क्या दुर्लभ अद्भुत प्राणी थी। उसने न केवल कभी बात की बल्कि सोचा भी नहीं था, ऐसा लगता है, अपने बारे में। उसका पूरा जीवन प्रेम और आत्म बलिदान था। मुझे उसके निस्वार्थ कोमल प्रेम की इतनी आदत है कि मैंने कल्पना नहीं की थी कि यह अन्यथा हो सकता है। उसके प्रति बिल्कुल भी आभारी नहीं था और खुद से कभी सवाल नहीं पूछा, क्या वह खुश है, क्या वह खुश है? कभी कभी आवश्यक आवश्यकता के बहाने आप एक पाठ से उसके कमरे में भागेंगे, बैठेंगे और जोर से सपने देखना शुरू करेंगे, न कि उसकी उपस्थिति से शर्मिंदा। वह हमेशा किसी चीज में व्यस्त रहती थी। या तो उसने एक मोजा बुना हुआ था, या छाती के माध्यम से अफवाह थी जिसके साथ उसका कमरा भरा हुआ था, या लिनन रिकॉर्ड किया गया था, और मैंने कहा कि सभी बकवास सुन रहा था। कैसे? जब मैं एक सामान्य हूं, मैं एक अद्भुत सुंदरता से शादी करूंगा, अपने आप को एक लाल घोड़ा खरीदूंगा, एक कांच का घर बनाऊंगा और अपने रिश्तेदारों कार्ल इवानिक को लिखूंगा। आमतौर पर जब मैं उठता था और निकलने वाला था तो उसने एक नीली छाती खोली जिसके ढक्कन पर अंदर से, जैसा कि मुझे अब याद है, कुछ हुसार की एक चित्रित छवि चिपकी हुई थी, एक लिपस्टिक से एक तस्वीर जार और एक गोलौडी ड्राइंग। इस छाती से धूम्रपान किया, इसे जलाया और यह पिता अभी भी एक केंद्र बिंदु धूम्रपान है। जब आपके दिवंगत दादा स्वर्ग का राज्य दौरे के तहत गया था, इसलिए वे इसे वहां से लाए। यहां अंतिम टुकड़ा बचा है, उसने आह भरी। जिन चेस्टों में उसका कमरा भरा हुआ था उनमें सब कुछ निर्णायक था। जो कुछ भी इसकी आवश्यकता थी वे आमतौर पर कहते थे, आपको नताल्या सविशना पूछने की जरूरत है, और वास्तव में थोड़ा अफवाह करते हुए उसने आवश्यक वस्तु पाई और कहा, यह अच्छा है कि वह छिप गई। इनकी छाती में ऐसी हजारों वस्तुएं थीं जिन्हें घर में कोई नहीं जानता था, सिवाय उसके बारे में पता था और उसकी देखभाल करता था। एक बार मुझे उस पर गुस्सा आ गया, ऐसा ही था। दोपहर के भोजन में एक क्वास डालते हुए मैंने डिकंटर को गिरा दिया और मेजपोश को डुबो दिया। नताल्या सविश्ना को अपने पालतू जानवरों के साथ खुश करने के लिए बुलाओ, ने कहा। नताल्या सविश्ना अंदर आई और मैंने जो पोखर बनाया उसे देखकर उसका सिर हिल गया। तब मामन ने उसके कान में कुछ बताया और उसने मुझे धमकाया, बाहर आया। दोपहर के भोजन के बाद मैं सबसे हंसमुख मूड में उछलते हुए हॉल में गया। जब नताल्या सविश्ना ने अपने हाथ में मेजपोश के साथ दरवाजे के पीछे से छलांग लगाई, मुझे पकड़ लिया और मेरी ओर से हताश प्रतिरोध के बावजूद मुझे रगड़ना शुरू कर दिया। चेहरा गीला, कह रहा है, मेजपोशों पर दाग न करें, मेजपोशों पर दाग न करें। इसने मुझे इतना नाराज कर दिया कि मैं गुस्से से कट गया। कैसे?
मैंने खुद से कहा, हॉल के माध्यम से चलना और आँसू के साथ घुटना। नताल्या सविश्ना, बस नताल्या कहते हैं मैं तुम, और अभी भी मुझे एक गीले मेजपोश के साथ एक यार्ड लड़के की तरह चेहरे पर मारता है। नहीं, ये भयानक है। जब नताल्या सविश्ना ने देखा कि मैं गिर गया हूँ तो वह तुरंत भाग गई और मैंने चलना जारी रखा। एक गाल के साथ चुकाने के बारे में बात की नताल्या मेरा अपमान करने के लिए। कुछ मिनट बाद नताल्या सविश्ना वापस लौटी, डरपोक मुझसे संपर्क किया और उकसाना शुरू किया। आधी रात, मेरे पिता, रोना मत, मुझे माफ कर दो, मूर्ख, यह मेरी गलती है, मुझे माफ कर दो, मेरे प्यारे, यहाँ तुम हो। उसने दुपट्टे के नीचे से लाल कागज से बना एक कॉर्नेट निकाला जिसमें दो कारमेल और एक वाइन बेरी थी, और मुझे कांपते हुए हाथ से दिया। मुझे एक अच्छी बूढ़ी औरत का सामना करने की ताकत की कमी थी। मैंने दूर जाकर उपहार स्वीकार किया और आँसू और भी अधिक बढ़ गए, लेकिन क्रोध से नहीं, बल्कि प्यार और शर्म से। जिन घटनाओं का मैंने वर्णन किया है, उनके अगले दिन सुबह बारह बजे एक घुमक्कड़ और एक दरार प्रवेश द्वार पर खड़ी थी। निकोले को एक महँगे तरीके से कपड़े पहनाए गए थे, यानी उनकी पैंट जूते में फंस गई थी और पुराने फ्रॉक कोट को तंग किया गया था। वह एक हवा में खड़ा था और सीट के नीचे ओवरकोट और तकिए पर रखा गया था। जब यह उसे उच्च लग रहा था तो वह तकिए पर बैठ गया और कूदते हुए उन्हें गूंद दिया। ईश्वरीय दया करें निकोलाई दिमित्रिच, क्या आपके लिए एक बार इना लोफर लगाना संभव है? ने कहा कि ठंडा वैलेट डैड घुमक्कड़ से फैला हुआ है, वह छोटा है। आपने पहले कहा होगा, मिची इवानोविच। निकोलाई ने एक जीभ के साथ जवाब दिया और हताशा के साथ अपने सभी को शेविंग के नीचे कुछ गांठ फेंक सकते हैं। हंसमुख होकर सिर पहले से ही घूम रहा है और यहाँ आप अपने सरौता के साथ हैं, उन्होंने टोपी को उठाते हुए जोड़ा। यार्ड पुरुष फ्रॉक कोट, कैफ्टन, शर्ट, बिना टोपी, महिलाओं, कछुओं में धारीदार शॉल, अपनी बाहों में बच्चों के साथ और नंगे पांव बच्चे पोर्च के पास खड़े थे। चालक दल को देखा और आपस में बात की। बक्से में से एक एक सर्दियों की टोपी में एक बूढ़ा आदमी और एक अर्मेनियाई, उसके हाथ में घुमक्कड़, उसे छुआ और इस कदम पर सोच समझकर देखा। अन्य एक प्रमुख युवा व्यक्ति लाल छलावरण के साथ एक सफेद शर्ट में अपने कछुए को एक ब्लैक बेल्ट टोपी पर रख दिया। एक कोड़ा कोड़ा के साथ उछलते हुए उसने अपने जूते को देखा, फिर कोचमैन पर जो मुंडा हुआ था। उनमें से एक बसने के बाद वृद्धि हुई, अन्य पहिया पर झुकते हुए ध्यान से अक्ष और आस्तीन को सूंघते हुए, यहां तक कि ताकि अभिषेक पर बाकी समय गायब न हो, उसने उन्हें एक सर्कल में नीचे से तोड़ दिया। डाक, बहुमस्तूल, टूटे हुए घोड़े ग्रेट पर खड़े थे और मक्खियों से अपनी पूंछ लहराते थे। उनमें से कुछ अपनी झबरा तैरते हुए पैरों को उजागर करते हुए अपनी आँखें बंद करके दर्जन भर। दूसरों ने बोरियत के साथ एक दूसरे को खरोंच दिया या एक कठिन गहरे हरे रंग की फर्न की पत्तियों और तनों को छुटकी ली जो पोर्च के पास बड़े हुए थे। कई ग्रेहाउंड कुत्तों, कुछ ने धूप में लेटते समय भारी सांस ली। छाया में अन्य लोग घुमक्कड़ और मुंडा के नीचे चले गए और कुल्हाड़ियों के पास एक लॉर्ड को चाट लिया। पूरी हवा में किसी तरह का धूल भरा अंधेरा था। क्षितिज ग्रे सामना कर रहा था, लेकिन आकाश में एक भी बादल नहीं था। एक मजबूत पश्चिमी हवा ने खंभों के साथ सड़कों और खेतों से धूल को उठा लिया, उच्च लिंडेन और बगीचे की जांघों के शीर्ष को झुका दिया और गिरे हुए पीले पत्तों को दूर तक ले गए। मैं खिड़की से बैठ गया और सभी तैयारियों के अंत की प्रतीक्षा कर रहा था। उन्हें एक सर्कल में नीचे से धब्बा, डाक, बहुमस्तूल, टूटे हुए घोड़े ग्रेट पर खड़े थे और मक्खियों से अपनी पूंछ लहराते थे। उनमें से कुछ अपनी झबरा तैरते हुए पैरों को उजागर करते हुए अपनी आंखें बंद करके दर्जन भर। दूसरों ने बोरियत के साथ एक दूसरे को खरोंच दिया या एक कठिन गहरे हरे रंग की फर्न की पत्तियों और तनों को छुटकी ली जो पोर्च के पास बड़े हुए थे। कई ग्रेहाउंड कुत्तों कुछ ने धूप में लेटते समय भारी सांस ली। छाया में अन्य लोग घुमक्कड़ और मुंडा के नीचे चले गए और कुल्हाड़ियों के पास एक लॉर्ड को छाट लिया। पूरी हवा में किसी तरह का धूल भरा अंधेरा था। क्षितिज ग्रे सामना कर रहा था, लेकिन आकाश में एक भी बादल नहीं था। एक मजबूत पश्चिमी हवा ने खंभों के साथ सड़कों और खेतों से धूल को उठा लिया, उच्च लिंडेन और बगीचे की जांघों के शीर्ष को झुका दिया और गिरे हुए पीले पत्तों को दूर तक ले गए। मैं खिड़की से बैठ गया और सभी तैयारियों के अंत की प्रतीक्षा कर रहा था। उन्हें एक सर्कल में नीचे से धब्बा, डाक, बहुमस्तूल, टूटे हुए घोड़े ग्रेट पर खड़े थे और मक्खियों से अपनी पूंछ लहराते थे। उनमें से कुछ अपनी झबरा तैरते हुए पैरों को उजागर करते हुए अपनी आंखें बंद करके दर्जन भर। दूसरों ने बोरियत के साथ एक दूसरे को खरोंच दिया या एक कठिन गहरे हरे रंग की फर्न की पत्तियों और तनों को छुटकी ली जो पोर्च के पास बड़े हुए थे। कई ग्रेहाउंड कुत्तों कुछ ने धूप में लेटते समय भारी सांस ली। छाया में अन्य लोग घुमक्कड़ और मुंडा के नीचे चले गए और कुल्हाड़ियों के पास एक लॉर्ड को चाट लिया। पूरी हवा में किसी तरह का धूल भरा अंधेरा था। क्षितिज ग्रे सामना कर रहा था, लेकिन आकाश में एक भी बादल नहीं था। एक मजबूत पश्चिमी हवा ने खंभों के साथ सड़कों ए तैयार है, छत पर रुकते हुए कहा, घोड़े तैयार हैं। मैंने देखा कि मामन इस खबर से भड़क गए और भड़क गए, जैसे कि यह उनके लिए अप्रत्याशित था। कमरे में सभी दरवाजे बंद करने का आदेश दिया गया। यह वास्तव में मुझे चकित करता है, जैसे कि हर कोई किसी से छिपा रहा। जब हर कोई बैठ गया तो फोका भी कुर्सी की नोक पर झुक गया, लेकिन उसने बस यह किया, दरवाजा चरमरा गया और सभी ने चारों ओर देखा। नताल्या सविश्ना ने जल्दी में कमरे में प्रवेश किया और अपनी आंखें ऊपर उठाए बिना फोका के साथ एक ही कुर्सी पर दरवाजे के पास शरण ली। जैसा कि मैंने अब अपने गंजे सिर, फोकी के झुर्रीदार गतिहीन चेहरे और एक टोपी में एक अच्छी आकृति दिखाई देती है जिसमें से भूरे बाल दिखाई देते हैं। वे एक ही कुर्सी पर दबाते हैं और दोनों शर्मिंदा हैं। मैं लापरवाह और अधीर रहा। दरवाजे बंद होने के साथ बैठे दस सेकंड मुझे एक घंटे में लग रहे। अंत में हर कोई खड़ा हो गया, पार हो गया और अलविदा कहने लगा। पिताजी गले लगा लिया ममान और उसे कई बार चूमा। पूर्ण मेरे दोस्त ने कहा पिताजी, क्योंकि हम हमेशा के लिए नहीं छोड़। अभी भी उदास एक आवाज में मम्मन ने आंसू से कांपते हुए कहा। जब मैंने यह आवाज सुनी तो मैंने उसके कांपते होंठों और आंखों को आंसुओं से भरा देख मैं सब कुछ भूल गया और मुझे इतना दुख, दर्दनाक और डर लगा कि मैं उसे अलविदा कहने से बेहतर दौड़ना चाहूं। मुझे उस पल का एहसास हुआ कि अपने पिता को गले लगाते हुए वह पहले से ही हमें अलविदा कह रही। वह चुंबन और वोलोदिया बपतिस्मा इतनी बार स्वीकार किया है कि विश्वास है कि वह अब मेरी ओर मुड़ जाए। मैं आगे झुक, लेकिन उसने भी उसे आशीर्वाद दिया और उसे अपनी छाती से दबाया। अंत में मैंने उसे गले लगाया और उससे चिपके हुए रोया रोया, मेरे दुहक के अलावा कुछ भी नहीं सोचा। जब हम बैठने के लिए गए तो डॉग मोंगरेल ने सामने से अलविदा कहना शुरू कर दिया। उनके हैंडलेस कंधे पर ध्वनि चुंबन और उनके सिर से वसा की गंध मुझे चिड़चिड़ा लोगों में शगरिन के सबसे करीब एक भावना में जगाए। इस भावना के प्रभाव के तहत मैं नताल्या सविश्ना बहुत ठंड से चूमा जब वह सब आंसू में मुझे अलविदा। अजीब बात यह है कि जैसा कि मैं अब आंगन के सभी चेहरों को देखता हूं और उन्हें सभी छोटे विवरणों के साथ आकर्षित कर सकता, लेकिन मामन का चेहरा और स्थिति मेरी कल्पना को दृढ़ता से खारिज कर, शायद इसलिए कि इस समय मैं इसे देखने के लिए कभी भी साहस नहीं जुटा। मुझे ऐसा लग रहा था कि अगर मैंने ऐसा किया तो उसे और मेरे दुहक को असंभव सीमा तक पहुंच जाना चाहिए। मैं सभी के सामने घुमक्कड़ के पास गया और पीछे बैठ। ऊपर उठाए गए शीर्ष पर मैं कुछ भी नहीं देख सकता, लेकिन कुछ वृत्ति ने मुझे बताया कि मामन अभी भी यहाँ था। आप अभी तक उसे देखेंगे या नहीं? आ, खैर, आखिरी बार मैंने खुद को बताया और घुमक्कड़ से पोर्च तक झुक। इस समय एक ही विचार के साथ मैमन घुमक्कड़ के विपरीत पक्ष से आया और मुझे नाम से बुला। मेरे पीछे उसकी आवाज सुनकर मैं उसकी ओर मुड़ा, लेकिन इतनी जल्दी कि हमने अपने सिर को पीटा। वह उदास रूप से मुस्कुराया और आखिरी बार मुझे कस कर चूमा। जब हमने कुछ पिता को निकाल दिया तो मैंने उसे देखने का फैसला। हवा ने एक कबूतर को उठा लिया जिसके साथ उसका सिर बंधा हुआ। उसके सिर को नीचे करना और उसके हाथों से उसके चेहरे को ढकना। वह धीरे धीरे पोर्च पर चली। फोका ने उसका समर्थन किया। पिताजी मेरे बगल में बैठ गए और कुछ नहीं कहा। मैंने आंसुओं से ठहाका लगा और कुछ ने मुझे अपने गले में इतना कुचल दिया कि मुझे दम घुटने से डर लगा। बड़ी सड़क पर छोड़ते हुए हमने एक सफेद दुपट्टा देखा जिसके साथ किसी ने बालकनी से लहराया। मैंने अपनी खुद की लहर शुरू कर दी और इस आंदोलन ने मुझे थोड़ा आश्वस्त। मैं रोता रहा और यह सोचा कि मेरे आंसू साबित होते हैं कि मेरी संवेदनशीलता ने मुझे खुशी और खुशी। पोल छोड़ने के बाद मैं और अधिक शांति से बैठ गया और जिद्दी ध्यान के साथ आंखों के सामने निकटतम वस्तु को देखना शुरू कर दिया। बक्सुआ के पीछे जो मेरी तरफ से चला गया। मैंने इस तंग पैर को उसकी पूंछ को लहराते हुए देखा, क्योंकि उसने एक पैर को दूसरे पर मार दिया था, क्योंकि गड्ढे और पैरों के विकर कोड़े ने उस पर एक साथ कूदना शुरू कर दिया। उस पर और अंगूठी की फूहड़ पर हेलमेट कूदते देखा और देखा जब तक कि यह हेलमेट पूंछ के पास साबुन से ढंका नहीं। मैंने चारों ओर देखना शुरू, पके हुए राई के रोमांचक खेतों पर, अंधेरे भाप पर जिस पर सोहा आदमी एक घोड़े के साथ खंभों पर, बकरियों को भी देखा कि यह पता लगाने के लिए कि कौन सा बॉक हमारे साथ आ रहा। और मेरा चेहरा आंसुओं से नहीं सूखता, क्योंकि मेरे विचार उस मां से बहुत दूर थे जिसके साथ मैं टूट गया, शायद हमेशा। लेकिन सभी यादों ने मुझे उसके बारे में सोचने के लिए प्रेरित। मुझे मशरूम याद आया जो एक दिन पहले बर्च गली में मिला। उसे याद आया कि कैसे ल्यूबोचका और कात्या ने तर्क दी जिसने इसे चीर दिया, और याद किया कि वे कैसे रोते हैं, हमें अलविदा कहते हैं, उनके लिए क्षमा करें। और मुझे नताल्या सविष्णु और बर्च गली के लिए खेद है, और मुझे फोक के लिए खेद, यहां तक कि बुराई मिमी और वह दया। ठीक है, और गरीब मामन और आंसू फिर से आंखों पर जख्मी हो जाते, लेकिन लंबे समय तक नहीं। बचपन का खुश खुश अपरिवर्तनीय समय, कैसे प्यार नहीं, उसकी यादों को संजोना नहीं। ये यादें ताजा करती हैं, मेरी आत्मा को बढ़ाती है और मेरे लिए बेहतर सुखों के स्रोत के रूप में काम करती। जब आप पूर्ण भाग गए तो आप बैठते हैं, आप चाय की मेज पर अपनी उच्च कुर्सी। बहुत देर हो चुकी है, मैंने लंबे समय तक चीनी के साथ अपना दूध पिया। सपना मेरी आंखें न बंद कर देता है, लेकिन आप इसे छूते नहीं हैं, आप बैठते हैं और सुनते हैं। और कैसे नहीं सुनना है, मामन किसी से बात कर रही है और उसकी आवाज की आवाज बहुत प्यारी है, इसलिए अनुकूल है। ये आवाज मेरे दिल को बहुत कुछ कहती है। झपकी से धुंधली मेरी आंखों के साथ मैं उसके चेहरे पर टकटकी लगाता हूं और अचानक वह सब छोटा हो गया। छोटा, उसका चेहरा एक बटन से अधिक नहीं है, लेकिन यह अभी भी मुझे स्पष्ट रूप से दिखाई दे रहा है। मैं देखता हूं कि उसने मुझे कैसे देखा और वह कैसे मुस्कुराई। मैं उसे इतना छोटा देखना पसंद करता हूं। मैं अपनी आंखों को और भी अधिक चुटकी लेता हूं और यह उन लड़कों की तुलना में अधिक नहीं है जो विद्यार्थियों में, लेकिन मैं चला गया और आकर्षण ढह। मैं अपनी आंखें संकीर्ण करता हूं, चारों ओर मुड़ता हूं, इसे फिर से शुरू करने के लिए हर संभव तरीके से प्रयास करता हूं, लेकिन व्यर्थ। मैं उठता हूं, अपने पैरों के साथ मैं चढ़ता हूं और आराम से कुर्सी पर फिट बैठता हूं। आप फिर से सो जाएंगे, निकोलेंका, मुझे मामन बताता है। आप बेहतर तरीके से शीर्ष पर जाएं। मैं सोना नहीं चाहता मां, आप उसका जवाब देंगे और अस्पष्ट लेकिन मीठे सपने कल्पना को भर देते। एक स्वस्थ बचपन का सपना हमेशा के लिए बंद हो जाता और एक मिनट में आप भूल जाएंगे और तब तक सोएंगे जब तक वे जाग नहीं जाते।
यह आपको लगता है यह हुआ इस मद्देनजर कि किसी का कोमल हाथ आपको छू रहा है। आप उसे एक स्पर्श से पहचानते हैं और एक सपने में आप अनजाने में इस हाथ को पकड़ लेंगे और इसे अपने होंठों से कसकर पकड़ हर कोई पहले ही तितर बितर हो चुका है। लिविंग रूम में एक मोमबत्ती जल। मामन ने कहा कि वह खुद मुझे जगाएगी। यह वह था जो उस कुर्सी पर बैठा था जिस पर मैं सोता हूं। अपने अद्भुत निविदा कलम के साथ वह मेरे बालों के माध्यम से भागती है और मेरे कान के ऊपर एक प्यारा परिचित आवाज लगता है, उठो मेरे प्रिय, यह सोने का समय है। किसी की उदासीन आंखें उसे शर्मिंदा नहीं करती। वह अपनी सारी कोमलता और मुझ पर प्यार करने से डरती नहीं। मैं कदम नहीं है, लेकिन मैं उसके हाथ और भी कठिन। उठो मेरी। वह दूसरे हाथ से मेरी गर्दन लेती है और उसकी उंगलियां जल्दी से चल और मुझे गुदगुदी कर। कमरा शांत, अंधेरा। मेरी नसें गुदगुदी और जागृति से उत्साहित। माँ मेरे पास बैठती है, वह मुझे छूती है, मुझे उसकी गंध और आवाज सुनाई देती। यह सब मुझे कूदता है। उसकी गर्दन को अपने हाथों से लपेटता है, मेरे सिर को उसकी छाती से दबाता है और घुटता है, कहता है, आह प्यारी प्यारी माँ, मैं तुमसे कैसे प्यार करता। वह उसके उदास आकर्षक मुस्कान के साथ मुस्कुराता है, दोनों हाथों से मेरे सिर लेता है, मेरे माथे चुंबन और उसे करने के लिए घुटने। तो तुम मुझसे बहुत प्यार करते हो। वह एक मिनट के लिए चुप है, फिर वह कहती है, देखो, हमेशा मुझसे प्यार कभी मत भूलना। अगर तुम्हारी मां नहीं है तो तुम उसे नहीं भूलोगे। क्या आप नहीं भूलते निकोलेका? वह अभी भी मुझे और अधिक कोमलता से चुम पूर्ण। और यह मत कहो मेरे प्रिय, मेरी आत्मा। मैं बाहर रोना, उसके घुटनों चुंबन और आंसू धाराओं के साथ मेरी आंखों से डाल प्यार और खुशी के आंसू। उसके बाद जैसा कि हुआ, आप शीर्ष पर आएंगे और आइकन के सामने खड़े हो। अपने कपास की बागडोर में आपको क्या शानदार लग रहा है, कह रहा। सहेजें भगवान पिताजी और प्रार्थनाओं को दोहराते हुए कि पहली बार मेरी प्यारी माँ के लिए मेरे बच्चों के मुंह को गड़ा, उसके लिए प्यार और भगवान के लिए प्यार किसी तरह अजीब तरह से एक भावना में विलय हो। प्रार्थना के बाद आप लिपटे रहें। यह हुआ एक कंबल। आत्मा आसान, हल्का और उत्साहजनक। कुछ सपने दूसरों को चलाते हैं, लेकिन वे किस बारे में बात कर रहे हैं? वे मायावी हैं, लेकिन शुद्ध प्रेम से भरे हुए हैं और उज्जवल खुशी की उम्मीद कर। याद रख, यह हुआ कार्ल इवानोविच और उनके कड़वे भाग्य के बारे में एकमात्र व्यक्ति जिसे मैं जानता था कि वह दुखी और बनने के लिए खेद है, इसलिए उसे प्यार करें कि उसकी आंखों से आंसू बहें और आप सोचते हैं उसे खुशी दें, मुझे उसकी मदद करने का अवसर दें, उसके दुहक को कम करें, मैं उसके लिए सब कुछ बलिदान करने के लिए तैयार। फिर आप अपने पसंदीदा पोर्सिलेन टॉय, बनी या डॉग को डाउन कुशन के कोने में डुबो देंगे और प्रशंसा करेंगे कि वहां झूठ बोलना कितना अच्छा गर्म और आरामदायक। आप यह भी प्रार्थना करेंगे कि भगवान सभी को खुशी दे, कि हर कोई खुश होगा और कल टहलने के लिए अच्छा मौसम होगा। दूसरी तरफ मुड़ें, विचार और सपने मिश्रित होंगे, हंसेंगे और चुपचाप सो जाएंगे, शांति से, अभी भी आंसू से गीला। क्या ताजगी, लापरवाही, प्यार की जरूरत और विश्वास की शक्ति जो आपके पास बचपन में है? क्या समय बेहतर हो सकता है जब निर्दोष मजा और प्यार के लिए असीमित आवश्यकता के दो सबसे अच्छे गुण जीवन में एकमात्र आवेग थे? वे गर्म प्रार्थनाएं कहाँ हैं? सबसे अच्छा उपहार कहाँ है? कोमलता के उन शुद्ध आंसू। एक आराम परी ने उड़ान भरी, एक मुस्कुराहट के साथ इन आंसुओं को मिटा दिया और एक बचपन की कल्पना के साथ मीठे सपनों को प्रेरित। क्या जीवन ने मेरे दिल में ऐसे भारी निशान छोड़ दिए हैं कि आंसू हमेशा मेरे और इन उत्साह से दूर हो गए हैं? क्या कोई यादें बची हैं? मॉस्को जाने के लगभग एक महीने बाद मैं अपनी दादी के घर के शीर्ष पर एक बड़ी मेज पर बैठा और लिखा। मेरे विपरीत एक ड्राइंग शिक्षक बैठ गया और अंत में काली पेंसिल से चित्रित पगड़ी में एक तुर्क के सिर को सीधा किया। वोलोडा ने अपनी गर्दन फैलाकर शिक्षक के पीछे खड़े होकर अपने कंधे पर हाथ। यह सिर एक काली पेंसिल के साथ वोलोडी का पहला काम था और अब उसकी दादी नहीं था ताकि उसे समय से धोया जा सके। मैंने शर्ट को सौंपने का काम किया और पूछा कि क्या मेरी दादी खड़ी थी? ऐसा कैसे? कॉफी पहले से ही काट ली गई थी और प्रोटोपॉप आया था। तुम क्या साथी हो? उसने एक मुस्कान के साथ जोड़ा, मेरी नई पोशाक के आसपास। टिप्पणी ने मुझे शर्मा दिया। मैं एक पैर पर लुढ़का, अपनी उंगलियों को काट लिया और कूद गया, उसे यह महसूस करने के लिए कि वह अभी भी अच्छी तरह से नहीं जानता कि मैं वास्तव में युवा हूं। जब मैं शर्ट को कार्ल इवानोविच के पास लाया तो उसे अब उसकी जरूरत नहीं थी। उसने दूसरे पर डाल दिया और मेज पर खड़े छोटे दर्पण के सामने झुकते हुए दोनों हाथों से अपनी टाई के शानदार धनुष के साथ आयोजित किया और कोशिश की कि क्या उसकी चिकनी श्रवण ठोड़ी स्वतंत्र रूप से उसमें और पीछे शामिल। हर तरफ से हमारे कपड़े खींचे और निकोलाई को उसके लिए भी ऐसा करने के लिए कहा। वह हमें अपनी दादी के पास ले गया। मेरे लिए यह याद रखना मजेदार है कि जब हम सीढ़ियों से नीचे जाने लगे तो हम तीनों को लिपस्टिक की कितनी गंध आ रही। कार्ल इवानोविच के हाथों में उनके उत्पाद का एक बॉक्स था। वोलोडी ड्राइंग, मेरे पास कविताएं हैं। भाषा में सभी का अभिवादन था जिसके साथ वह अपना उपहार लाए। जिस मिनट कार्ल इवानोविच ने हॉल का दरवाजा खोला, पुजारी ने गुलाब पर रखा और प्रार्थना की पहली आवाज निकली। दादी पहले से ही हॉल में थी, नीचे झुकी हुई थी और कुर्सी के पीछे झुक गई। वह दीवार पर खड़ी थी और दर्द से प्रार्थना। पिताजी उसके पास खड़े थे। वह हमारी ओर मुड़ा और मुस्कुराया, यह देखते हुए कि हम कैसे जल्दी में अपनी पीठ के पीछे तैयार उपहारों को छिपाते हैं और किसी का ध्यान नहीं जाने की कोशिश करते हुए दरवाजे पर ही रुक जाते। हम जिस आश्चर्य की गिनती कर रहे थे उसका पूरा प्रभाव खो गया। जब वे क्रॉस से संपर्क करना शुरू करते थे तो मुझे अचानक लगा कि मैं अप्रतिरोध्य मूर्खतापूर्ण शर्म से बहुत प्रभावित और यह महसूस करते हुए कि मुझे अपना उपहार लाने के लिए कभी भी आत्मा नहीं मिलेगी, मैं कार्ल इवानोविच के पीछे छिप, जो सबसे अधिक चयनित शब्दों में मेरी दादी को बधाई दी, अपने दाहिने हाथ से एक बॉक्स को बाईं ओर स्थानांतरित किया, उसे एक सौतेला व्यक्ति सौंप दिया। दादी बॉक्स के साथ खुश लग रही, सोने की खानों से चिपकी हुई थी और स्नेही मुस्कान के साथ उसने अपना आभार व्यक्त। हालांकि यह ध्यान देने योग्य था कि वह नहीं जानती थी कि इस बॉक्स को कहाँ रखा, और इसलिए सुझाव दिया कि पिताजी देखें कि आश्चर्यजनक रूप से यह कैसे बनाया गया। अपनी जिज्ञासा को संतुष्ट करते हुए पिताजी ने इसे प्रोटोटाइप को सौंप, जिसे यह छोटी सी बात बेहद पसंद। उसने अपना सिर हिलाया और बॉक्स पर उत्सुकता से फिर मास्टर पर जो इतनी खूबसूरत चीज कर सक। वोलोडा ने अपने तुर्क को लाया और सभी पक्षों से सबसे अधिक चापलूसी की प्रशंसा भी अर्जित। मेरी बारी आई। मेरी दादी ने मुझे एक आकर्षक मुस्कान के साथ संबोधित। जिन लोगों ने शर्म का अनुभव किया है वे जानते हैं कि यह भावना समय के प्रत्यक्ष सम्मान में बढ़ रही है और विपरीत सम्मान में दृढ़ संकल्प कम हो गया। अर्थात यह राज्य जितना अधिक जारी रहेगा उतना ही अधिक दुर्गम होगा और कम निर्णायक। अंतिम साहस और दृढ़ संकल्प ने मुझे एक ऐसे समय में छोड़ दिया जब कार्ल इवानोविच और वोलोडिया ने अपने उपहार और मेरी शर्म अंतिम सीमा तक पहुंच। मुझे लगा कि मेरे दिल से रक्त लगातार मेरे सिर में कैसे डाला जाता है, मेरे चेहरे पर एक पेंट दूसरे द्वारा कैसे बदल दिया गया और माथे और नाक पर पसीने की बड़ी बूंदें कैसे कान जल गए। मेरे शरीर के चारों ओर मुझे कांपने और वाष्पित होने का एहसास, पैर से पैर तक गूंद और हिलना नहीं। ठीक है, मुझे दिखाओ निकोलेंका कि आपके पास बॉक्स या ड्राइंग है। पिताजी ने मुझे बताया। करने के लिए कुछ भी नहीं। एक कांपते हाथ से मैंने एक क्रम्पल्ड घातक बंडल, लेकिन आवाज ने पूरी तरह से मेरी सेवा करने से इनकार कर और मैं चुपचाप अपनी दादी के सामने रुक। मैं इस सोच से अपने होश में नहीं आ सका कि अपेक्षित ड्राइंग के बजाय मेरी बेकार कविताएं और शब्द सभी को पढ़े। मां की तरह जो स्पष्ट रूप से साबित करेगा कि मैंने उसे कभी प्यार नहीं किया और उसे भूल गया। मेरी पीड़ा को ऐसे समय में कैसे व्यक्त किया जाए जब मेरी दादी ने मेरी कविता को जोर से पढ़ना शुरू और जब बिना असंतुष्ट हुए वह कविता के बीच में रुक, ताकि एक मुस्कुराहट के साथ जो तब मेरा मजाक उड़ा रही थी। मेरे पिताजी को देखो, जब उसने किया जैसा मैं चाहता था वैसा उच्चारण न करें, और जब कमजोर दृष्टि के कारण अंत तक पहुंचने के बिना उसने अपने पिता को कागज सौंप दिया और उसे पहले उसे सब कुछ पढ़ने के लिए कहा। ऐसा लग रहा था कि उसने ऐसा इसलिए किया क्योंकि वह इतनी बुरी और कुटिल लिखित कविताओं को पढ़कर थक गई थी और इसलिए कि पिताजी अंतिम कविता पढ़ सकते थे, इसलिए स्पष्ट रूप से मेरी असंवेदनशीलता साबित। मुझे उम्मीद थी कि वह मुझे इन छंदों के साथ नाक पर क्लिक करेगा और कहेगा, कमबख्त लड़का, अपनी मां को मत भूल, यहाँ आप इसके लिए। लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। इसके विपरीत जब सब कुछ पढ़ा गया था, दादी ने कहा, आकर्षक ग्यारह और मेरे माथे। वोल्टेरोव कुर्सी के पुल आउट टेबल पर एक बॉक्स ड्राइंग और कविताओं को दो बैटिस्ट स्कार्फ और एक स्नफ बॉक्स के बगल में रखा, जिसमें दादी हमेशा बैठती थी। राजकुमारी वरवारा इलिनिश्ना ने दादी की गाड़ी के पीछे ड्राइविंग करने वाले दो विशाल फुटमैन में से एक की सूच दादी सोच रही थी। चित्र को देखा, कछुआ सूंघ में डाल दिया और जवाब नहीं। मुझे बताओ, महामहिम, दोहराया फुटमैन। पूछें, ने कहा कि।
करेंगे। तो जुड़े रहिए हमारे साथ, क्योंकि अभी तो इस सफर की शुरुआत ही हुई है। अब इस सफर को आगे बढ़ाते हुए मॉर्गन हाउजल एक और महत्वपूर्ण विचार पर जोर देते हैं, विनम्रता और संतोष। हाउजल बताते हैं कि अक्सर लोग आर्थिक सफलता की दौड़ में इतने उलझ जाते हैं कि वे यह भूल जाते हैं कि कितना पर्याप्त है। हमें सिखाया जाता है कि हमें हमेशा ज्यादा चाहिए, ज्यादा पैसा, ज्यादा संपत्ति और ज्यादा लग्जरी। लेकिन क्या वाकई ज्यादा का कोई अंत है? हाउजल कहते हैं कि पैसे की असली मनोविज्ञान समझने का एक बड़ा हिस्सा यह है कि आप खुद से पूछें कि मुझे कितना चाहिए, क्योंकि असली संतुष्टि तब मिलती है जब आप जानते हैं कि आपके पास इतना है जो आपके लिए पर्याप्त है। बहुत से लोग अपने खर्चों को दूसरों से तुलना करके बढ़ाते हैं। अगर उनके दोस्त ने नई कार ली तो उन्हें भी चाहिए। लेकिन हाउजल हमें सिखाते हैं कि खुशहाल जीवन का मतलब दूसरों के हिसाब से नहीं, बल्कि अपनी खुद की जरूरतों और इच्छाओं के अनुसार जीना है। इसके साथ ही वे जोखिम और सुरक्षा के बारे में भी बात करते हैं। उन्होंने एक बहुत ही दिलचस्प विचार साझा किया। अच्छी आर्थिक योजना वह नहीं है जो सिर्फ उच्चतम रिटर्न दे, बल्कि वह है जो आपको आराम और सुरक्षा दे। हम में से कई लोग बहुत उच्च रिटर्न के लालच में जोखिम भरे निवेश कर लेते हैं, लेकिन भूल जाते हैं कि अगर चीजें उल्टी पड़ गईं तो उसका हमारे जीवन पर क्या प्रभाव पड़ेगा। इसलिए आपकी आर्थिक योजना में कुछ ऐसे हिस्से होने चाहिए जो पूरी तरह से सुरक्षित हों, ताकि अगर बाकी सब कुछ गलत हो जाए तब भी आपके पास एक सुरक्षित आधार हो। अगले अध्यायों में हाउजल फाइनेंशियल क्लियरिटी पर भी जोर देते हैं। वे कहते हैं कि पैसे के मामलों में स्पष्टता होना बेहद जरूरी है। बहुत से लोग अपनी आर्थिक स्थिति को लेकर भ्रमित रहते हैं। उन्हें नहीं पता होता कि उनके पास कितना पैसा है, उन्हें कितना खर्च करना चाहिए और उन्हें कितना बचाना चाहिए। इस भ्रम के कारण वे गलत निर्णय लेते हैं और अंत में खुद को परेशानी में पाते हैं। इसलिए अपनी आर्थिक स्थिति को लेकर हमेशा स्पष्ट रहें। अपने खर्चों, बचत और निवेश को एक योजना के तहत रखें ताकि आप सही दिशा में आगे बढ़ सकें। एक और अहम बात जो मॉर्गन हाउजल ने कही है वो है धैर्य की ताकत। वे बताते हैं कि वित्तीय सफलता का असली रहस्य धैर्य में छिपा है। हम में से कई लोग चाहते हैं कि वे जल्दी अमीर बन जाएं। वे तेजी से निवेश करते हैं और जल्द से जल्द रिजल्ट चाहते हैं। लेकिन हाउजल समझाते हैं कि पैसे का खेल लंबी दौड़ का खेल है। अगर आप इसे समय देंगे तो यह आपको अवश्य ही फल देगा। इसलिए जल्दबाजी न करें, धैर्य रखें और अपने निवेश को बढ़ने का समय दें। और आखिर में हाउजल हमें याद दिलाते हैं कि पैसा एक साधन है, न कि लक्ष्य।
कई लोग अपनी पूरी जिंदगी पैसे के पीछे भागते हुए बिता देते हैं, लेकिन वे भूल जाते हैं कि पैसा हमें जीवन का आनंद लेने के लिए है, न कि जीवन को उससे नियंत्रित करने के लिए। अपने जीवन के हर पल को जिएं, अपने अनुभवों को संजोएं और याद रखें कि असली संपत्ति वह है जो आपको अंदर से खुश और संतुष्ट बनाती है। तो दोस्तों, साइकोलॉजी ऑफ मनी हमें एक ऐसी सोच देती है जो न सिर्फ हमारे पैसे के प्रति नजरिए को बदलती है, बल्कि हमारे पूरे जीवन को भी एक नई दिशा में ले जाती है। इसमें दिए गए विचार, कहानियां और सबक हमें सिखाते हैं कि पैसे के खेल में असली जीत सिर्फ धन कमाने में नहीं, बल्कि एक खुशहाल, संतुलित और संतोषजनक जीवन जीने में है। आइए इस यात्रा को और भी गहराई से समझें, क्योंकि हर अध्याय के साथ हमें पैसे के बारे में कुछ नया और अनमोल जानने को मिलेगा। जुड़े रहिए हमारे साथ, क्योंकि यह सफर अभी बाकी है। अब जब हमने द साइकोलॉजी ऑफ मनी की इतनी सारी परतों को खोला है, तो मॉर्गन हाउजल एक और दिलचस्प पहलू पर प्रकाश डालते हैं, वित्तीय निर्णयों में लचीलापन। हाउजल का मानना है कि हमारी आर्थिक योजना ऐसी होनी चाहिए जो समय के साथ बदल सके। जीवन में हमेशा अनिश्चितताएं बनी रहती हैं। कभी हमारी नौकरी चली जाती है, कभी अचानक से कोई बड़ा खर्च आ जाता है। अगर हम अपनी आर्थिक योजना को बहुत सख्त और जटिल बनाएंगे तो ये बदलती परिस्थितियों के साथ तालमेल नहीं बैठा पाएगी। वो कहते हैं कि हमें अपनी योजनाओं में कुछ लचीलापन यानी फ्लेक्सिबिलिटी रखनी चाहिए। इसका मतलब यह है कि अगर हमें किसी अचानक बदलाव का सामना करना पड़े तो हमारी आर्थिक स्थिति उस बदलाव को झेल सके। जैसे अगर आपके पास एक अच्छी इमरजेंसी फंड है तो आप बिना घबराए ऐसी परिस्थितियों का सामना कर सकते हैं। लचीलापन आपको मन की शांति और आत्मविश्वास देता है कि चाहे जो भी हो, आप संभल सकते हैं। फिर हाउजल इस बात पर जोर देते हैं कि पैसे के मामले में स्वतंत्रता सबसे बड़ा उपहार है। आज हम जिस दुनिया में जी रहे हैं वहां पैसा सिर्फ सामान और सेवाओं को खरीदने का माध्यम नहीं है, बल्कि यह आपके जीवन के समय को खरीदने का साधन भी है। जब आपके पास आर्थिक स्वतंत्रता होती है तो आप अपनी शर्तों पर अपना जीवन जी सकते हैं। आप वो काम कर सकते हैं जिसे आप वास्तव में पसंद करते हैं, बिना इस डर के कि आपको किसी चीज के लिए समझौता करना पड़ेगा। इसलिए असली अमीरी का मतलब सिर्फ बैंक में बड़ी रकम नहीं है, बल्कि वो आजादी है जो पैसा आपको देता है। एक और महत्वपूर्ण संदेश जो मॉर्गन हाउजल इस किताब में देते हैं वह है औसत निवेशक की जीत। हाउजल बताते हैं कि निवेश के मामले में आपको कोई जीनियस बनने की जरूरत नहीं है। आप अगर समझदारी से और धैर्य के साथ साधारण निवेश भी करते हैं तो आप लंबे समय में बहुत अच्छा रिटर्न कमा सकते हैं। हाउजल ये भी कहते हैं कि जो लोग निवेश के मामलों में ज्यादा सोचते हैं या बार-बार बदलाव करते हैं, वे अक्सर ज्यादा नुकसान उठाते हैं। इसीलिए एक साधारण और समझदार निवेश योजना को अपनाना ही सही रास्ता है। वे यह भी मानते हैं कि आपकी अपनी संतुष्टि का स्तर जानना बहुत जरूरी है। हर किसी की आर्थिक स्थिति, जीवन शैली और प्राथमिकताएं अलग होती हैं। इसलिए यह समझना कि आपको खुद के लिए क्या चाहिए और कितने में आप खुश हैं, यह आपके आर्थिक जीवन का सबसे महत्वपूर्ण सवाल है। जब आप इस सवाल का जवाब ढूंढ लेते हैं तो आप न केवल अपने वित्तीय लक्ष्यों को प्राप्त कर पाते हैं, बल्कि जीवन के हर पहलू में संतुलन भी बना पाते हैं। अंत में हाउजल हमें याद दिलाते हैं कि आर्थिक सफलता का कोई एक ही तरीका नहीं है। यह बहुत हद तक इस बात पर निर्भर करता है कि आप खुद को, अपने लक्ष्यों को और अपनी प्राथमिकताओं को कितनी अच्छी तरह समझते हैं। कोई भी नियम या फॉर्मूला हर किसी के लिए काम नहीं करता। इसलिए अपने खुद के रास्ते को खोजें, अपने खुद के अनुभवों से सीखें और अपनी खुद की आर्थिक यात्रा का आनंद लें। तो the psychology of money हमें सिर्फ पैसे के बारे में नहीं, बल्कि जीवन के बारे में भी बहुत कुछ सिखाती है। यह हमें बताती है कि पैसा कैसे हमारे निर्णयों, हमारे रिश्तों और हमारे जीवन के हर पहलू को प्रभावित करता है। यह हमें सिखाती है कि आर्थिक सफलता न सिर्फ धन के रूप में होती है, बल्कि संतुष्टि, स्वतंत्रता और मन की शांति में भी होती है। दोस्तों, यह किताब एक ऐसी यात्रा है जो हमें अपने पैसे और जीवन को एक नए दृष्टिकोण से देखने का मौका देती है। यह हमें खुद से सवाल पूछने, खुद को समझने और अपने जीवन को अपने तरीके से जीने के लिए प्रेरित करती है। अब हम द साइकोलॉजी ऑफ मनी की यात्रा को और गहराई से समझते हैं। मॉर्गन हाउजल एक महत्वपूर्ण पहलू की ओर इशारा करते हैं, हमारी आर्थिक निर्णयों में स्वभाव का प्रभाव। हाउजल बताते हैं कि हमारे स्वभाव, हमारी आदतें और हमारे पूर्वजन्म के अनुभव हमारी वित्तीय समझ को गहराई से प्रभावित करते हैं। उदाहरण के लिए, यदि आप एक संवेदनशील व्यक्ति हैं और आपके परिवार में पैसे को लेकर संघर्ष रहा है, तो संभवतः आप पैसे को लेकर अधिक सतर्क और असुरक्षित महसूस करेंगे। दूसरी ओर, यदि आपके परिवार में पैसे के मामले में ज्यादा स्थिरता रही है, तो आपकी सोच अलग हो सकती है। हाउजल कहते हैं कि यह स्वभाव का प्रभाव ही हमें पैसे के प्रति अलग-अलग दृष्टिकोण देता है। इसीलिए हमें यह समझना चाहिए कि हमारी वित्तीय निर्णयों की जड़ें कहीं ना कहीं हमारे व्यक्तिगत स्वभाव में छिपी होती हैं। इसके बाद वे पैसे के प्रति हमारे सोच के पूर्वाग्रह पर बात करते हैं। हाउजल कहते हैं कि हम सभी के पास पैसे के बारे में कुछ पूर्वाग्रह होते हैं, जैसे कि हमें लगता है कि अधिक पैसा होने से हम अधिक खुश रहेंगे या कि निवेश की जटिलता ही सफलता की कुंजी है। लेकिन असल में ये पूर्वाग्रह अक्सर हमें गलत दिशा में ले जाते हैं। हाउजल की सलाह है कि हमें इन पूर्वाग्रहों को चुनौती देनी चाहिए और एक तर्कसंगत और समझदार दृष्टिकोण अपनाना चाहिए। उदाहरण के लिए, कई लोग सोचते हैं कि एक बड़ा घर या महंगी कार उन्हें समाज में एक खास स्थान दिला सकती है, लेकिन हाउजल बताते हैं कि असल में ये बाहरी चीजें अक्सर अस्थायी संतोष ही देती हैं। असली संतोष उस समय मिलता है जब आप खुद को और अपनी परिस्थितियों को सही से समझ पाते हैं और अपने निर्णय अपने खुद के सुख और संतोष के हिसाब से लेते हैं। फिर हाउजल वित्तीय समस्याओं से निपटने के तरीकों पर भी बात करते हैं। वे कहते हैं कि जब हमें आर्थिक समस्याओं का सामना करना पड़ता है तो सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि हम अपनी मानसिकता को बनाए रखें। तनाव और चिंता में हम अक्सर गलत फैसले लेते हैं जो स्थिति को और बिगाड़ सकते हैं। हाउजल का कहना है कि एक ठंडी और संतुलित मानसिकता हमें सही निर्णय लेने में मदद करती है और इससे हमें मुश्किल समय में भी बेहतर तरीके से निपटने में सहायता मिलती है। इसके साथ ही हाउजल लंबी अवधि के दृष्टिकोण की भी चर्चा करते हैं। वे बताते हैं कि आर्थिक सफलता का कोई शॉर्टकट नहीं होता। अगर आप अपने पैसे को एक दीर्घकालिक दृष्टिकोण से देखेंगे और धैर्य के साथ निवेश करेंगे तो आप लंबी अवधि में बेहतर परिणाम प्राप्त कर सकते हैं। हाउजल के अनुसार यह लंबे समय तक सही निवेश करने और वित्तीय अनुशासन बनाए रखने का परिणाम होता है, जो अंततः आपकी आर्थिक स्थिति को सशक्त बनाता है। फिर वे पैसे को लेकर हमारी सामाजिक अपेक्षाएं पर भी बात करते हैं। हाउजल बताते हैं कि समाज में पैसे को लेकर कई धारणा और अपेक्षाएं होती हैं, जैसे कि आपको अमीर दिखना चाहिए या समाज की मानक के अनुसार जीना चाहिए। लेकिन ये सामाजिक अपेक्षाएं अक्सर हमें वास्तविकता से दूर ले जाती हैं। हाउजल का कहना है कि हमें अपनी वित्तीय योजना और लक्ष्यों को समाज की अपेक्षाओं से परे रखकर अपने खुद के दृष्टिकोण से देखना चाहिए। इस किताब में हाउजल की एक और महत्वपूर्ण बात है वित्तीय स्वतंत्रता और व्यक्तिगत आत्मनिर्भरता। वे बताते हैं कि जब आप अपनी आर्थिक स्थिति को पूरी तरह से समझ लेते हैं और अपने खर्चों और निवेशों को सही दिशा में ले जाते हैं तो आप व्यक्तिगत आत्मनिर्भरता प्राप्त कर सकते हैं। इसका मतलब है कि आप अपने जीवन के फैसले खुद ले सकते हैं बिना किसी आर्थिक दबाव के। यह विचार इस बात को बल देता है कि आर्थिक स्वतंत्रता सिर्फ एक अमीर व्यक्ति बनने का नाम नहीं है, बल्कि यह एक मानसिकता है जिसमें आप अपने आर्थिक फैसलों को अपनी इच्छाओं और प्राथमिकताओं के अनुसार लेते हैं। तो दोस्तों, द साइकोलॉजी ऑफ मनी में हम इन सभी पहलुओं को एक-एक करके समझते जा रहे हैं। हाउजल की बातों से हमें यह सीखने को मिलता है कि पैसे का खेल केवल संख्या और गणित का नहीं है, बल्कि यह हमारी सोच, हमारी आदतों और हमारी सामाजिक अपेक्षाओं से भी गहराई से जुड़ा हुआ है। आइए हम इस यात्रा को और आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं कि हाउजल इस किताब में और कौन-कौन से अनमोल विचार साझा करते हैं जो हमें पैसे के खेल को और बेहतर समझने में मदद कर सकते हैं। अब जब हम द साइकोलॉजी ऑफ मनी के गहरे पहलुओं को समझ रहे हैं, मॉर्गन हाउजल एक और महत्वपूर्ण अवधारणा की ओर इशारा करते हैं, पैसे की भावना और हमारा व्यवहार। हाउजल बताते हैं कि पैसे की भावना अक्सर हमारे भावनात्मक और मनोवैज्ञानिक हालात से गहराई से जुड़ी होती है। हम जब पैसे को लेकर खुश होते हैं तो हमारी सोच सकारात्मक होती है और हम बेहतर निर्णय लेते हैं। लेकिन जब पैसे की कमी या तनाव का सामना करते हैं तो हम घबराहट और तनाव में आ सकते हैं, जिससे हमारे फैसले भी प्रभावित हो सकते हैं। हाउजल का कहना है कि पैसे की भावना को समझना और उसे नियंत्रित करना उतना ही महत्वपूर्ण है जितना कि आर्थिक योजना बनाना। वे उदाहरण के तौर पर गौरव और आत्मसमर्पण की बात करते हैं। हाउजल बताते हैं कि जब हम अपनी आर्थिक स्थिति में वृद्धि देखते हैं तो अक्सर हम अपनी सफलता को अपनी मेहनत और बुद्धिमत्ता के बल पर मानते हैं, लेकिन जब हमारी स्थिति खराब होती है तो हम बाहरी कारणों को दोष देते हैं। असल में वित्तीय स्थिति का मूल्यांकन एक संतुलित दृष्टिकोण से करना चाहिए, जिसमें आत्मविश्लेषण और खुद की समझ महत्वपूर्ण है। इसके साथ ही हाउजल पैसे के साथ खुशी की अवधारणा पर भी ध्यान केंद्रित करते हैं। वे कहते हैं कि पैसे खुशी का साधन हो सकता है, लेकिन खुशी का स्रोत नहीं। बहुत से लोग सोचते हैं कि अधिक पैसा होने से वे अधिक खुश रहेंगे, लेकिन हाउजल का कहना है कि असली खुशी उस संतोष और साधारण जीवन में होती है जहां पैसे की आवश्यकता कम होती है। हाउजल के अनुसार आर्थिक सफलता और खुशी का संबंध उस समय होता है जब आप अपनी इच्छाओं और जरूरतों को सही तरीके से समझ पाते हैं। अगर आप अपनी खुशियों को बाहरी चीजों पर आधारित नहीं रखते तो आप पैसे की कमी या अधिकता के बावजूद संतोष और खुशी पा सकते हैं। फिर वे लंबे समय तक निवेश और धैर्य की बात करते हैं। हाउजल का कहना है कि निवेश में सफल होने के लिए सबसे महत्वपूर्ण बात है धैर्य। वे उदाहरण के तौर पर बताते हैं कि जिन लोगों ने लंबे समय तक निवेश बनाए रखा उन्हें ही सबसे बेहतर रिटर्न मिला। इसका मतलब यह है कि हमें अपने निवेश को समय देने की आवश्यकता होती है और जल्दी लाभ के लिए मत भटकें। इसके साथ ही वे समय का महत्व पर भी ध्यान देते हैं। हाउजल बताते हैं कि समय एक ऐसा कारक है जो निवेश की सफलता को प्रभावित करता है। अगर आप अपने पैसे को सही समय पर सही जगह पर निवेश करते हैं तो आप लंबे समय में बेहतर परिणाम देख सकते हैं। आखिरकार हाउजल पैसे के प्रति उचित दृष्टिकोण की बात करते हैं। वे बताते हैं कि पैसे को लेकर एक उचित और संतुलित दृष्टिकोण रखना बेहद जरूरी है। इसका मतलब है कि आप पैसे को अपनी जिंदगी का केंद्र न बनाएं, बल्कि उसे एक साधन के रूप में देखें जो आपकी जिंदगी को बेहतर बनाने में मदद करता है। इस किताब में हाउजल के विचार और कहानियां हमें सिखाती हैं कि पैसे के प्रति एक समझदारी और संतुलित दृष्टिकोण अपनाना कितना महत्वपूर्ण है। यह हमें बताती है कि पैसे के खेल में असली जीत वही है जब हम पैसे को सही तरीके से समझते हैं और उसके साथ अपनी जिंदगी को संतुलित और खुशहाल बनाते हैं। तो दोस्तों, द साइकोलॉजी ऑफ मनी के इस अध्याय में हमें पैसे के कई महत्वपूर्ण पहलुओं को समझने का मौका मिल रहा है। हाउजल की बातें हमें हमारे वित्तीय व्यवहार को सुधारने और एक बेहतर आर्थिक भविष्य की ओर ले जाने में मदद करती हैं। जुड़े रहिए हमारे साथ, क्योंकि यह यात्रा अभी भी जारी है और बहुत कुछ सीखने को बाकी है। अब हम द साइकोलॉजी ऑफ मनी के और गहरे पहलुओं की ओर बढ़ते हैं। मॉर्गन हाउजल पैसे और आत्ममूल्यता के विषय पर चर्चा करते हैं। वे बताते हैं कि बहुत से लोग अपनी आत्ममूल्यता को पैसे के साथ जोड़ते हैं। मतलब वे सोचते हैं कि जितना अधिक पैसा होगा उतना ही वे महत्वपूर्ण और सफल महसूस करेंगे।
हाउजल का कहना है कि यह दृष्टिकोण गलत हो सकता है। पैसे आपकी सामाजिक स्थिति या आत्ममूल्यता को पूरी तरह से परिभाषित नहीं करते। आत्ममूल्यता अंदर से आती है और यह इस बात पर निर्भर करती है कि आप अपने आप को कैसे देखते हैं और अपनी क्षमताओं और सफलताओं को कैसे मानते हैं। उदाहरण के लिए, अगर आप अपनी मेहनत और संघर्ष पर गर्व महसूस करते हैं तो आप पैसे की कमी के बावजूद अपने आप को महत्वपूर्ण और सफल मान सकते हैं। इसके विपरीत, अगर आप केवल पैसे को ही सफलता का पैमाना मानते हैं तो आप कभी संतुष्ट नहीं होंगे, क्योंकि पैसे की मात्रा कभी भी स्थिर नहीं होती। हाउजल सामाजिक तुलना के प्रभाव को भी उजागर करते हैं। वे बताते हैं कि जब लोग दूसरों से अपनी तुलना करते हैं तो वे अक्सर अपनी वित्तीय स्थिति से असंतुष्ट रहते हैं। अगर आपके दोस्त के पास एक नई कार है तो आप भी चाहेंगे कि आपके पास भी वैसी ही कार हो। यह सामाजिक तुलना हमें निरंतर असंतोष का अनुभव कराती है और हमें अपने स्वयं के वित्तीय लक्ष्यों को नजरअंदाज करने के लिए प्रेरित करती है। इसके साथ ही हाउजल पैसे की फिजूल खर्ची पर भी बात करते हैं। वे बताते हैं कि अक्सर लोग दिखावा करने के लिए पैसे खर्च करते हैं, जैसे महंगे ब्रांड्स या शानदार पार्टियों पर खर्च करना। यह फिजूल खर्ची असल में आपके दीर्घकालिक वित्तीय लक्ष्यों को प्रभावित कर सकती है। हाउजल का कहना है कि पैसा खर्च करने से पहले हमें यह सोचना चाहिए कि क्या यह खर्च हमारी वास्तविक जरूरतों और लक्ष्यों के अनुसार है या सिर्फ सामाजिक दिखावा है। फिर वे पैसे की योजना और उद्देश्य की महत्वता पर जोर देते हैं। हाउजल बताते हैं कि एक ठोस वित्तीय योजना बनाना और उसे सही दिशा में लागू करना बहुत महत्वपूर्ण है। जब आपके पास स्पष्ट वित्तीय उद्देश्य होते हैं, जैसे घर खरीदना, बच्चों की शिक्षा या रिटायरमेंट के लिए पैसे बचाना, तो आप अपने खर्चों और निवेशों को इन उद्देश्यों के अनुसार व्यवस्थित कर सकते हैं। इसके साथ ही हाउजल आर्थिक अनुशासन की बात करते हैं। वे कहते हैं कि पैसे को सही दिशा में प्रबंधित करने के लिए अनुशासन की आवश्यकता होती है। इसका मतलब है कि आपको अपने बजट को बनाए रखना, नियमित रूप से बचत करना और अनावश्यक खर्चों से बचना होगा। अनुशासन आपको लंबे समय में बेहतर वित्तीय स्थिति प्राप्त करने में मदद करता है। हाउजल स्मार्ट निवेश के बारे में भी बात करते हैं। वे बताते हैं कि स्मार्ट निवेश का मतलब यह नहीं है कि आप हमेशा उच्च रिटर्न की तलाश करें, बल्कि यह है कि आप अपने निवेश को समझदारी और धैर्य के साथ करें। सही समय पर सही निवेश करना और दीर्घकालिक दृष्टिकोण अपनाना ही स्मार्ट निवेश का हिस्सा है। अंत में हाउजल पैसे और जीवन की संतुलन की बात करते हैं। वे कहते हैं कि पैसे का महत्व है, लेकिन यह जीवन का अंत नहीं है। पैसे की सही मात्रा और सही दिशा में निवेश करने से आप अपने जीवन को अधिक संतुलित और खुशहाल बना सकते हैं। यह संतुलन आपको पैसे की मात्रा से अधिक महत्वपूर्ण है। यह आपकी खुशियों, अनुभवों और जीवन के आनंद पर निर्भर करता है।
इस प्रकार the psychology on of money में हाउजल की बातें हमें पैसे के प्रति एक नया दृष्टिकोण देती हैं। वे हमें सिखाते हैं कि पैसे का खेल केवल गणित और योजना का नहीं है, बल्कि यह हमारी सोच, हमारी आदतों और हमारे जीवन के उद्देश्य से भी जुड़ा हुआ है। आइए इस सफर को जारी रखते हैं और देखते हैं कि हाउजल इस किताब में और कौन-कौन से महत्वपूर्ण विचार साझा करते हैं जो हमें पैसे और जीवन को समझने में और मदद कर सकते हैं। अब द साइकोलॉजी ऑफ मनी के अगले पहलू पर ध्यान देते हैं, जो है पैसे का संघर्ष और मानसिकता। हाउजल का कहना है कि पैसे के साथ संघर्ष करना एक सामान्य बात है और यह किसी के साथ भी हो सकता है। यह संघर्ष हमें सिखाता है कि पैसे केवल एक साधन है, न कि जीवन का उद्देश्य। जब हम पैसे के संघर्ष में होते हैं तो हमें कई बार लगता है कि हमारी समस्याएं कभी समाप्त नहीं होंगी। हाउजल बताते हैं कि इस संघर्ष को समझना और इससे सीखना जरूरी है। पैसे की कमी या समस्याएं जीवन का हिस्सा हैं और ये हमें धैर्य, समझदारी और लचीलापन सिखाती हैं। हाउजल संघर्ष से उबरने के तरीके पर भी चर्चा करते हैं। वे बताते हैं कि पैसे के संघर्ष से उबरने के लिए सबसे महत्वपूर्ण बात है कि आप एक ठोस योजना बनाएं और उस पर अमल करें। यह योजना आपको आपकी वित्तीय समस्याओं का समाधान खोजने में मदद करेगी और आपके आत्मविश्वास को भी बढ़ाएगी। इसके अलावा संघर्ष से उबरने के लिए मानसिकता को सकारात्मक रखना भी जरूरी है। अब हम सामाजिक मानकों और पैसे की बात पर ध्यान देते हैं। हाउजल बताते हैं कि समाज में पैसे को लेकर बहुत सारी अपेक्षाएं होती हैं, जैसे कि आपको अमीर दिखना चाहिए या उच्च जीवन शैली अपनानी चाहिए। लेकिन असल में ये सामाजिक मानक आपके वित्तीय लक्ष्यों और खुशियों को प्रभावित कर सकते हैं। हाउजल का कहना है कि आपको समाज की अपेक्षाओं से बाहर जाकर अपनी खुद की प्राथमिकताओं और लक्ष्यों को समझना चाहिए। जब आप अपने वित्तीय लक्ष्यों को समाज के मानकों से अलग रखते हैं तो आप एक संतुलित और खुशहाल जीवन जी सकते हैं। इसके साथ ही हाउजल पैसे का प्राथमिक उद्देश्य भी बताते हैं। वे कहते हैं कि पैसे का मुख्य उद्देश्य आपको स्वतंत्रता और सुरक्षा देना है, न कि केवल भौतिक वस्तुएं प्राप्त करना। जब आप पैसे को स्वतंत्रता और सुरक्षा के रूप में देखते हैं तो आप अपनी आर्थिक स्थिति को सही दिशा में ले जा सकते हैं। अब पैसे और मानसिक स्वास्थ्य के विषय पर आते हैं। हाउजल बताते हैं कि पैसे का मानसिक स्वास्थ्य पर गहरा असर होता है। जब आप आर्थिक समस्याओं का सामना करते हैं तो यह आपके मानसिक स्वास्थ्य को प्रभावित कर सकता है। इसलिए पैसे की समस्या से निपटने के लिए एक स्वस्थ मानसिकता बनाए रखना जरूरी है। हाउजल का कहना है कि पैसे की समस्याओं को हल करने के लिए आपको एक ठोस योजना, आत्मविश्वास और मानसिक ताकत की आवश्यकता होती है। जब आप इन सभी चीजों को सही तरीके से अपनाते हैं तो आप पैसे की समस्याओं से निपटने में सक्षम हो सकते हैं। इसके साथ ही हाउजल पैसे के प्रति सही दृष्टिकोण की बात करते हैं। वे बताते हैं कि पैसे के प्रति सही दृष्टिकोण अपनाने से आप अपने वित्तीय लक्ष्यों को सही दिशा में ले जा सकते हैं। सही दृष्टिकोण से मतलब है कि आप पैसे को केवल भौतिक वस्तुओं के रूप में न देखें, बल्कि इसे स्वतंत्रता, सुरक्षा और आत्मसमर्पण के रूप में देखें। द साइकोलॉजी ऑफ मनी में हाउजल के विचार हमें पैसे के प्रति एक नया दृष्टिकोण प्रदान करते हैं। वे हमें सिखाते हैं कि पैसे का खेल केवल गणित और योजना का नहीं है, बल्कि यह हमारी सोच, हमारी आदतों और हमारे जीवन के उद्देश्य से भी जुड़ा हुआ है। आइए हम इस यात्रा को और आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं कि हाउजल इस किताब में और कौन-कौन से महत्वपूर्ण विचार साझा करते हैं जो हमें पैसे और जीवन को समझने में और मदद कर सकते हैं। अब हम द साइकोलॉजी ऑफ मनी के अगले महत्वपूर्ण पहलू की ओर बढ़ते हैं, जो है पैसे और जीवन की प्राथमिकताएं। मॉर्गन हाउजल इस पर जोर देते हैं कि पैसे का सही उपयोग आपकी जीवन की प्राथमिकताओं को पूरा करने में मदद कर सकता है। हाउजल का कहना है कि जब आप अपनी वित्तीय स्थिति को समझदारी से प्रबंधित करते हैं तो आप अपनी प्राथमिकताओं के अनुसार निर्णय ले सकते हैं। उदाहरण के लिए, अगर आपकी प्राथमिकता यात्रा करना है तो आप अपने बजट को इस तरह से प्रबंधित कर सकते हैं कि आप अपनी पसंदीदा जगहों पर जा सकें बिना आर्थिक चिंता के। वे बताते हैं कि कई लोग पैसे को केवल एक साधन मानते हैं और अपनी प्राथमिकताओं को पैसे की दृष्टि से सीमित कर देते हैं। हाउजल का कहना है कि यह गलत है। पैसे का सही उपयोग आपकी जीवन की प्राथमिकताओं और सपनों को पूरा करने में मदद कर सकता है। इसके साथ ही हाउजल आर्थिक स्वतंत्रता के महत्व पर भी चर्चा करते हैं। वे बताते हैं कि आर्थिक स्वतंत्रता का मतलब सिर्फ पैसे की अधिकता नहीं है, बल्कि इसका मतलब है कि आप अपनी जीवन की प्राथमिकताओं को अपने अनुसार तय कर सकते हैं। जब आपके पास पर्याप्त पैसे होते हैं तो आप अपने जीवन के निर्णय खुद ले सकते हैं बिना किसी आर्थिक दबाव के। हाउजल पैसे के साथ संतोष पर भी बात करते हैं। वे बताते हैं कि पैसे का कोई भी मात्रा आपको असली संतोष नहीं दे सकती, बल्कि संतोष उस समय आता है जब आप अपनी प्राथमिकताओं और जीवन के उद्देश्य को समझ पाते हैं। हाउजल का कहना है कि आपको पैसे के साथ संतोष और खुशी पाने के लिए अपनी प्राथमिकताओं को समझना होगा और उन्हें अपने वित्तीय निर्णयों में शामिल करना होगा। वे फाइनेंशियल प्लानिंग पर भी जोर देते हैं। हाउजल बताते हैं कि एक ठोस वित्तीय योजना बनाना और उसे सही दिशा में लागू करना बहुत महत्वपूर्ण है। जब आपके पास स्पष्ट वित्तीय उद्देश्य होते हैं तो आप अपने खर्चों और निवेशों को इन उद्देश्यों के अनुसार व्यवस्थित कर सकते हैं। इसके साथ ही हाउजल लंबी अवधि के दृष्टिकोण की बात करते हैं। वे कहते हैं कि पैसे की योजना और निवेश में सफलता के लिए दीर्घकालिक दृष्टिकोण अपनाना आवश्यक है। अगर आप अपने निवेश को समय देते हैं और धैर्य रखते हैं तो आप लंबी अवधि में बेहतर परिणाम देख सकते हैं। हाउजल पैसे के प्रति आत्मधारणा पर भी ध्यान देते हैं। वे बताते हैं कि पैसे के प्रति आपकी आत्मधारणा आपके वित्तीय व्यवहार को प्रभावित करती है। अगर आप पैसे को सिर्फ एक साधन मानते हैं तो आप उसे सही तरीके से प्रबंधित कर सकते हैं, लेकिन अगर आप पैसे को अपनी आत्ममूल्यता के साथ जोड़ते हैं तो यह आपके वित्तीय निर्णयों को प्रभावित कर सकता है। अब हाउजल पैसे और समय के संबंध पर चर्चा करते हैं। वे बताते हैं कि पैसे और समय का संबंध भी महत्वपूर्ण है। जब आप अपने पैसे को सही दिशा में निवेश करते हैं और समय का सही उपयोग करते हैं तो आप अपने वित्तीय लक्ष्यों को प्राप्त कर सकते हैं। हाउजल का कहना है कि पैसे का सही उपयोग और समय का प्रबंधन मिलकर आपके वित्तीय लक्ष्यों को पूरा करने में मदद कर सकते हैं। जब आप इन दोनों को संतुलित तरीके से प्रबंधित करते हैं तो आप एक खुशहाल और संतुलित जीवन जी सकते हैं। इस प्रकार द साइकोलॉजी ऑफ मनी में हाउजल के विचार हमें पैसे के प्रति एक नया दृष्टिकोण प्रदान करते हैं। वे हमें सिखाते हैं कि पैसे का खेल केवल गणित और योजना का नहीं है, बल्कि यह हमारी सोच, हमारी प्राथमिकताओं और हमारे जीवन के उद्देश्य से भी जुड़ा हुआ है। आइए इस यात्रा को आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं कि हाउजल इस किताब में और कौन-कौन से महत्वपूर्ण विचार साझा करते हैं जो हमें पैसे और जीवन को समझने में और मदद कर सकते हैं। अब हम द साइकोलॉजी ऑफ मनी के अगले महत्वपूर्ण पहलू पर ध्यान देते हैं, जो है पैसे का परिप्रेक्ष्य और जीवन के अनुभव। मॉर्गन हाउजल इस बात पर जोर देते हैं कि पैसे का मूल्य केवल आर्थिक संजीवनी में नहीं, बल्कि आपके जीवन के अनुभवों और परिप्रेक्ष्य में भी होता है। हाउजल का कहना है कि पैसे का सही उपयोग आपके जीवन के अनुभवों को समृद्ध बना सकता है। जब आप अपने पैसे को ऐसे तरीके से खर्च करते हैं जो आपके जीवन के अनुभवों को बेहतर बनाता है, तो आप वास्तविक खुशी और संतोष प्राप्त कर सकते हैं। उदाहरण के लिए, परिवार के साथ छुट्टियां बिताना, दोस्ताना गेट टुगेदर करना या खुद को किसी नई गतिविधि में शामिल करना, ये सभी अनुभव पैसे के साथ मिलकर आपके जीवन को और भी अधिक समृद्ध और खुशहाल बना सकते हैं। वे पैसे और अनुभवों की संतुलन की बात करते हैं। हाउजल बताते हैं कि पैसे और अनुभवों के बीच सही संतुलन बनाए रखना आवश्यक है। पैसे केवल भौतिक वस्तुएं खरीदने का साधन नहीं होते, बल्कि वे आपको ऐसे अनुभव प्रदान कर सकते हैं जो आपके जीवन को मूल्यवान बनाते हैं। इसके साथ ही हाउजल लाइफस्टाइल और पैसे के संबंध को भी उजागर करते हैं। वे बताते हैं कि बहुत से लोग पैसे को अपने लाइफस्टाइल को बढ़ाने के लिए उपयोग करते हैं, जैसे महंगे ब्रांड्स या शानदार पार्टियां। हालांकि हाउजल का कहना है कि असली संतोष उस लाइफस्टाइल में होता है जो आपकी वास्तविक प्राथमिकताओं और खुशियों से मेल खाता है। हाउजल पैसे का निवेश और व्यक्तिगत विकास पर भी चर्चा करते हैं। वे बताते हैं कि पैसे का निवेश केवल वित्तीय संपत्ति बढ़ाने के लिए नहीं, बल्कि व्यक्तिगत विकास और शिक्षा में भी किया जा सकता है। जब आप अपने पैसे को शिक्षा, प्रशिक्षण और व्यक्तिगत विकास में निवेश करते हैं, तो आप अपनी क्षमताओं को बढ़ा सकते हैं और एक सफल जीवन की ओर बढ़ सकते हैं। पैसे की शक्ति और जिम्मेदारी पर भी हाउजल का ध्यान जाता है। वे बताते हैं कि पैसे की शक्ति केवल व्यक्तिगत लाभ के लिए नहीं, बल्कि समाज के लाभ के लिए भी हो सकती है। जब आप अपनी आर्थिक स्थिति को जिम्मेदारी से प्रबंधित करते हैं और समाज में सकारात्मक योगदान करते हैं, तो आप पैसे की शक्ति का सही उपयोग कर सकते हैं। हाउजल वित्तीय शिक्षा और ज्ञान के महत्व पर भी बात करते हैं। वे कहते हैं कि पैसे को समझने और प्रबंधित करने के लिए वित्तीय शिक्षा और ज्ञान होना बेहद जरूरी है। जब आप पैसे के बारे में सही जानकारी और समझ रखते हैं, तो आप अपने वित्तीय फैसलों को बेहतर तरीके से ले सकते हैं और आर्थिक सफलता प्राप्त कर सकते हैं। अब हाउजल पैसे और मानसिक स्वास्थ्य पर भी चर्चा करते हैं। वे बताते हैं कि पैसे का मानसिक स्वास्थ्य पर गहरा असर होता है। जब आप अपनी आर्थिक समस्याओं का सामना करते हैं तो यह आपके मानसिक स्वास्थ्य को प्रभावित कर सकता है। हाउजल का कहना है कि पैसे की समस्याओं से निपटने के लिए मानसिकता को सकारात्मक रखना महत्वपूर्ण है। The psychology of money में हाउजल की बातें हमें पैसे के प्रति एक नया दृष्टिकोण देती हैं। वे हमें सिखाते हैं कि पैसे का खेल केवल गणित और योजना का नहीं है, बल्कि यह हमारे जीवन के अनुभवों, प्राथमिकताओं और मानसिकता से भी जुड़ा हुआ है। तो दोस्तों, इस किताब में हाउजल के विचार हमें पैसे के गहरे और महत्वपूर्ण पहलुओं को समझने में मदद करते हैं। जुड़े रहिए हमारे साथ, क्योंकि यह यात्रा अभी भी जारी है और बहुत कुछ सीखने को बाकी है। अब हम the psychology of money के अगले महत्वपूर्ण पहलू की ओर बढ़ते हैं, जो है पैसे की स्वीकृति और मानसिकता। मॉर्गन हाउजल इस बात पर जोर देते हैं कि पैसे के प्रति हमारी मानसिकता और स्वीकृति बहुत महत्वपूर्ण होती है। हाउजल बताते हैं कि पैसे की स्वीकृति का मतलब केवल पैसे को स्वीकार करना नहीं है, बल्कि इसका मतलब है कि पैसे को एक साधन के रूप में समझना और उसे अपने जीवन के उद्देश्य के अनुसार उपयोग करना। जब हम पैसे को सही दृष्टिकोण से देखते हैं और उसे सही तरीके से प्रबंधित करते हैं, तो हम अपने वित्तीय लक्ष्यों को आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। वे आत्मसमर्पण और वित्तीय स्वतंत्रता पर भी चर्चा करते हैं। हाउजल का कहना है कि आत्मसमर्पण से मतलब है कि आप पैसे के साथ एक स्वस्थ और जिम्मेदार संबंध बनाएं। जब आप पैसे को एक साधन के रूप में देखते हैं और उसकी शक्ति को समझते हैं, तो आप अपने जीवन में वित्तीय स्वतंत्रता प्राप्त कर सकते हैं। इसके साथ ही हाउजल पैसे की सामाजिक स्वीकृति की बात भी करते हैं। वे बताते हैं कि समाज में पैसे को लेकर बहुत सारी अपेक्षाएं और मानक होते हैं जो हमारे वित्तीय निर्णयों को प्रभावित कर सकते हैं। हाउजल का कहना है कि हमें समाज की अपेक्षाओं से बाहर जाकर अपनी खुद की प्राथमिकताओं और लक्ष्यों को समझना चाहिए। पैसे और भविष्य की योजना पर भी हाउजल का ध्यान जाता है। वे बताते हैं कि पैसे का सही उपयोग करने के लिए भविष्य की योजना बनाना आवश्यक है। जब आप अपने भविष्य के लिए एक ठोस योजना बनाते हैं और उसे सही दिशा में लागू करते हैं, तो आप अपने वित्तीय लक्ष्यों को प्राप्त कर सकते हैं और एक सुरक्षित भविष्य सुनिश्चित कर सकते हैं। हाउजल पैसे का सही प्रबंधन और व्यक्तिगत मूल्य पर भी चर्चा करते हैं। वे कहते हैं कि पैसे का प्रबंधन केवल एक वित्तीय प्रक्रिया नहीं है, बल्कि यह आपके व्यक्तिगत मूल्यों और जीवन की प्राथमिकताओं से भी जुड़ा हुआ है। जब आप पैसे को अपने व्यक्तिगत मूल्यों के अनुसार प्रबंधित करते हैं, तो आप एक संतुलित और खुशहाल जीवन जी सकते हैं। इसके साथ ही हाउजल वित्तीय आदतें और मानसिकता के संबंध पर भी बात करते हैं। वे बताते हैं कि वित्तीय आदतें हमारी मानसिकता को प्रभावित करती हैं और इसके विपरीत भी। अगर आप अपनी वित्तीय आदतों को सकारात्मक दिशा में बदलते हैं, तो आप अपनी मानसिकता को भी बेहतर बना सकते हैं। पैसे और जीवन के उद्देश्य पर भी चर्चा करते हैं।
वे बताते हैं कि पैसे का वास्तविक उद्देश्य केवल भौतिक वस्तुओं को प्राप्त करना नहीं है, बल्कि यह आपके जीवन के उद्देश्य को पूरा करने में मदद कर सकता है। जब आप पैसे को अपने जीवन के उद्देश्य के अनुसार उपयोग करते हैं तो आप एक अधिक संतुलित और उद्देश्यपूर्ण जीवन जी सकते हैं। द साइकोलॉजी ऑफ मनी में हाउजल की बातें हमें पैसे के प्रति एक नया दृष्टिकोण प्रदान करती हैं। वे हमें सिखाते हैं कि पैसे का खेल केवल गणित और योजना का नहीं है, बल्कि यह हमारी मानसिकता, स्वीकृति और जीवन के उद्देश्य से भी जुड़ा हुआ है। आइए इस यात्रा को जारी रखें और देखते हैं कि हाउजल इस किताब में और कौन-कौन से महत्वपूर्ण विचार साझा करते हैं जो हमें पैसे और जीवन को समझने में और मदद कर सकते हैं। जुड़े रहिए हमारे साथ, क्योंकि हमें अभी भी बहुत कुछ सीखना बाकी है। अब हम द साइकोलॉजी ऑफ मनी के अगले महत्वपूर्ण पहलू की ओर बढ़ते हैं, जो है पैसे और असुरक्षा। मॉर्गन हाउजल इस बिंदु पर जोर देते हैं कि पैसे का असुरक्षा से गहरा संबंध होता है और यह हमारे जीवन के कई पहलुओं को प्रभावित करता है। हाउजल बताते हैं कि असुरक्षा का एहसास हमें आर्थिक स्थिति को लेकर एक स्थिरता और सुरक्षा की आवश्यकता महसूस कराता है। जब हम आर्थिक असुरक्षा का सामना करते हैं तो हम हमेशा यह सोचते हैं कि क्या हमारी स्थिति बेहतर हो सकती है या क्या हमें और अधिक पैसे की आवश्यकता है। यह असुरक्षा हमारे वित्तीय फैसलों को प्रभावित कर सकती है और हमें एक स्थिर जीवन जीने में मुश्किलें पेश कर सकती है। वे आर्थिक स्थिरता और मानसिक शांति पर भी चर्चा करते हैं। हाउजल का कहना है कि आर्थिक स्थिरता केवल पैसे की अधिकता से नहीं मिलती, बल्कि यह आपकी मानसिक शांति और संतोष से भी जुड़ी होती है। जब आप अपनी आर्थिक स्थिति को समझदारी से प्रबंधित करते हैं और एक स्थिरता प्राप्त करते हैं, तो आप मानसिक शांति और संतोष प्राप्त कर सकते हैं। इसके साथ ही हाउजल पैसे की तुलना और सामाजिक दबाव की बात भी करते हैं। वे बताते हैं कि समाज में पैसे की तुलना और सामाजिक दबाव हमें अधिक पैसे कमाने और दिखावा करने के लिए प्रेरित कर सकते हैं। हाउजल का कहना है कि इन दबावों को समझना और उन्हें सही दृष्टिकोण से देखना महत्वपूर्ण है, ताकि आप अपनी वित्तीय स्थिति को समाज के मानकों से नहीं बल्कि अपनी खुद की प्राथमिकताओं से माप सकें। पैसे और खुशी के संबंध पर भी हाउजल का ध्यान जाता है। वे बताते हैं कि पैसे का खुशी के साथ सीधा संबंध नहीं होता। पैसे कुछ हद तक खुशी प्रदान कर सकते हैं, लेकिन असली खुशी आपके जीवन की प्राथमिकताओं, संबंधों और आत्मसंतोष से आती है। हाउजल का कहना है कि आपको पैसे को खुशी का साधन मानने के बजाय इसे जीवन की प्राथमिकताओं को पूरा करने के एक साधन के रूप में देखना चाहिए। हाउजल पैसे की मानसिकता और व्यक्तिगत विकास पर भी बात करते हैं। वे बताते हैं कि पैसे की मानसिकता और उसके प्रति आपका दृष्टिकोण आपके व्यक्तिगत विकास को प्रभावित कर सकते हैं। जब आप पैसे को एक सकारात्मक दृष्टिकोण से देखते हैं और उसे अपने विकास के लिए उपयोग करते हैं, तो आप एक सफल और संतुलित जीवन जी सकते हैं। अब हाउजल पैसे की दीर्घकालिक योजना पर भी ध्यान देते हैं। वे बताते हैं कि पैसे की दीर्घकालिक योजना बनाना और उसे सही दिशा में लागू करना बहुत महत्वपूर्ण है। जब आप दीर्घकालिक दृष्टिकोण अपनाते हैं और अपनी योजना को समय के साथ लागू करते हैं तो आप अपने वित्तीय लक्ष्यों को बेहतर तरीके से प्राप्त कर सकते हैं। इसके साथ ही हाउजल पैसे और व्यक्तिगत खुशियों के संबंध पर भी चर्चा करते हैं। वे कहते हैं कि पैसे का सही उपयोग आपकी व्यक्तिगत खुशियों को बढ़ा सकता है। जब आप पैसे को अपनी खुशियों और प्राथमिकताओं के अनुसार खर्च करते हैं तो आप एक संतुलित और खुशहाल जीवन जी सकते हैं। द साइकोलॉजी ऑफ मनी में हाउजल के विचार हमें पैसे के प्रति एक नया दृष्टिकोण प्रदान करते हैं। वे हमें सिखाते हैं कि पैसे का खेल केवल गणित और योजना का नहीं है, बल्कि यह हमारी मानसिकता, असुरक्षा और व्यक्तिगत खुशियों से भी जुड़ा हुआ है। जुड़े रहिए हमारे साथ, क्योंकि इस यात्रा में हम और भी महत्वपूर्ण विचारों और सीखने के अनुभवों की खोज में हैं। हम आगे भी इस किताब के अन्य पहलुओं को समझने की कोशिश करेंगे जो हमें पैसे और जीवन को और बेहतर समझने में मदद करेंगे। अब हम द साइकोलॉजी ऑफ मनी के एक और महत्वपूर्ण पहलू की ओर बढ़ते हैं, जो है पैसे और आत्म प्रेरणा। मॉर्गन हाउजल बताते हैं कि पैसे का हमारे आत्म प्रेरणा पर भी गहरा असर होता है। हाउजल का कहना है कि पैसे का सही उपयोग आपकी आत्म प्रेरणा को बढ़ा सकता है। जब आप पैसे को सही दिशा में निवेश करते हैं तो यह आपको अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए प्रेरित कर सकता है। उदाहरण के लिए, अगर आप पैसे को अपनी शिक्षा या व्यक्तिगत विकास में निवेश करते हैं तो यह आपको बेहतर अवसर और प्रेरणा प्रदान कर सकता है। वे पैसे और आत्ममूल्यता पर भी चर्चा करते हैं। हाउजल बताते हैं कि पैसे की तुलना में आत्ममूल्यता अधिक महत्वपूर्ण होती है। बहुत से लोग पैसे को अपनी आत्ममूल्यता से जोड़ते हैं, लेकिन हाउजल का कहना है कि असली आत्ममूल्यता आपके आंतरिक गुणों और क्षमताओं से आती है, न कि केवल पैसे से। इसके साथ ही हाउजल पैसे और जीवन के उद्देश्य पर भी बात करते हैं। वे बताते हैं कि पैसे का सही उपयोग आपके जीवन के उद्देश्य को पूरा करने में मदद कर सकता है। जब आप पैसे को अपने जीवन के उद्देश्य और लक्ष्यों के अनुसार उपयोग करते हैं तो आप एक संतुलित और उद्देश्यपूर्ण जीवन जी सकते हैं। हाउजल आर्थिक स्वतंत्रता और आत्मनिर्णय पर भी जोर देते हैं। वे कहते हैं कि आर्थिक स्वतंत्रता का मतलब केवल पैसे की अधिकता नहीं है, बल्कि इसका मतलब है कि आप अपनी जीवन की प्राथमिकताओं और निर्णयों को स्वतंत्रता से ले सकते हैं। जब आप आर्थिक स्वतंत्रता प्राप्त करते हैं तो आप अपने जीवन के निर्णय खुद ले सकते हैं, बिना किसी आर्थिक दबाव के। अब हाउजल पैसे और सामाजिक प्रभाव के संबंध पर चर्चा करते हैं। वे बताते हैं कि पैसे का सामाजिक प्रभाव भी महत्वपूर्ण होता है। जब आप अपनी आर्थिक स्थिति को समझदारी से प्रबंधित करते हैं और समाज में सकारात्मक योगदान करते हैं तो आप पैसे का सामाजिक प्रभाव बढ़ा सकते हैं। इसके साथ ही हाउजल पैसे और मानसिकता पर भी बात करते हैं। वे कहते हैं कि पैसे की मानसिकता आपके वित्तीय फैसलों और जीवन के दृष्टिकोण को प्रभावित करती है। जब आप पैसे को एक सकारात्मक और प्रबंधनीय दृष्टिकोण से देखते हैं तो आप अपने वित्तीय लक्ष्यों को बेहतर तरीके से प्राप्त कर सकते हैं। हाउजल पैसे का संतुलित उपयोग पर भी चर्चा करते हैं। वे बताते हैं कि पैसे का संतुलित उपयोग आपके जीवन के कई पहलुओं को प्रभावित करता है। जब आप पैसे को सही दिशा में और संतुलित तरीके से उपयोग करते हैं तो आप एक खुशहाल और संतुलित जीवन जी सकते हैं। The psychology of money में हाउजल के विचार हमें पैसे के प्रति एक नया दृष्टिकोण प्रदान करते हैं। वे हमें सिखाते हैं कि पैसे का खेल केवल गणित और योजना का नहीं है, बल्कि यह हमारी आत्म प्रेरणा, आत्ममूल्यता और जीवन के उद्देश्य से भी जुड़ा हुआ है। जुड़े रहिए हमारे साथ, क्योंकि हम इस यात्रा में आगे भी पैसे और जीवन के अन्य महत्वपूर्ण पहलुओं को समझने की कोशिश करेंगे। इस किताब में हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है और हम इस ज्ञान को अपने जीवन में लागू करने का प्रयास करेंगे। अब हम the psychology on of money के अगले महत्वपूर्ण पहलू की ओर बढ़ते हैं, जो है पैसे और जोखिम। मॉर्गन हाउजल इस पर विचार करते हैं कि पैसे के साथ जोखिम का गहरा संबंध होता है और यह हमारे वित्तीय निर्णयों को कैसे प्रभावित करता है। हाउजल बताते हैं कि पैसे के साथ जोखिम लेना आवश्यक होता है, लेकिन यह जोखिम समझदारी से लिया जाना चाहिए। वे कहते हैं कि जब आप निवेश करते हैं या वित्तीय निर्णय लेते हैं तो आपको अपने जोखिम को समझना और उसकी संभावना को विश्लेषण करना चाहिए। सही तरीके से लिया गया जोखिम आपको बेहतर परिणाम दे सकता है, जबकि अव्यवस्थित या अत्यधिक जोखिम आपकी वित्तीय स्थिति को नुकसान पहुंचा सकता है। वे पैसे और असफलता के संबंध पर भी बात करते हैं। हाउजल का कहना है कि पैसे के साथ असफलता का सामना करना भी एक सामान्य प्रक्रिया है। असफलता से सीखना और उसे एक अनुभव के रूप में स्वीकार करना महत्वपूर्ण है। जब आप असफलताओं को एक सीखने के अवसर के रूप में देखते हैं तो आप भविष्य में बेहतर निर्णय ले सकते हैं और अपनी वित्तीय स्थिति को सुधार सकते हैं। हाउजल पैसे और दीर्घकालिक दृष्टिकोण पर भी चर्चा करते हैं। वे बताते हैं कि पैसे का सही प्रबंधन दीर्घकालिक दृष्टिकोण की आवश्यकता होती है। आपको अपनी वित्तीय योजनाओं को समय के साथ लागू करना और दीर्घकालिक दृष्टिकोण अपनाना चाहिए। इससे आप अपने वित्तीय लक्ष्यों को बेहतर तरीके से प्राप्त कर सकते हैं और एक स्थिर वित्तीय स्थिति सुनिश्चित कर सकते हैं। इसके साथ ही हाउजल पैसे और मानसिक तनाव पर भी ध्यान देते हैं। वे बताते हैं कि पैसे की समस्याएं मानसिक तनाव और चिंता का कारण बन सकती हैं। जब आप अपनी वित्तीय स्थिति को समझदारी से प्रबंधित करते हैं और एक स्पष्ट योजना बनाते हैं तो आप मानसिक तनाव को कम कर सकते हैं और एक संतुलित जीवन जी सकते हैं। हाउजल पैसे और आत्मसंयम की बात भी करते हैं। वे बताते हैं कि आत्मसंयम पैसे के सही प्रबंधन में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। जब आप अपने खर्चों और निवेशों पर आत्मसंयम बनाए रखते हैं तो आप अपनी वित्तीय स्थिति को बेहतर तरीके से प्रबंधित कर सकते हैं और दीर्घकालिक सफलता प्राप्त कर सकते हैं। पैसे और आपसी संबंध पर भी हाउजल का ध्यान जाता है। वे बताते हैं कि पैसे के कारण आपसी संबंध भी प्रभावित हो सकते हैं। यह महत्वपूर्ण है कि आप पैसे के साथ संबंधों को समझदारी से प्रबंधित करें और पैसे के दबाव को संबंधों पर हावी न होने दें। सही तरीके से पैसे का प्रबंधन करने से आप अपने संबंधों को भी मजबूत बना सकते हैं। अब हाउजल पैसे और निर्णय लेने की प्रक्रिया पर भी बात करते हैं। वे बताते हैं कि पैसे के साथ निर्णय लेने की प्रक्रिया में समझदारी और विश्लेषण महत्वपूर्ण होते हैं। जब आप अपने वित्तीय निर्णयों को पूरी जानकारी और समझ के साथ लेते हैं तो आप बेहतर परिणाम प्राप्त कर सकते हैं और अपनी वित्तीय स्थिति को सुधार सकते हैं।
दागोर ता का ब्या मेरी
साइकोलॉजी ऑफ मनी में हाउजल के विचार हमें पैसे के प्रति एक नई दृष्टिकोण प्रदान करते हैं। वे हमें सिखाते हैं कि पैसे का प्रबंधन केवल गणित और योजना का नहीं है, बल्कि यह जोखिम, असफलता, दीर्घकालिक दृष्टिकोण और मानसिक तनाव से भी जुड़ा हुआ है। जुड़े रहिए हमारे साथ, क्योंकि हम इस किताब के अन्य महत्वपूर्ण पहलुओं को समझने की कोशिश करेंगे और पैसे और जीवन के गहरे पहलुओं को जानने का प्रयास करेंगे। इस यात्रा में हमें और भी महत्वपूर्ण बातें सीखने को मिलेंगी जो हमें अपने वित्तीय और व्यक्तिगत जीवन में मदद करेंगी। अब हम द साइकोलॉजी ऑफ मनी के एक और महत्वपूर्ण पहलू की ओर बढ़ते हैं, जो है पैसे का संज्ञान और एहसास। मॉर्गन हाउजल इस विषय पर बताते हैं कि पैसे का हमारे संज्ञान और एहसास पर गहरा प्रभाव पड़ता है। हाउजल का कहना है कि पैसे का संज्ञान और उसका एहसास हमारे वित्तीय फैसलों को प्रभावित करता है। जब हम पैसे को एक अमूल्य वस्तु के रूप में देखते हैं तो यह हमारी मानसिकता को भी प्रभावित करता है। पैसे का सही संज्ञान हमें यह समझने में मदद करता है कि पैसे का उपयोग केवल भौतिक वस्तुओं के लिए नहीं, बल्कि हमारे जीवन की खुशियों और प्राथमिकताओं के लिए भी किया जा सकता है। वे पैसे का अनुभव और सामाजिक संदर्भ पर भी चर्चा करते हैं। हाउजल बताते हैं कि पैसे का अनुभव और सामाजिक संदर्भ हमारे वित्तीय निर्णयों को प्रभावित करते हैं। जब आप पैसे के सामाजिक संदर्भ को समझते हैं और अपने अनुभव को सही दिशा में उपयोग करते हैं, तो आप अपनी वित्तीय स्थिति को बेहतर तरीके से प्रबंधित कर सकते हैं। इसके साथ ही हाउजल पैसे और आत्मस्वीकृति पर भी बात करते हैं। वे कहते हैं कि पैसे के साथ आत्मस्वीकृति महत्वपूर्ण होती है। जब आप पैसे के साथ एक स्वस्थ और सकारात्मक दृष्टिकोण अपनाते हैं तो आप अपनी वित्तीय स्थिति को बेहतर समझ सकते हैं और संतोष प्राप्त कर सकते हैं। हाउजल पैसे और समय का मूल्य पर भी चर्चा करते हैं। वे बताते हैं कि पैसे और समय का मूल्य एक दूसरे से जुड़े हुए होते हैं। जब आप पैसे को सही तरीके से प्रबंधित करते हैं और समय का सही उपयोग करते हैं तो आप अपनी वित्तीय स्थिति को बेहतर बना सकते हैं और एक संतुलित जीवन जी सकते हैं। अब हाउजल पैसे और मानसिकता के बीच संबंध पर भी बात करते हैं।
वे कहते हैं कि पैसे की मानसिकता और उसकी स्वीकृति आपके वित्तीय फैसलों को प्रभावित करती है। जब आप पैसे के प्रति एक सकारात्मक और समझदारी भरी मानसिकता रखते हैं तो आप अपने वित्तीय लक्ष्यों को बेहतर तरीके से प्राप्त कर सकते हैं और एक खुशहाल जीवन जी सकते हैं। इसके साथ ही हाउजल पैसे का दीर्घकालिक प्रभाव पर भी ध्यान देते हैं। वे बताते हैं कि पैसे का दीर्घकालिक प्रभाव आपकी वित्तीय स्थिति और जीवन की दिशा को प्रभावित कर सकता है। जब आप दीर्घकालिक दृष्टिकोण अपनाते हैं और अपनी वित्तीय योजनाओं को समय के साथ लागू करते हैं तो आप अपने वित्तीय लक्ष्यों को प्राप्त कर सकते हैं और एक स्थिर जीवन जी सकते हैं। हाउजल पैसे और व्यक्तिगत खुशियों पर भी चर्चा करते हैं। वे बताते हैं कि पैसे का उपयोग आपकी व्यक्तिगत खुशियों को बढ़ा सकता है, लेकिन असली खुशियां आपके जीवन के अनुभवों और संबंधों से आती हैं। पैसे का सही उपयोग आपके जीवन को समृद्ध बना सकता है, लेकिन असली खुशी आपकी आंतरिक संतोष से आती है। The psychology of money में हाउजल के विचार हमें पैसे के प्रति एक नया दृष्टिकोण प्रदान करते हैं। वे हमें सिखाते हैं कि पैसे का खेल केवल गणित और योजना का नहीं है, बल्कि यह हमारे संज्ञान, अनुभव और मानसिकता से भी जुड़ा हुआ है। जुड़े रहिए हमारे साथ, क्योंकि हम इस किताब के अन्य महत्वपूर्ण पहलुओं को समझने की कोशिश करेंगे और पैसे और जीवन के गहरे पहलुओं को जानने का प्रयास करेंगे। इस यात्रा में हमें और भी महत्वपूर्ण बातें सीखने को मिलेंगी जो हमें अपने वित्तीय और व्यक्तिगत जीवन में मदद करेंगी। अब हम द साइकोलॉजी ऑफ मनी के अगले पहलू की ओर बढ़ते हैं, जो है पैसे और जीवन की गुणवत्ता। मॉर्गन हाउजल इस पर चर्चा करते हैं कि पैसे का जीवन की गुणवत्ता पर कितना गहरा असर होता है और हम इसे कैसे समझ सकते हैं। हाउजल बताते हैं कि पैसे का सही उपयोग आपकी जीवन की गुणवत्ता को सुधार सकता है। जब आप पैसे को अपनी प्राथमिकताओं और आवश्यकताओं के अनुसार उपयोग करते हैं तो आप एक बेहतर जीवन जी सकते हैं। पैसे का सही प्रबंधन आपको आराम और सुविधा प्रदान कर सकता है, लेकिन यह भी महत्वपूर्ण है कि आप अपनी जीवन की गुणवत्ता को केवल पैसे से नहीं जोड़ें। वे सही रही पैसे और व्यक्तिगत आनंद पर भी बात करते हैं। हाउजल कहते हैं कि पैसे कुछ हद तक व्यक्तिगत आनंद को बढ़ा सकते हैं, लेकिन असली आनंद आपके जीवन के अनुभवों और रिश्तों से आता है। पैसे का उपयोग उन चीजों में किया जा सकता है जो आपके जीवन को सुखद और संतोषजनक बनाती हैं, जैसे यात्रा, शिक्षा और अपने प्रियजनों के साथ समय बिताना। इसके साथ ही हाउजल पैसे और स्वास्थ्य के संबंध पर भी चर्चा करते हैं। वे बताते हैं कि पैसे का सही उपयोग आपकी सेहत को भी प्रभावित कर सकता है। जब आप पैसे का उपयोग अपने स्वास्थ्य और भलाई के लिए करते हैं तो आप एक स्वस्थ और खुशहाल जीवन जी सकते हैं। सही आहार, फिटनेस और चिकित्सा सेवाओं में निवेश करने से आप अपनी सेहत को बेहतर बना सकते हैं। हाउजल पैसे और आत्मस्वीकृति की बात भी करते हैं।
वे कहते हैं कि पैसे के साथ आत्मस्वीकृति प्राप्त करना महत्वपूर्ण है। जब आप पैसे को एक साधन के रूप में देखते हैं और उसकी सही दिशा में उपयोग करते हैं तो आप अपनी आत्मस्वीकृति को बढ़ा सकते हैं और एक संतुलित जीवन जी सकते हैं। अब हाउजल पैसे और सामाजिक समर्पण पर भी बात करते हैं। वे बताते हैं कि पैसे का समाज में सकारात्मक प्रभाव डालना भी महत्वपूर्ण होता है। जब आप अपनी आर्थिक स्थिति को समाज के हित में उपयोग करते हैं और समाज में सकारात्मक योगदान करते हैं तो आप पैसे के सामाजिक प्रभाव को बढ़ा सकते हैं। इसके साथ ही हाउजल पैसे और व्यक्तिगत स्वतंत्रता पर भी ध्यान देते हैं। वे कहते हैं कि पैसे का उपयोग आपकी व्यक्तिगत स्वतंत्रता को भी प्रभावित करता है। जब आप पैसे को सही दिशा में प्रबंधित करते हैं और अपनी स्वतंत्रता को बनाए रखते हैं तो आप एक स्वतंत्र और संतुलित जीवन जी सकते हैं। The psychology of money में हाउजल के विचार हमें पैसे के प्रति एक नई दृष्टिकोण प्रदान करते हैं। वे हमें सिखाते हैं कि पैसे का खेल केवल गणित और योजना का नहीं है, बल्कि यह जीवन की गुणवत्ता, व्यक्तिगत आनंद और सामाजिक समर्पण से भी जुड़ा हुआ है। जुड़े रहिए हमारे साथ, क्योंकि हम इस किताब के अन्य महत्वपूर्ण पहलुओं को समझने की कोशिश करेंगे और पैसे और जीवन के गहरे पहलुओं को जानने का प्रयास करेंगे। इस यात्रा में हमें और भी महत्वपूर्ण बातें सीखने को मिलेंगी, जो हमें कहते हैं कि पैसे का उपयोग आपकी व्यक्तिगत स्वतंत्रता को भी प्रभावित करता है। जब आप पैसे को सही दिशा में प्रबंधित करते हैं और अपनी स्वतंत्रता को बनाए रखते हैं तो आप एक स्वतंत्र और संतुलित जीवन जी सकते हैं। The psychology of money में हाउजल जीवन जी सकते हैं। The psychology of money में हाउजल के विचार हमें पैसे के प्रति एक नई दृष्टिकोण प्रदान करते हैं। वे हमें सिखाते हैं कि पैसे का खेल केवल गणित और योजना का नहीं है, बल्कि यह जीवन की गुणवत्ता, व्यक्तिगत आनंद और सामाजिक समर्पण से भी जुड़ा हुआ है। जुड़े रहिए हमारे साथ, क्योंकि हम इस किताब के अन्य महत्वपूर्ण पहलुओं को समझने की कोशिश करेंगे और पैसे और जीवन के गहरे पहलुओं को जानने का प्रयास करेंगे। इस यात्रा में हमें और भी महत्वपूर्ण बातें सीखने को मिलेंगी जो हमें अपने वित्तीय और व्यक्तिगत जीवन में मदद करेंगी। अब हम द साइकोलॉजी ऑफ मनी के एक और महत्वपूर्ण पहलू की ओर बढ़ते हैं, जो है पैसे की अपेक्षाएं और वास्तविकता। मॉर्गन हाउजल इस पर चर्चा करते हैं कि पैसे की अपेक्षाएं और वास्तविकता कैसे हमारे वित्तीय दृष्टिकोण को प्रभावित करती हैं। हाउजल बताते हैं कि अक्सर हमारी पैसे की अपेक्षाएं और वास्तविकता के बीच एक अंतर होता है। जब हमारी अपेक्षाएं अधिक होती हैं और वास्तविकता उस स्तर की नहीं होती, तो यह हमें असंतोष और तनाव का सामना करवा सकती है। हाउजल का कहना है कि पैसे की अपेक्षाओं को वास्तविकता के साथ मेल मिलाना महत्वपूर्ण होता है। इसके लिए आपको अपनी वित्तीय योजनाओं और लक्ष्यों को यथार्थवादी दृष्टिकोण से देखना चाहिए। वे पैसे और तुलना पर भी बात करते हैं। हाउजल का कहना है कि पैसे की तुलना दूसरों से करना हमें अपने वित्तीय लक्ष्यों को प्राप्त करने में रोक सकता है। जब आप अपने पैसे की तुलना दूसरों की स्थिति से करते हैं तो यह आपको असंतोष और तनाव में डाल सकता है। इसके बजाय हाउजल सलाह देते हैं कि आपको अपनी वित्तीय यात्रा पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए और अपने व्यक्तिगत लक्ष्यों को प्राथमिकता देना चाहिए। इसके साथ ही हाउजल पैसे और संतोष के संबंध पर चर्चा करते हैं। वे बताते हैं कि पैसे का सही उपयोग आपको संतोष प्राप्त करने में मदद कर सकता है, लेकिन असली संतोष आपके जीवन के अनुभवों और प्राथमिकताओं से आता है। पैसे को उन चीजों में निवेश करें जो आपके जीवन को बेहतर बनाती हैं और आपको खुशी और संतोष प्राप्त कराती हैं। हाउजल पैसे और भविष्य की योजना पर भी ध्यान देते हैं। वे कहते हैं कि पैसे का सही प्रबंधन दीर्घकालिक योजना और भविष्य की तैयारी में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। जब आप अपने पैसे को भविष्य के लिए योजना बनाकर और समझदारी से प्रबंधित करते हैं तो आप एक स्थिर और सुरक्षित वित्तीय भविष्य सुनिश्चित कर सकते हैं। अब हाउजल पैसे और लचीलापन पर भी बात करते हैं। वे बताते हैं कि पैसे का सही उपयोग आपको जीवन में लचीलापन और अनुकूलन क्षमता प्रदान कर सकता है। जब आप अपनी वित्तीय स्थिति को समझदारी से प्रबंधित करते हैं तो आप जीवन की अप्रत्याशित घटनाओं के प्रति अधिक लचीला और अनुकूलनशील हो सकते हैं। इसके साथ ही हाउजल पैसे और आत्मस्वायत्तता पर भी चर्चा करते हैं। वे कहते हैं कि पैसे का उपयोग आपकी आत्मस्वायत्तता को भी प्रभावित करता है। जब आप पैसे को स्वतंत्रता और आत्मस्वायत्तता के रूप में देखते हैं तो आप अपनी वित्तीय स्थिति को बेहतर तरीके से प्रबंधित कर सकते हैं और एक संतुलित जीवन जी सकते हैं। The psychology of money में हाउजल के विचार हमें पैसे के प्रति एक नई दृष्टिकोण प्रदान करते हैं। वे हमें सिखाते हैं कि पैसे का खेल केवल गणित और योजना का नहीं है, बल्कि यह अपेक्षाएं, तुलना, संतोष और दीर्घकालिक योजना से भी जुड़ा हुआ है। जुड़े रहिए हमारे साथ, क्योंकि हम इस किताब के अन्य महत्वपूर्ण पहलुओं को समझने की कोशिश करेंगे और पैसे और जीवन के गहरे पहलुओं को जानने का प्रयास करेंगे। इस यात्रा में हमें और भी महत्वपूर्ण बातें सीखने को मिलेंगी जो हमें अपने वित्तीय और व्यक्तिगत जीवन में मदद करेंगी। अब हम the psychology of money के अगले महत्वपूर्ण पहलू पर आते हैं, जो है जोखिम और सुरक्षा का संतुलन। मॉर्गन हाउजल यहां समझाते हैं कि पैसे के मामले में जोखिम लेना कब सही होता है और कब सुरक्षा पर ध्यान देना चाहिए। हाउजल बताते हैं कि वित्तीय सफलता पाने के लिए एक संतुलन बनाना जरूरी है जोखिम और सुरक्षा के बीच। जब आप निवेश करते हैं तो जोखिम लेना अक्सर जरूरी होता है, क्योंकि अधिक जोखिम का मतलब अधिक रिटर्न की संभावना होती है। लेकिन यहां एक समझदारी की बात है कि आपको इस जोखिम को अपनी आर्थिक स्थिति, उम्र और लक्ष्यों के आधार पर समायोजित करना चाहिए। वो पैसे का मानसिक पक्ष पर भी जोर देते हैं। हाउजल कहते हैं कि जोखिम से निपटने में सबसे बड़ा हिस्सा आपके मन का होता है। जोखिम को सही ढंग से संभालने के लिए मानसिक स्थिरता और समझदारी की आवश्यकता होती है। जब आप जोखिमों को सही परिप्रेक्ष्य में देखते हैं तो आप अपने निवेश और वित्तीय निर्णयों में अधिक स्थिर रह सकते हैं। इसके साथ ही हाउजल सुरक्षा का महत्व को भी समझाते हैं। वे कहते हैं कि अपनी वित्तीय सुरक्षा को बनाए रखना उतना ही महत्वपूर्ण है जितना कि जोखिम लेना। सुरक्षा का मतलब है कि आप अपने खर्चों को नियंत्रित रखते हैं, एक इमरजेंसी फंड रखते हैं और भविष्य के लिए तैयारी करते हैं। यह सुरक्षा आपको जीवन की अनिश्चितताओं का सामना करने में मदद करती है और आपको मानसिक शांति देती है। अब हाउजल पैसे और धैर्य के बारे में भी बात करते हैं। उनका कहना है कि धैर्य वित्तीय सफलता की कुंजी है। पैसे को समय के साथ बढ़ने का मौका देना और बाजार के उतार चढ़ाव को सहन करना आपके वित्तीय लक्ष्यों को प्राप्त करने में महत्वपूर्ण होता है। धैर्य के बिना आप जल्दी लाभ के पीछे भाग सकते हैं और दीर्घकालिक दृष्टिकोण को भूल सकते हैं। हाउजल पैसे और गलतियों से सीखना पर भी विचार व्यक्त करते हैं। वे कहते हैं कि वित्तीय जीवन में गलतियां होना स्वाभाविक है। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि आप उन गलतियों से सीखें और उन्हें अपने भविष्य के वित्तीय निर्णयों में सुधार के रूप में इस्तेमाल करें। अपने वित्तीय जीवन में जब आप असफल होते हैं तो इसे एक अवसर के रूप में देखें और यह जानें कि आपने कहां गलती की और कैसे आप इसे आगे सुधार सकते हैं। इसके अलावा हाउजल पैसे और आज़ादी पर भी एक खास दृष्टिकोण रखते हैं। वे बताते हैं कि पैसे का सही प्रबंधन आपको आज़ादी देता है। आज़ादी अपने समय, अपनी प्राथमिकताओं और अपनी जीवन शैली के बारे में निर्णय लेने की। जब आप अपनी वित्तीय स्थिति को समझदारी से संभालते हैं तो आप एक ऐसी स्थिति में पहुंच जाते हैं जहां आप केवल पैसा कमाने के लिए काम नहीं कर रहे होते, बल्कि पैसे का उपयोग अपनी आज़ादी और खुशहाली के लिए कर रहे होते हैं। द साइकोलॉजी ऑफ मनी हमें यह सिखाती है कि पैसा सिर्फ एक साधन है, लेकिन इसकी सही समझ और प्रबंधन जीवन की दिशा और गुणवत्ता को बदल सकता है। हाउजल के विचार हमें जोखिम लेने, सुरक्षा बनाए रखने, धैर्य रखने और अपनी गलतियों से सीखने के महत्व को समझने में मदद करते हैं। इस सफर में हम आगे भी इस किताब के कई और दिलचस्प पहलुओं को जानेंगे। पैसे की इस मानसिकता की यात्रा में हमारे साथ बने रहिए, जहां हम और भी महत्वपूर्ण बातें सीखेंगे जो हमें न केवल एक बेहतर वित्तीय जीवन बल्कि एक संतुलित और खुशहाल जीवन जीने में मदद करेंगी। आइए अब हम द साइकोलॉजी ऑफ मनी के एक और दिलचस्प पहलू पर नजर डालते हैं, जिसे हाउजल ने कभी भी पर्याप्त नाम दिया है। यह विचार कि कितना पर्याप्त है एक महत्वपूर्ण प्रश्न है। मॉर्गन हाउजल बताते हैं कि बहुत से लोग अपनी वित्तीय स्थिति में पर्याप्त शब्द का अर्थ नहीं समझते। कई बार ऐसा होता है कि जब लोग एक खास स्तर पर पहुंच जाते हैं तो वे संतुष्ट नहीं होते, वे और अधिक पाने की चाहत में लगे रहते हैं।
हाउजल इसे कभी भी पर्याप्त का सिंड्रोम कहते हैं। वे बताते हैं कि अगर आपके पास संतुष्टि का एहसास नहीं है तो चाहे आपके पास कितना भी पैसा हो, वह आपको खुशी और संतोष नहीं देगा। हाउजल यहाँ एक महत्वपूर्ण सबक सिखाते हैं, सच्ची संतुष्टि का अर्थ है उस बिंदु को पहचानना जहां आप यह कह सकें, मेरे पास जो है वह पर्याप्त है। यह विचार न केवल पैसे के संदर्भ में बल्कि जीवन के अन्य पहलुओं में भी लागू होता है। जब आप जानते हैं कि आपके लिए पर्याप्त क्या है, तो आप जीवन की दौड़ में अधिक संतुलित और शांत रहते हैं। वे पैसे सी बो बो पैसे और लालच के संबंध पर भी विचार करते हैं। हाउजल का वे पैसे सी रहते हैं। वे पैसे और लालच के संबंध पर भी विचार करते हैं। हाउजल का कहना है कि लालच एक ऐसी भावना है जो हमें कभी भी पूर्ण महसूस नहीं करने देती। यह हमें और अधिक पाने की लालसा में उलझा देती है। कई बार लोग इस लालच में अपनी आर्थिक स्थिति, रिश्ते और मानसिक शांति को भी खतरे में डाल देते हैं। इसलिए हाउजल हमें सलाह देते हैं कि हमें लालच से सावधान रहना चाहिए और यह समझना चाहिए कि पर्याप्त का अर्थ क्या है। इसके अलावा हाउजल पैसे और आज का आनंद पर भी ध्यान केंद्रित करते हैं। वे बताते हैं कि पैसे का सही उपयोग हमें वर्तमान में आनंद लेने की आजादी देता है। इसका मतलब यह नहीं कि हम भविष्य के लिए बचत करना छोड़ दें, बल्कि हमें अपने वर्तमान और भविष्य के बीच संतुलन बनाना चाहिए। अगर हम सिर्फ भविष्य की चिंता में आज का आनंद खो देते हैं, तो हम असली खुशी से वंचित रह जाते हैं। अब वे पैसे और सीखने की प्रक्रिया की बात भी करते हैं। हाउजल कहते हैं कि पैसे के मामले में सीखने की प्रक्रिया कभी खत्म नहीं होती। चाहे आप कितना भी जानते हो या अनुभव रखते हो, वित्तीय दुनिया हमेशा बदलती रहती है। इसलिए हमें हमेशा सीखने, समझने और अपने दृष्टिकोण को अपडेट करने के लिए तैयार रहना चाहिए। हाउजल पैसे और नियंत्रण पर भी विचार करते हैं। वे बताते हैं कि हमें यह समझना चाहिए कि पैसे का नियंत्रण पूरी तरह से हमारे हाथ में नहीं होता। कई बाहरी कारक जैसे बाजार की स्थिति, अर्थव्यवस्था और जीवन की अप्रत्याशित घटनाएं हमारे वित्तीय निर्णयों पर असर डाल सकती हैं। इसलिए हमें लचीलापन और समझदारी के साथ अपने पैसे का प्रबंधन करना चाहिए। ताकि साइकोलॉजी ऑफ मनी हमें पैसे के बारे में सोचने का एक नया तरीका देती है। मॉर्गन हाउजल हमें याद दिलाते हैं कि पैसा केवल आंकड़ों और गणित का खेल नहीं है, बल्कि यह हमारी मानसिकता, भावनाओं और जीवन के दृष्टिकोण का हिस्सा है। जब हम यह समझते हैं कि पर्याप्तता, लालच, आनंद और नियंत्रण क्या है, तो हम न केवल एक बेहतर वित्तीय जीवन जी सकते हैं, बल्कि एक संतुलित और खुशहाल जीवन की ओर बढ़ सकते हैं। इस किताब में आगे भी बहुत कुछ जानने को मिलेगा।
जुड़े रहिए हमारे साथ, क्योंकि हम द चेल बात साइकोलॉजी ऑफ मनी के अन्य अद्वितीय विचारों की खोज जारी रखेंगे और पैसे के गहरे रहस्यों को समझने का प्रयास करेंगे। अब हम इस किताब के एक और महत्वपूर्ण पहलू पर चर्चा करेंगे, जिसे मॉर्गन हाउजल अदृश्य रिटर्न्स कहते हैं। अक्सर हम पैसे के मामले में केवल उन रिटर्न्स को देखते हैं जो सीधे हमारे बैंक खाते में दिखते हैं, जैसे कि निवेश पर मिलने वाला ब्याज, शेयर बाजार से मिलने वाले लाभ आदि। लेकिन हाउजल का कहना है कि वित्तीय जीवन में ऐसे भी रिटर्न्स होते हैं जो हमें दिखाई नहीं देते, लेकिन वे हमारी समग्र वित्तीय स्थिति को गहराई से प्रभावित करते हैं। हाउजल बताते हैं कि अदृश्य रिटर्न्स में ऐसी चीजें शामिल होती हैं जैसे वित्तीय शांति, मानसिक स्थिरता और लचीलापन। उदाहरण के लिए, अगर आपके पास इमरजेंसी फंड है तो शायद वो आपको हर महीने कोई ब्याज नहीं दे रहा, लेकिन यह आपको मानसिक शांति देता है। यह जानना कि आपके पास बुरे समय के लिए एक सुरक्षा जाल है, अपने आप में एक महत्वपूर्ण रिटर्न है। इसी तरह हाउजल यह भी बताते हैं कि पैसे के मामले में धैर्य एक प्रकार का अदृश्य रिटर्न है। जब आप धैर्यपूर्वक अपने निवेश को बढ़ते हुए देखते हैं और बाजार के उतार चढ़ाव से घबराते नहीं हैं, तो यह आपके वित्तीय जीवन में स्थिरता और वृद्धि लाता है। धैर्य का यह अदृश्य रिटर्न आपके दीर्घकालिक वित्तीय लक्ष्यों को प्राप्त करने में मदद करता है। वो पैसे और निर्णय लेने की स्वतंत्रता पर भी जोर देते हैं। हाउजल का कहना है कि जब आप समझदारी से पैसे का प्रबंधन करते हैं तो यह आपको निर्णय लेने की स्वतंत्रता देता है, चाहे वह नौकरी बदलने का निर्णय हो, एक नए शहर में जाने का या अपने परिवार के साथ अधिक समय बिताने का। पैसे का सही प्रबंधन आपको अपनी शर्तों पर जीवन जीने की आजादी देता है। यह स्वतंत्रता शायद आपके बैंक बैलेंस में दिखाई न दे, लेकिन यह एक ऐसा रिटर्न है जिसे आप हर दिन महसूस करते हैं। अब हाउजल पैसे और फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस की बात भी करते हैं। वित्तीय स्वतंत्रता का अर्थ सिर्फ यह नहीं है कि आपके पास ढेर सारे पैसे हों। इसका असली मतलब है कि आप अपने समय और जीवन के बारे में स्वतंत्र रूप से निर्णय ले सकें। वित्तीय स्वतंत्रता वह स्थिति है जहां आप पैसे की चिंता किए बिना अपने सपनों और इच्छाओं को पूरा कर सकें। यह स्थिति प्राप्त करने के लिए एक समझदारी भरी वित्तीय योजना और दीर्घकालिक दृष्टिकोण आवश्यक होता है। हाउजल पैसे और जिंदगी के निर्णय पर भी अपनी राय रखते हैं। वे बताते हैं कि पैसा कई बार हमें उन चीजों में उलझा देता है जो वास्तव में हमारी प्राथमिकता नहीं होती। वे हमें यह सोचने के लिए प्रोत्साहित करते हैं कि क्या हम अपने पैसे का उपयोग उन चीजों में कर रहे हैं जो हमारे लिए सही मायनों में मूल्यवान है। हमें यह समझना होगा कि पैसा एक साधन है, न कि अंत। इसका उपयोग हमें एक ऐसा जीवन जीने में मदद करने के लिए होना चाहिए जो हमारे मूल्यों और प्राथमिकताओं के साथ मेल खाता हो। द साइकोलॉजी ऑफ मनी हमें यह सिखाती है कि पैसा सिर्फ भौतिक चीजों का नाम नहीं है। यह एक मानसिकता है, एक दृष्टिकोण है और जीवन के प्रति हमारा रवैया है। मॉर्गन हाउजल हमें पैसे के उन पहलुओं के बारे में सोचने के लिए प्रेरित करते हैं जिन्हें हम अक्सर नजरअंदाज कर देते हैं। अदृश्य रिटर्न्स, मानसिक शांति और स्वतंत्रता। जैसे जैसे हम इस किताब में आगे बढ़ते हैं, हम और भी गहरे विचारों और अवधारणाओं को समझेंगे। बार साइकोलॉजी और मनी की यह यात्रा हमें केवल पैसे के बारे में नहीं, बल्कि जीवन के बारे में भी गहराई से सोचने पर मजबूर करती है। तो हमारे साथ बने रहिए, क्योंकि हम इस यात्रा में और भी महत्वपूर्ण सीख प्राप्त करेंगे जो हमें न केवल वित्तीय रूप से बल्कि मानसिक और भावनात्मक रूप से भी समृद्ध बनाएगी। आइए अब हम इस किताब के एक और दिलचस्प पहलू की ओर बढ़ते हैं, जिसे मॉर्गन हाउजल पैसे और खुशी के रूप में पेश करते हैं। हाउजल कहते हैं कि अक्सर हम यह मानते हैं कि पैसा अपने आप हमें खुशी देगा, लेकिन सच्चाई यह है कि पैसा खुद में खुशी नहीं ला सकता। असल में यह इस बात पर निर्भर करता है कि हम पैसे का उपयोग कैसे करते हैं और हमारी पैसे के प्रति सोच कैसी है। हाउजल बताते हैं कि खुशी का असली स्रोत हमारे जीवन में संतुलन और संतुष्टि से आता है। अगर हम लगातार अपने जीवन में केवल धन संपत्ति जोड़ने की कोशिश में लगे रहते हैं तो हम अपनी असली खुशियों को खो सकते हैं। पैसा हमें खुश कर सकता है, लेकिन केवल तब जब हम इसे अपने मूल्यों, सपनों और प्राथमिकताओं के साथ संतुलित करके इस्तेमाल करें। वे अनुभव बनाम संपत्ति पर जोर देते हैं। हाउजल का मानना है कि लोग अक्सर सोचते हैं कि बड़ी गाड़ी, बड़ा घर या महंगी चीजें खरीदना ही खुशी का रास्ता है, लेकिन अध्ययनों से पता चलता है कि अनुभव जैसे यात्रा करना, नई चीजें सीखना और अपने प्रियजनों के साथ समय बिताना हमें अधिक स्थायी खुशी प्रदान करते हैं। अनुभव न केवल हमारे जीवन को समृद्ध बनाते हैं, बल्कि वे हमारी यादों में एक गहरी छाप छोड़ते हैं। अब हाउजल पैसे और रिश्तों की बात भी करते हैं। वे कहते हैं कि अच्छे रिश्ते हमारे जीवन में सबसे बड़ी खुशी का स्रोत होते हैं और पैसा इन्हें बेहतर बना सकता है, लेकिन केवल तभी जब हम इसे सही तरीके से उपयोग करें। उदाहरण के लिए, यदि आप अपने परिवार के साथ अधिक समय बिताने के लिए पैसे का उपयोग कर सकते हैं तो यह एक सार्थक निवेश है। लेकिन अगर पैसा आपको अपनों से दूर कर रहा है तो शायद यह समय है पुनर्विचार करने का। हाउजल वित्तीय आत्मनिर्भरता पर भी जोर देते हैं। वे कहते हैं कि अपनी वित्तीय स्थिति को खुद समझना और उसे संभालना आत्मनिर्भरता का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। यह आत्मनिर्भरता आपको न केवल वित्तीय निर्णयों में बल्कि जीवन के बड़े निर्णयों में भी स्वतंत्रता और आत्मविश्वास देती है। जब आप वित्तीय रूप से आत्मनिर्भर होते हैं तो आप जीवन में उन चीजों पर ध्यान केंद्रित कर सकते हैं जो वास्तव में मायने रखती हैं। इसके अलावा वे पैसे और समय की स्वतंत्रता के बारे में बात करते हैं। हाउजल बताते हैं कि असली वित्तीय सफलता का मतलब है समय की स्वतंत्रता, यानी आप अपना समय कैसे बिताना चाहते हैं इसका चुनाव करने की आजादी। पैसा कमाने का एक बड़ा कारण यह होना चाहिए कि हम अपने समय पर अपना अधिकार प्राप्त कर सकें। यह अधिकार हमें उन चीजों में समय बिताने की आजादी देता है जिनसे हमें खुशी मिलती है, जैसे कि अपने शौक, अपने परिवार या अपनी स्वयं की देखभाल। अंततः मॉर्गन हाउजल हमें यह याद दिलाते हैं कि पैसा एक साधन है, न कि अंतिम लक्ष्य। इसका असली उद्देश्य हमें वह जीवन जीने में मदद करना है जिसे हम जीना चाहते हैं। पैसा हमें खुशी दे सकता है, लेकिन केवल तब जब हम इसे समझदारी से अपने मूल्यों और जीवन की प्राथमिकताओं के अनुसार इस्तेमाल करें। इस तरह बोथ इन बोआई the psychology of money हमें न केवल पैसे के बारे में बल्कि जीवन के बारे में भी बहुत कुछ सिखाती है। इस यात्रा में हमारे साथ बने रहिए, क्योंकि हम इस किताब के अन्य विचारों और दृष्टिकोणों का अन्वेषण करते रहेंगे। जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे, हम और भी गहरी समझ पाएंगे कि पैसे के पीछे की असली मनोविज्ञान क्या है और यह हमें अपने जीवन को कैसे बेहतर तरीके से जीने में मदद कर सकता है। अब आइए हाउजल की एक और महत्वपूर्ण अवधारणा पर चर्चा करते हैं, जोखिम और अनिश्चितता। पैसे के मामले में हम अक्सर सोचते हैं कि हमें हर चीज पर नियंत्रण होना चाहिए, लेकिन हाउजल कहते हैं कि वित्तीय दुनिया में जोखिम और अनिश्चितता का एक बड़ा स्थान है। कोई भी व्यक्ति, चाहे वो कितना ही अनुभवी या जानकार क्यों न हो, भविष्यवाणी नहीं कर सकता कि बाजार कैसे चलेगा या हमारी आर्थिक स्थिति पर क्या प्रभाव पड़ेगा। हाउजल हमें यह समझने के लिए प्रेरित करते हैं कि जोखिम को समझदारी से स्वीकार करना चाहिए। इसका मतलब यह नहीं है कि हम अंधाधुंध जोखिम लें, बल्कि यह कि हम अपनी वित्तीय योजनाओं में थोड़ी लचीलापन रखें। हमें यह मानना चाहिए कि चीजें हमेशा हमारी योजना के अनुसार नहीं होंगी, इसलिए हमें एक ऐसा वित्तीय ढांचा तैयार करना चाहिए जो हमें किसी भी स्थिति में संभलने का मौका दे सके। वे आपातकालीन फंड के महत्व पर जोर देते हैं। हाउजल कहते हैं कि जोखिम से बचने का सबसे अच्छा तरीका है एक आपातकालीन फंड तैयार करना। यह फंड हमें उन अप्रत्याशित स्थितियों में मदद करता है जो जीवन में कभी भी आ सकती हैं, जैसे नौकरी का नुकसान, स्वास्थ्य समस्याएं या कोई अन्य आर्थिक संकट। यह फंड हमें मानसिक शांति देता है और हमें किसी भी स्थिति का सामना करने के लिए तैयार करता है। इसके अलावा हाउजल दीर्घकालिक दृष्टिकोण पर भी ध्यान केंद्रित करते हैं। वे कहते हैं कि जब हम पैसे के मामलों में दीर्घकालिक दृष्टिकोण अपनाते हैं तो हम छोटी-छोटी उतार चढ़ाव की चिंता में नहीं फंसते। वित्तीय बाजारों में अस्थिरता होती है, लेकिन यह महत्वपूर्ण है कि हम अपने दीर्घकालिक लक्ष्यों पर केंद्रित रहें। जब हम लंबी अवधि के लिए निवेश करते हैं तो हमें छोटी अवधि के उतार चढ़ाव से परेशान नहीं होना चाहिए। हाउजल का एक और दिलचस्प विचार है फाइनेंशियल अनजानापन। वे कहते हैं कि हमें यह स्वीकार करना चाहिए कि हम हमेशा हर चीज के बारे में नहीं जानते। कभी-कभी हमें यह मानना पड़ता है कि हमारे पास सभी जवाब नहीं हैं और यह ठीक है। फाइनेंशियल अनजानापन का मतलब यह है कि हम अपने आप को हमेशा सीखने और समझने के लिए खुला रखें।
जब हम इस मानसिकता को अपनाते हैं तो हम अपने वित्तीय जीवन में अधिक लचीले और अनुकूलनीय बनते हैं। वे विविधता और बैलेंसेस पर भी जोर देते हैं। हाउजल कहते हैं कि हमारे निवेश पोर्टफोलियो में विविधता और बैलेंस होना चाहिए। अगर हम अपने सभी पैसे को एक ही जगह पर निवेश करते हैं तो जोखिम भी बढ़ जाता है। इसलिए हमें अपने निवेश को विभिन्न क्षेत्रों में फैलाना चाहिए ताकि अगर एक जगह नुकसान होता है तो अन्य जगहों से संतुलन बना रहे। यह बैलेंस हमें एक स्थिर वित्तीय जीवन की ओर ले जाता है। आखिर में हाउजल हमें यह समझाते हैं कि पैसे का असली मतलब क्या है। यह सिर्फ धनी बनने का नहीं है, बल्कि एक ऐसा जीवन जीने का है जो हमारे मूल्यों, सपनों और खुशियों के अनुरूप हो। पैसा हमें सुरक्षा, स्वतंत्रता और समय की आज़ादी दे सकता है, लेकिन यह तभी संभव है जब हम इसे समझदारी और विवेक के साथ संभालें। द साइकोलॉजी ऑफ मनी की यह यात्रा हमें न केवल वित्तीय प्रबंधन के नए आयामों से परिचित कराती है, बल्कि हमें जीवन को एक नए दृष्टिकोण से देखने का अवसर भी देती है। पैसे के मामले में कोई एक सही तरीका नहीं होता, बल्कि यह हर व्यक्ति की व्यक्तिगत सोच, जीवन शैली और प्राथमिकताओं पर निर्भर करता है। इस किताब के बाकी हिस्सों में और भी अद्भुत विचार हैं जिन्हें हम आगे के एपिसोड्स में कवर करेंगे। तो हमारे साथ जुड़े रहिए, क्योंकि हम द तारा ये का मध्य आ रही है द साइकोलॉजी ऑफ मनी की इस यात्रा में और गहराई से उतरेंगे और सीखेंगे कि पैसे की असली मनोविज्ञान क्या है। चलिए अब हम जोखिम और अनिश्चितता की बात को थोड़ा और विस्तार से समझते हैं और इसे कुछ उदाहरणों के साथ जोड़ते हैं। हाउजल कहते हैं कि वित्तीय जीवन में जोखिम को समझना और उससे सही तरीके से निपटना बहुत महत्वपूर्ण है। उदाहरण के लिए मान लीजिए कि आपने अपने सारे पैसे स्टॉक मार्केट में निवेश कर दिए हैं। अगर बाजार में अचानक गिरावट आती है तो आपका पूरा पोर्टफोलियो डूब सकता है। इसीलिए हाउजल हमें सिखाते हैं कि अपने निवेश को कई जगहों पर फैलाना चाहिए, यानी विविधता बनाए रखना चाहिए। अब इसे एक उदाहरण से समझें। मान लीजिए कि आप एक किसान हैं और आपने अपनी सारी फसल केवल एक ही प्रकार की फसल में लगाई है, जैसे कि गेहूं। अगर उस साल बारिश ज्यादा हो जाए या मौसम खराब हो जाए तो पूरी फसल खराब हो सकती है। लेकिन अगर आपने गेहूं के साथ साथ कुछ और फसलें भी लगाई होती तो बाकी फसलें आपको नुकसान से बचा सकती थीं। ठीक उसी तरह जब हम अपने पैसे को केवल एक ही जगह पर निवेश करते हैं तो हम जोखिम उठाते हैं। हमें अपने निवेश को कई क्षेत्रों में फैलाना चाहिए, जैसे कि stock market, bonds, gold, real estate आदि। हाउजल का एक और महत्वपूर्ण विचार है आपातकालीन फंड। इसे एक सरल उदाहरण से समझते हैं। मान लीजिए कि आपके पास एक नौकरी है और आप हर महीने अपनी सारी कमाई खर्च कर देते हैं और आप पास कोई बचत नहीं है। अगर अचानक आपकी नौकरी चली जाती है तो आप मुश्किल में पड़ सकते हैं। लेकिन अगर आपने अपनी कुछ कमाई बचत के रूप में अलग रखी होती तो आपके पास एक सुरक्षा जाल होता। यह आपातकालीन फंड उस समय काम आता है जब अनिश्चितताएं जीवन में आती हैं। यह आपको कुछ महीनों तक बिना नौकरी के भी आर्थिक रूप से सुरक्षित रख सकता है, जिससे आप बिना घबराए अपने अगले कदम की योजना बना सकते हैं। अब बात करते हैं दीर्घकालिक दृष्टिकोण की। हाउजल यहां भी एक महत्वपूर्ण बात कहते हैं। मान लीजिए कि आप स्टॉक मार्केट में निवेश करते हैं और पहले महीने ही बाजार गिर जाता है। अगर आप घबराकर अपने सारे शेयर बेच देते हैं तो शायद आप एक बड़ा नुकसान कर बैठते हैं। लेकिन अगर आप दीर्घकालिक दृष्टिकोण रखते हैं तो आप जानते हैं कि बाजार में उतार चढ़ाव आते रहते हैं। आपको अपने निवेश को लंबी अवधि के लिए रखना चाहिए। उदाहरण के लिए, अगर किसी ने 10 साल पहले स्टॉक मार्केट में निवेश किया होता और बाजार की हर छोटी गिरावट पर ध्यान दिए बिना उसे बनाए रखा होता तो शायद आज उसके निवेश की वैल्यू कई गुना बढ़ गई होती। हाउजल यह भी बताते हैं कि फाइनेंशियल अनजानापन को स्वीकार करना बहुत जरूरी है। इसका मतलब यह है कि हमें यह समझना होगा कि हम हमेशा सब कुछ नहीं जानते। मान लीजिए कि आप एक विशेषज्ञ निवेशक नहीं हैं और आपको शेयर बाजार की गहरी समझ नहीं है, तो इसका मतलब यह नहीं है कि आपको निवेश नहीं करना चाहिए। इसका मतलब है कि आपको अपने ज्ञान के अनुसार सबसे सुरक्षित और समझदारी भरे निवेश चुनने चाहिए। जैसे कि अगर आप स्टॉक मार्केट के बारे में नहीं जानते तो आप म्यूचुअल फंड्स या इंडेक्स फंड्स में निवेश कर सकते हैं। यह फंड्स आपके पैसे को कई जगहों पर निवेश करते हैं, जिससे आपका जोखिम कम हो जाता है। और हां, हाउजल का एक और प्रमुख विचार वित्तीय संतुलन है। उदाहरण के लिए, मान लीजिए कि आप एक ऐसी कार खरीदना चाहते हैं जो बहुत महंगी है और इसके लिए आपको कर्ज लेना पड़ेगा। अगर आप इस कर्ज को चुकाने में अपनी सारी कमाई खर्च कर देते हैं तो यह वित्तीय असंतुलन पैदा कर सकता है। इसके बजाय अगर आप एक ऐसी कार खरीदते हैं जो आपकी जरूरतों के हिसाब से फिट बैठती है और जिसका खर्चा आपकी आय के अनुसार है, तो ये आपके वित्तीय संतुलन को बनाए रखेगा। इस तरह से आप अपने पैसे का बेहतर उपयोग कर पाएंगे और अपनी वित्तीय स्थिति को मजबूत रख पाएंगे। आखिरकार द साइकोलॉजी ऑफ मनी हमें यह सिखाती है कि पैसा और निवेश सिर्फ आंकड़ों और आकलन का खेल नहीं है। यह हमारी मानसिकता, धैर्य और समझदारी पर भी आधारित है। हमें यह जानना चाहिए कि कब जोखिम लेना है, कब धैर्य रखना है और कब अपनी वित्तीय स्थिति को संतुलित रखना है। तो दोस्तों, ये थे कुछ उदाहरण और विचार जो हाउजल ने अपनी इस किताब में साझा किए हैं। हमारे अगले हिस्से में हम और भी गहराई से जानेंगे कि कैसे हम इन सिद्धांतों को अपने जीवन में लागू कर सकते हैं और एक मजबूत वित्तीय भविष्य की ओर बढ़ सकते हैं। हमारे साथ बने रहिए, क्योंकि हम द साइकोलॉजी ऑफ मनी की इस यात्रा में और भी गहरे उतरेंगे। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और हाउजल के कुछ और विचारों को समझते हैं। इस बार हम बात करेंगे वित्तीय आजादी यानी फाइनेंशियल फ्रीडम की। हाउजल कहते हैं कि असली वित्तीय सफलता का मतलब सिर्फ ज्यादा पैसे कमाना नहीं है, बल्कि उस स्थिति में पहुंचना है जहां आप अपनी मर्जी से अपना समय और ऊर्जा खर्च कर सकें। मान लीजिए कि आप एक ऐसे व्यक्ति हैं जो दिन रात काम करते हैं और आपको अपने काम से बिल्कुल भी समय नहीं मिलता। आप पैसे तो कमा रहे हैं, लेकिन आपके पास न तो परिवार के साथ समय बिताने का मौका है और न ही अपने शौक पूरे करने का। अब सोचिए, क्या यह असली सफलता है? हाउजल का मानना है कि असली वित्तीय आजादी वह है जब आप अपनी पसंद से अपना समय खर्च कर सकें, जब आपके पास इतना पैसा हो कि आप यह तय कर सकें कि आपको कब और कितना काम करना है। उदाहरण के लिए, अगर आप अपने काम के अलावा कुछ समय अपने शौक जैसे कि यात्रा, पेंटिंग या कोई नया कौशल सीखने में लगाना चाहते हैं, तो वित्तीय आज़ादी आपको यह करने की आज़ादी देती है। अब बात करते हैं बदलते लक्ष्यों की। हाउजल हमें बताते हैं कि हमारी वित्तीय योजनाएं और लक्ष्य समय के साथ बदल सकते हैं। मान लीजिए जब आप 20 साल के थे तब आपका सपना था एक शानदार कार खरीदना। आपने उसके लिए पैसे भी बचाए, लेकिन अब जब आप 30 साल के हो गए हैं, आपका सपना बदल चुका है। अब आप शायद एक घर खरीदना चाहते हैं या अपने बच्चों की शिक्षा के लिए बचत करना चाहते हैं। हाउजल का कहना है कि यह बिल्कुल ठीक है, हमारी प्राथमिकताएं बदलती हैं और इसलिए हमें अपने वित्तीय लक्ष्यों को भी समय-समय पर रिव्यू और एडजस्ट करना चाहिए। यहाँ हाउजल अपरिग्रह या डिटैचमेंट की बात भी करते हैं। वे कहते हैं कि हमें अपने पैसे या संपत्ति से जुड़ाव नहीं रखना चाहिए। उदाहरण के लिए, मान लीजिए कि आपने अपने पैसे से एक लग्जरी घड़ी खरीदी। आपको वह घड़ी बहुत पसंद है, लेकिन अब आपको अचानक पैसे की जरूरत पड़ जाती है। अगर आप उस घड़ी को बेचने में हिचकिचाते हैं तो यह आपके लिए एक वित्तीय समस्या बन सकती है। हाउजल का कहना है कि हमें अपनी संपत्ति से इतना जुड़ाव नहीं रखना चाहिए कि वह हमारे वित्तीय निर्णयों में बाधा बन जाए। हमें यह समझना चाहिए कि चीजें सिर्फ साधन हैं, न कि हमारी खुशियों का मूल स्रोत। अब आते हैं गलतियों से सीखने पर। हाउजल इस बात पर जोर देते हैं कि हम सभी ने अपने वित्तीय जीवन में कुछ न कुछ गलतियां की हैं और यह बिल्कुल सामान्य है। मान लीजिए कि आपने एक बार स्टॉक मार्केट में निवेश किया और नुकसान हुआ। इस नुकसान से आपने सीखा कि शायद आपको पहले स्टॉक मार्केट के बारे में और जानकारी लेनी चाहिए थी या अपने पैसे को अलग-अलग जगहों पर निवेश करना चाहिए था। यह सीख आपकी भविष्य की वित्तीय योजना को और मजबूत बना सकती है। हाउजल कहते हैं कि वित्तीय यात्रा में गलतियां हमारी सीखने की प्रक्रिया का एक हिस्सा होती हैं। असली सवाल यह है कि क्या हम इन गलतियों से कुछ सीखते हैं और उन्हें दोहराते नहीं हैं। इसके अलावा हाउजल सादगी की बात भी करते हैं। वे कहते हैं कि हमारी वित्तीय यात्रा में सादगी बहुत महत्वपूर्ण है। मान लीजिए कि आपके पास एक स्मार्टफोन है जो पूरी तरह से ठीक काम कर रहा है, लेकिन आप एक नया महंगा स्मार्टफोन सिर्फ इसलिए खरीदना चाहते हैं क्योंकि वह नया मॉडल है। हाउजल का कहना है कि हमें अपनी वास्तविक जरूरतों और इच्छाओं के बीच अंतर समझना चाहिए। अगर हम सादगी से जीते हैं तो हम अपने खर्चों को नियंत्रित कर सकते हैं और अपने वित्तीय लक्ष्यों तक तेजी से पहुंच सकते हैं। एक और दिलचस्प बिंदु जो हाउजल सामने रखते हैं वह है वित्तीय संतुष्टि। हाउजल कहते हैं कि हमें अपने पास जो कुछ है उसकी कद्र करनी चाहिए। मान लीजिए कि आपने एक अच्छी नौकरी पाई है, आपके पास एक घर है और आप अपने परिवार के साथ खुश हैं। फिर भी अगर आप लगातार सोचते रहते हैं कि आपको और चाहिए तो आप कभी संतुष्ट नहीं होंगे। वित्तीय संतुष्टि का मतलब है कि हम अपने पास जो कुछ है उसमें खुश रहना सीखें। इसका मतलब यह नहीं है कि हमें अपने लक्ष्यों को छोड़ देना चाहिए, बल्कि इसका मतलब है कि हमें अपनी यात्रा का आनंद लेना चाहिए, न कि सिर्फ मंजिल की चिंता करनी चाहिए। अंत में हाउजल हमें यह समझाते हैं कि पैसे का असली मतलब है विकल्पों की आज़ादी। अगर आपके पास पैसा है तो आप अपनी जिंदगी में अलग-अलग विकल्प चुन सकते हैं। उदाहरण के लिए, अगर आप अपनी नौकरी से खुश नहीं हैं और कुछ नया करना चाहते हैं तो आपके पास बचत का सहारा होना चाहिए ताकि आप जोखिम ले सकें। यह आज़ादी हमें अपनी जिंदगी को अपने हिसाब से जीने का मौका देती है। इस तरह द साइकोलॉजी ऑफ मनी हमें सिखाती है कि पैसा सिर्फ एक साधन है जो हमें वह जीवन जीने में मदद करता है जिसे हम जीना चाहते हैं। यह हमें अपनी सोच, अपने मूल्य और अपने लक्ष्यों के साथ तालमेल बिठाने में मदद करता है। तो दोस्तों, हाउजल के इन अद्भुत विचारों के बारे में और भी जानने के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। आगे के हिस्सों में हम इस किताब के और भी महत्वपूर्ण पहलुओं को समझेंगे और जानेंगे कि हम इन्हें अपने जीवन में कैसे लागू कर सकते हैं। गए हैं।